अलो साइबर वाजस एकबार फिर मैं आप सबका वेलकम करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चर्नल निव वर्जन हेकर में आज मैं आपके लिए लेके आगया हूँ वन शॉट कम्प्लीट निकलकिंग की वीडियो जो कि आपको बहुत ज्यादा है इतिकल एकिंग सीखने के लिए सो गाइस विदाउड वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं सो वरियर्स स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बुता दूँ यह जो कम्प्लीट वीडियो है इसको मैंने टाइम स्टैंप के थूरू डिवाइड कर दिया है चैप्टर बाइ चैप्टर तो आप नीचे स्ट्रोल करके इसके कम्प्लीट चैप्टर देख सकते हूँ जम कर सकते हूँ आप अपने हिसाब से जहां भी आपको जम करना है उस पर हम देखेंगे कि नेटवकिंग क्या है नेटवकिंग क्या होती है एक्ष्वल में वह सारी चीजे हम कवर अप करने वाले हैं क्या होता है तो सबसे पहले मैं आप लोगो से एक चीज जानना चाहूंगा नेटवर्क का मतलब क्या है नेटवर्क मतलब एक रेंज अच्छा रेंज कैसे जब आप लोग किसे को कॉल करते हो तो आप लोग जहां पे भी वह डंडियां होती है यसे एक दो तीन यह दिखा सबस्काइब różne घृता है यहां पे अगर यह डंडियां कम रहे तो कभी-कभी डिस्कनेक्ट हो जाता है काल यहां पे नेटवर्क कम आहां तो यह बात हो रही है द Sn कि रेंज कम आ रही है आप लोग ब्लूतूत में यह चीजे देखी होगी फिल किया होगा कि ब्लूतूत डिवाइस अगर आपके फोन से ज्यादा दूर रहा तो आप का ब्लूतूत डिवाइस बता देता है कि आउट-ऊ-फ-रेंज मतलब उसके नेटवक से बाहर है तो मतलब ह अब networking का मतलब क्या होता है तो देखते हैं अगर यहां पर कुछ स्टन्स एक यहां पर इस सिस्टम को एक पीडी अप चाल कर रहा है यह इस अब कैसी रेंज होती है वह मा के चलके देखें तो यहाँ पर ऐक रेंज में आके ही इसको शेर कर सकता है तो यहां पर जब इसमें पीडियाब शेर किया अभी सिस्टेम जब रेंज पहलेंं इसके नेटवक ता जब आए वो नेट्वक ता उसके नेटवक में आगया masa लेकिन जब उसने PDF शेयर किया वाली तो वह networking परफॉर्म ही कहने का मतलब यह है जब कोई भी सिस्टम जब दो सिस्टम्स आपस में दो से ज्यादा सिस्टम आपस में कम्मुनिकेशन करके मतलब बातचीत करते शेरिंग ऑफ सॉफवेर शेयर करें फाइल शेयर करें इंफॉर्मेशन प्रिजर में समझाता हूं शेयरिंग अपडेटा यह कोई बीचीज परफॉर्म कर रहे हैं जो आपने पीडियाप शेयर की है वह नेटवॉकंग पफॉर्म हो रही है मतलब जब दो सिस्टम्स आपस में ऑपस में बातचीत करके आपस में शेरिग ऑफ डेटा शेरिंग ऑफ फाइल कर रहे हैं कोई भी data share कर रहे हैं कोई message भी शेयर कर रहे हैं वह networking कहला है यह process है जो कि कुछ भी share करते हैं तब होती तो इस इस नेटवर्किंग अब यहां पर मैंने बताया दो चीजे हैं sharing of security and preservation अब देखो जब system में मैं आपको समझ लो यहां से यह वाला इस computer यहां से एक pdf share कर रहा है यह system यहां पर pdf share कर रहा है समझ लो वाट्सेप पे तो यह वाला system उसको download कर सकता है अपने पास save कर सकता है न तो उसने जो save की आना वही है preservation मतलब वह save कर सकता है उस file को जो भी है न सेव कर सकता है ऐसा तो नहीं कि देखके वह save कर सकता है उसके बाद है आपे security इसका मतलब है security का मतलब है कि जब यह दो आपस में जैसे मैंने example लिया था कि कोई आपस में share कर रहा है PDF तो कोई बीच में से इंटरेट न कर ले तो जब networking काम है अब security क्या क्या होती है मां आगे चलके देखेंगे sharing of hardware कैसे अब networking में hardware कैसे share हो सकता है तो आपके system में जो Bluetooth लगा हुआ है वो क्या है वह hardware device है Wi-Fi लगा है वह hardware device है बट फर कितना है कि यह frequency से match करते हैं मतलब इनकी खुद की एक frequency होती है उससे communication करते हैं पहले हम Bluetooth से क्या करते थे फाइल भी शेयर करते देटा भी शेयर करते थे मतलब उनका भी network बन रहा है उससे communication होता है तो यह वहां पर तो है तो hardware device है ना बट वह communicate कर रहा है तो मतलब यहां पर एक hardware भी शेयर कर रहे हैं अब सबसे एक example ले लो कि आप लोगों ने आपस में एक दूसरे से connected होते हैं तो यह जो केबल था यह क्या है hardware है hardware किसको कहते हैं जैसे इसका system पर keyboard है यह mouse है इसके अंदर क्या होगा इसके अंदर mother word है जिसको हम touch कर सकते हैं उसको hardware कहते हैं एंड जो system के अंदर चलते हैं WhatsApp, Zoom, यह सारे software है तो यह जो cable है इसको भी हम touch कर सकते हैं जो यहां से यहां आपस में connect होती है यह तो इसको भी हम hardware कहते हैं तो sharing of hardware यहां यह cable भी share हुई यहां पर sharing of hardware होगा I hope इतना clear होगा आप सभी को यह next station देखते हैं अब हमारे पास total type of networks कितने है network यहां पर बोल रहा है type of networks in networking मतलब कितनी देखो इसका simple मतलब है कित हजार मीटर तो ऐसे हमारे networking में कितनी तरह की ranges तो यहीं पर हम देखेंगे है warriors congratulations आपने पहला पार्ट complete कर लिया है और आगे का जो पार्ट आने वाला है इसमें हम देखेंगे कि networks कितने type के होते हैं एक्ट्वल में network कितने type के हैं कितने तरीके से इनको यूज लिया जाता है और कहां कहां यूज लिया जाता है वो सारी चीज़े हम समझेंगे एंड साथ इसाथ थोड़ा सा introduction है हमारा IP का एंड एक टर्म है हमारा ISP उसके बारे में भी देखेंगे मिलते हैं स्लाइड पे हम देखेंगे कि type of network networking में कितने हैं मतलब कितने type के networks हैं हमारे networking तो आज हम यही discuss करेंगे यहां तो देखो मैंने जैसे कि कहा आप लोगों कि network का मतलब क्या हो network क्या होता है अगर इसको connect कर पाएं तो आप लोगों ने Bluetooth device लिया है तो Bluetooth डिवाइस अभी आप लेते हो तो उसमें लिखा होता है कि इसके 10-meter की रेंज है ठीक है यह फिर 50-meter की रेंज है 100-meter की रेंज है तो यह क्या बता रहा ह है कि जो आपने Bluetooth device लिया है उसकी पहुंच कहां तक कहां तक वो कितने दूरी पे जाके वो रेंज पे रह सकता है यह यह बता रहा है यहीं पर हमारे networking में भी सेम पार्ट है networking का भी सेम पार्ट होता है कि यह जो network devices हैं इनकी क्या रेंज है कितने दूर से यह connect हो सकते हैं तो हमारे पास तीन टाइप की रेंज है टाइप मतलब यहीं कि इनका रेंज कितना है कितनी दूरी से यह लोग connect कर सकते हैं एक दूसरे से ठीक है तो यहां पे तीन रेंज है मारे पास लैन जिसका फुल फॉर्म है आप यहां देख सकते हैं local area network दूसरा है मैं metropolitan network तीसरा है वैं कि यह local network area है मतलब अपना ही local मतलब हमारा खुद का तो यह local area network में क्या है यह बहुत चोटी सी range होती है कह सकते हो विदिन एक floor में एक floor के अंदर अब example ले लो आपके घर पे broadband लगा हुआ है ठीक है and broadband में आपके सारे devices connect है example के ले लो यह हमारा broadband broadband मतलब Wi-Fi का router जो router लगा है उसको broadband कहते हैं router भी कहते हैं broadband भी कहते हैं तो आपके घर में जो router लगा है ना and उससे जितने भी devices connect है इनको हम कहेंगे land local area network और इसका एक example और क्या है आप लोगोंने net cafe में देखा हो net cafe में बहुत सारे इससे systems लगे होता है और वह एक दूसरे से cable की थूरू connected हो तो उनका ज आपके बहुत सारे systems होते हैं बहुत सारे system में आप लोगों को द्राइंग प्रेक्टिस करा जाती है और आप लोगों को वर्ड एक्सल की प्रेक्टिस करा जाती बट उसमें internet नहीं हो इंटरनेट से connectivity का कोई लिएना देना नहीं होता बस तो सबसे अच्छा example वही है land network एक की broadband से connected है इसलिए आपस में ही communication करते हैं आपस में ही package sharing file sharing करते रहते हैं तो इनकी जो networking है वह यह से पफॉंग हो जाती है तो लैंड जो है लोकल इरे नेट्वर्क एक छोटी से रेंज का नेट्वर्क होप यह क्लियर हो गया land अब हम सबते हैं हमारे next range तो इसकी range कितनी है आपके हिसाब से इसकी range है विदिना रूम या विदिना फ्लोर अम नेक्स्ट हमारे मैं मैं का फॉल फॉर्म का मेट्रो पॉलिटन नेट्वर्क मेट्रो फॉलिटन नेट्वर्क गाइस मुझे माफ करना मेरे राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है वह आप लोग समझ पा र एक city to city में रहती है इस city के corner to corner जाती है corner से उस corner तक जाती है तो metropolitan network क्या करता है या फिर metropolitan network में क्या होता है यहां पर city के corner to corner communication होता है example ले लो यह डेली है यह डेली के चार corners अब किसी company की चार branches सारे कौनों में ठीक है corner to corner अब उनको रिपोर्ट मगानी है यहां से तो यहां से यहां पर report transfer करने के लिए मतलब यहां पर यहां से यहां तक कोई भी फाइल share करने के लिए यहां पर man network क्योंकि यह city के corner to corner में and man network है इसकी range विदिन एक state होती है ठीक है दिल्ली ले लो महाराश नाखपूर ले लो मतलब एक city के अंदर रहती है इसको मैं correct करना चाहूँआ थोड़ा जाती तो metropolitan network भी city के अंदर ही corner to corner मतलब आप एक city के अंदर कहीं भी इस network का यूज कर सकते हो जो land हमारा वो एक room के अंदर ही था वहीं पर communicate कर रहा था अब example के ले लो यहां पर तीर ब्रांचेज हैं SBI की दो ब्रांचेज है एक इधर में है एक इधर में है SBI 2 यह SBI को यह वाले SBI में एक रिपोर्ट शेर करना है तो यहां पर man network का use करके क्योंकि यह within a city में है इधर से इधर direct transfer कर सकता है क्योंकि यह metropolitan network अब क्या हम land में यह काम कर सकते तो बिल्कुल नहीं क्योंकि land की रेंज है वह एक रूम के अंदर है उसकी रेंज है एक रूम के अंदर यह बस रूम से बाहर नहीं है तो ऐसे वर करता है हमारा man network metropolitan और इच्छा एक अच्छा example यह है कि देखो यहां पर जैसे यह बनाया है एक corner यह हो गया यहां पर ए इनकी कहां से कितने दूर तक communication कर सकते हैं अब एक बात बताओ क्या आप लोग अभी इंडिया के बाहर कॉल कर सकते हैं अपने local sims नहीं कर सकते है उसके लिए special recharge कराना पड़ता है इंटरनेशनल रिचार सेम ऐसा यह भी है इनकी अलग-अलग range decide कर दी गई है कि तुम इतने में ही communicate करोगे इतने में ही रहोगे इतने में ही अपना फायल शेरिंग करोगे एंडिस से बाहर नहीं जागा अब इंटरनेट की रेंज कितनी बड़ी है तो इंटर्वेट की रेंज जो है वह पूरे वर्ड में है वर्ड वाइड वाइव यह जो आप access करते हो ना वह इसी स करते हैं तो पूरे वर्ड का इंटर्ड ही वैं है वाइड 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 नेट वर्ड वाइड नेटवट कर सकते हों इसका चाट कर सकते हो आå गूगल है वहाँ पर गूगल के सर्वर जो है और इंडिया में भी है बट कंपनी है यूएस से की तो आप यहां बैटे बैटे वहां के करका ऊकit कुछ नहीं और नी करोंगेों है इसले खसे सर्व करने कि लिए इंटर्ट में मिलसं हो इक चीज़ करने एक चीज़ की जुर्वतर पड़ती है इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस ठीक है यहां पर में राइटिंग को थोड़ा वाइट करना आप इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस ठीक है अब यह किस काम आता है एक क्वेशन है मेरा बेसिक सा अगर आपको किसी के घर जाना है यह एक कंप्यूटर को मैं as a home लिक रहा क्वेशन है अगर आपको पार्स भीजना तो आपको एड्रेस की जरत पढ़ती है और जब शिस्टम्स आपस में एक कुछ शेयर करेंगे तो उनको भी एड्रेस की जरत पढ़ेगी क्योंकि यहां पर सारे सिस्टम्स है इस दुनिया किसे आपस जाएगा तो वापस आ जाए अगर आप पार्सल्स भेज जो उस पर आडरेस ने लिखा तो आप घर पर आपस आ जाए गब तो यहां पर एडरेस की जुरुरत पड़ती है ठीकर है तो यहां पर हम वं में लोकल लेंगवेज में पता बोलते हैं यहां कंप्यूटर लेंगे वेज में या फिर हमारे इटी फिल्ड में टेक्निकल वर्ड में इस एड्रेस को आई-पी अड्रेस करते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस ठीक है तो यहां पर सिस्टम्स आपस में कम्मुनिकेशन करने के लिए एक दूसरे से इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस का यूज करते हैं या इपी का यूज से लियर है तो यह आई-पी एड्रेस कुछ नहीं एक दूसरे से कम्मुनिकेट करने का एड्रेस थीक है और भी इसके वारे में नौनलेजेश है इसके वारे में और भी जानकर है अमन्हें लोगं को प्राइल थे लो इस system को एक पैकेट में बहुत बहुत और कलने हैं अब यहां पर समझ लो इसका जो आड्रेस एड्रेस प्रीक्रश जो है वह अभी आप लोगों के लिए नंबर फॉर्म में रहे हैं एक ही यह हो टिक तो एक्जाम्बल के ले लो कि अगर इसको यह PDF शेर करनी है मुझे तो मेरे सिस्टम में पहले पता फीड होगा कि यह किसके पास जाना है मुझे से इस सिस्टम को बताना पड़ेगा कि यह एड्रेस यह जो PDF है कि इस एड्रेस पर भेजना है आगे बढ़ते हैं कुछ और जानते हैं हम अपने आई पी आड्रेस के बारे में ठीक है तो इसके बारे में और थोड़ा सा नॉलेज लेने के लिए उसके अंदर के इंफर्मेशन लेने के लिए इसप के बारे में जानना बहुत जो रही है इसप का जो फुल फॉर्म है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है ठीक है अब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है ठीक है अब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है ठीक है अब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है आप किसकी सीम वह सकता है यह broadband भी हो सकता है तो आप जिसका भी broadband यूज कर रहे हो जिसका भी सिन यूज कर रहे हो वह आपका ISP ठीक है आप लोग कमेंट शेक्शन में बताओ आप लोग किस की सीन यूज करते हो एंड आपका ISP कौन है अब देखो यहां पे एक्जाम्पल है IP address कैसे लिखना है इंटरनेट प्रोटोपॉल एड्रेस अगर में राइटिंग समझ में नाया तो यहां से पुड़ा सकते हैं लिख सकते हैं वीडियो के बीच में आप लोग एक बात और बूलना चाहूंगा आप लोग नोट्बूक एंड लेके बैठना कि कोई भी नॉलेज़ वह आप नोट करको यहां पर यह हमारा IP address ठीक है IPv4 ठीक है IPv4 का मतलब है IP का वर्जन 4 अब इससे पहले हमें उसको नहीं जानना क्योंकि वह हमारे काम की नहीं हमारे काम के भी जो रनिंग है उसके हम टेस्टिंग करेंगे इसलिए हम IPv4 के बारे में ही जानेगे अब यहां पर IP address ऐसे दिखता है और इसकी कुछ लिमिट है यह वाला जो IP address है इनकी जो जब यह बनाए जाते है इ हुआँ हुआ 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 है यहां पर विसके आधर जैसे यहां फॉक्त Já पर के श करनाा हुआ है न न आज रहा है से इए हूंध ready खेंग तो सभी आरे मां पर सता है इसमें टोटल पेर चार होते हैं पेर मतलग यह दिख रहा है इससे यह एक पेर हो गया यह यह लगा जाएंगा है तो यहां पर यह लगा देता हूं पर तो यहां पर हर एक पेर में 3 डिजिट्स हो सकती है and हर एक पेर 8 bit का होता है यह वन बाइट मतलब हर एक पेर 8 bit यह भी 8 bit का हो ठीक है 8 into 4 करोगे तो 32 आएगो ठीक है मतलब 32 bit का यह IP address होता है ठीक है and यह 4 byte का हो 32 bit and 4 byte अब हमारा एक question होगा आप सभी के मन में कि यहां पर इसका क्या लेना देना यह जहां पर size लिखी है 32 bit everything यह क्या लेना देना तो actual में आप लोगों ने कुछ नहीं है यह आप लोगों ने देखा होगा MB GB KB ठीक है वैसे ही यह एक size है byte and bit यह एक size है हमारे datas को रखने के लिए तो देखो आप जब लो कुछ example के लिए use किसलिए आएगी जिससे मुझे कोई PDF share करनी है अगर मुझे कोई PDF share करनी है यहां से तो उसका कोई नो कोई size होगा तो example के लिए लो एक KB है इसका size एक के भी जाएगा कैसे तो यह जाएगा इसी में store होके इसी IP address में store होके समझे लो 8 bit इसमें चलागा 8 bit इसमें 8 bit इसमें 8 bit इसमें वैसे ऐसे करके जब तक मतलब इनको तुकुड़ों में बेजा जाता है पहले कुछ KB के पहले जो आता है समझ लो मैं बाइट ही ले लेता हूं यहां पर पहले जैसे 32 बीट है यह टोटल पहले 32 बेट भेज देंगे इसको डिवाइड करके फिर 32 बेज देंगे फिर 32 तो ऐसे अलग-अलग करके यह फाइल 32 32 32 बीट में जाती रहेगी फिर जब सार अब यह transaction complete हो जाए ठीक है तो इसलिए size होती है इसी IP address में इसी IP address से सारी files and everything पहुंचती है एक वीडियो में इस वह बता दूगा MB, GB, KB ठीक है बाइट यह क्या होएं कैसे होते हैं तो यह आपको अच्छे स्क्लियर हो जाएगा I hope कितना तो क्लियर होगा IP address में यह जो values है किसलिए है यहां पर यह जो IP addresses है इनमें और भी information होती है वह information क्या होती है अब एक question है मेरा जब आप लोग कोई SIM card लेते हो कोई SIM card जब purchase करते हो क्या आप वहां पर कोई identity देते हो आप बिलकुल देते हो क्या देते हो आधार card देते हो आपका तो आधार card क्यों लिया जाता ह है कि वह आधार card आपका इसलिए लिया जाता है क्योंकि आप जो SIM purchase कर रहे हो उसका जो number है mobile number वह तो आधार card से link ही है लेकिन आप SIM जब ले रहे हो उसमें internet भी चलाओगे तो internet लेते समय एक्चुल में internet जब हम चलाते हैं पैसे देते हैं रिचार्ज कराते हैं net का तो हम net का पैसे नहीं देते हैं हम लोग देते हैं उस IP address का जो हमने internet चलाने के लिए वहां पर ले रखे हैं हमने उनसे ली है तो आप लोग आधार card के बेस्ट लोग आपको SIM कार्ट देते हैं SIM card से आप internet चलाते हो पहला तो आपका number उनसे link होगा आप किसी को call करोगे आपका number तो लोग क्या करेंगे आपने जो आधार card दिया था पहले से ISP के पास जनकारी है मतलब आपने जिससे SIM लिया जिसकी भी सिम लिया यह तो आधार card दिया उनके पास आपका आधार card जमा इनके पास पीका आएसपी के पास आपके आपके जैसे आपने call किया वह number पहुंच ग आपके नमबर के साब आधार card लिंक रही है और आपके सारी डिटेल्स निकालके दे देंगे जब भी आप इंटरनेट चलाते हैं तो इंटरनेट में आपको दी जाती है एक IP आड्रेस वहां इंटरनेट यूज कर रहे हैं आपके पास एक IP आड्रेस है वह आपके आधार card क्कुछ डिटेल्स है आपको आफ डिटेल्स है ऊपको डीटेल्स है है क्या मद सब्सक्स कज़िक आपको आपको रोल नमबर है स्कूल का उसमें भी कुछ डिटेल्स है एक्जांपल के लिए लो आपका कुछ रोल नंबर होगा ठीक है हो सकता है पहला बता रहा हो कि यह आप क्या है दोजार बाइस की दिया प्लेटेल्स होती एक डिटेल्स में भी सारी रीटेल्स होती है अब हमारे जो आई-पी एड्रेस होते हैं पुरे International मतलब international मतलब वोड में अगर हम इस पुरे वोड को डिवाइड कर दें चोटे-चोटे पार्ट्स में तो क्या बन जाएगा घंट्री को अगर में चोटे पार्ट में डिवाइड करो तो वह स्टेट बन जाएगा तो वैसे ही इसी टेकनिक को यूज करके पर देखो आपे जो आएपे अड्र को डिफाइं करेंगे पहले पेर में क्या होगा वो यहां पर कंट्री बताएंगे जह से कंट्री इंडिया फिले इसमें कंट्री इंडिया मतलब आइपी अड्राइश के थू यह हमारे देश तक पहुझे है उसके बाद दूसरे इसे थोड़े चोटे ब्रांचे होते हैं जैसे 192 से लेके 200 तक इंडिया को देंगे तो इसे रेंज होती है तो पहले लोग मेंशन करेंगे और चेक करेंगे तो पहला जो पेर है वह किस कंट्री का है यह बताएगे कि यह इपईड्री का है दूसरा बताया कि स्टेट का है घृण हो बताएगा कि यह अगर हम स्टेट को कि समेंगे में तो możli多 कि साथ साथ यह कि आइस पी का है मतलब सबयागे तो थर तो आडि आए ईश सब्याहे नेगए है मतलब ह shouting ने और फिलिगा और फिल्फुसें में यूज हो रहा है तो यहां पर डिवाइस डिवाइस की इंफर्मिशन यह मैं यह फिर विंडोज है फोन है डिवाइस की आइड यहां पर यह रजिस्टर करने है तो यह सारे डिटेल्स होती है अब इस टॉपिक के बाद हम देखेंगे की आई-पी अड्रेस एक्शॉल में यह थी कंप्लीट कर लिया है तो वार्यर्स जो हमारे चैप्टर 3 है यह होने वाला है कंप्लीट आई-पी अड्रेस के बारे में इंच्वलीट आई-ड्रेस क्या होते हैं और लास्ट ली आपको एक सप्राइज है आप वाह पे यह देख सकते हो की नई-पैड्रेस को हमने देखा था IP address क्या हो क्या क्या details होती है एक IP address में IP address किस लिए use होता है तो आज हम देखेंगे IP address के टाइप कितने अब एक बात आप लोगों को समझ लेना है कि आपके जो टॉपिक है networking का इसको proper अपने दिमाग में बिठा लेना एंड ज्यादा तर IP address के working क्योंकि सारा का सारा खेल इसी का है networking का एंड आई पी एड्रेस क्लियर है तो यहां पर मैं स्टार्ट करता हूं हमारे IP address के टाइप कितने टाइप से वह देखते हैं तो एक्शुल में IP address के हमारे पास टूटल चार टाइप चार टाइप में से पहला ह है हमारा public IP ठीक है दूसरा है private ठीक है तो अभी हम इन दो को ही समझते हैं और दो को मैं समझाता हूं इसके बार क्यूंकि अगर हम सारे एक साथ मिक्स कर देंगे तो थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे इसलिए पहले हम यह दोनों कर लेते हैं तो पहला देखते तो यहां पर यह यह यहां यह यह चोटी सी रेंज के अंदर यूज होता है अब यहां पर समझ लो यह router है यह जो आप घरपे वाइफाइ लगाते वह है शारे डिवैसे सब् terms आपके राउटर से सब्सक्राइब यह आप सब्सक्राइब वह सारे हो गए इस लेड़ा है सब्सक्राइब में आप सब्सक्राइब कि जो local area network होता है वो एक room के अंदर एक floor के अंदर हो सकता है तो देखो यह सारे devices एक room के अंदर ही होंगे and एक router से connected होंगे यहाँ पर जो एक range का formation हो रहा है यह है land local area network ठीक है तो private IP यहीं पर use हो रही है अब private IP देता कौन है कैसे मिलती है मैं यह भी बताऊंगा आपको बट अ local area network इस छोटी सी रेंज के अंदर यूज हो रहा है यह सिप छोटी सी रेंज में ही यूज हो रहा है तो हम internet कैसे access कर पाते हैं यह तो प्रॉपर internet हम access कर पाते हैं यह दूसरी IP के वज़े से जो की है पब्लीक IP एड्रेज यह वास अब router के अंदर साइड में जहां आप लग broadband वाई-फाई तो दूसरे साइड से केबल आती वह जो केबल आ रही होती है ना उस केबल से के साइड से आपको मिलना मिल जाता है वहां पर एक पब्लीक आईपी एड्रेज तो यहां पर देखो अब यह पब्लीक आईपी कौन देता है यह भी मैं होता हूं ठीक है बट एक ऐसी थिस इस ऍने डिया होता है तो यहां पर इस पुरा खॉर्मेशन हुआ है यहां मतलब बाहर का पूरा इंटर्नेट यह वैं यहां पर कौन सी आई-पी यूज हो रही है पब्लिक आई-पी एड्रेस जो है चोटे से रेंजर में यूज होगी लैन में लोकल एरिया नेटवर्क पे ठीक है और पब्लिक आई-पी एड्रेस यूज होगी वैं में वाइड एरि समझने के काम अब इतना सब समझने के बाद एक और चीज समझो आप लो रेंजेस समझ में आ गई होगी आपको अगर नहीं भी समझ में आई तो एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताना इसके लिए और डिटेल वीडियो बना दोस्तों ताकि मुझे और भी मुटिमेशन मिले आप सभी यह कमेंट से मुझे बहुत मुटिमेशन मिलता है और मुझे बहुत खुशी होती है आप सब को यह सब पढ़ाते होगे ठीक है तो यह सब जानने के बाद एक चीज जानना जो रही है हमको जो की रूल से रूल यह है कि यह जो पब्लिक आइपी अड्रेस यह वाला यह कभी भी प्राइवेट आइपी अड्रेस से कम्मुनिकेशन नहीं कर सकता बातचीत नहीं कर सकता ठीक है वैसे ही यह प्राइवेट आइपी अड्रेस इस पब्लिक आइपी अड्रेस से कम्मुनिकेशन नहीं कर सकते बिल्कुल भी एक दूसरे से बातचीत नहीं कर कर सकते फिर यहां पर क्या सिस्टम यूज होता है यह भी मैं आगे चलके एक्स्प्रेंड करों बिलीव मी फ्रेंड्स यह सारा टॉपिक आपको चुटियों में क्लियर हो जाएगा जस्ट अभी इनको समझो अभी मैंने इतना समझ ठीक है अभी नेक्स्ट देखते हैं हम यहा यहां पर हमको यूज करने में दिक्कत कैसे हो रही थी मैंने कहा था कि 0255 रेंज में एक आई-पी अड्रेस बनता है जो हमने अभी देखा था आई-पी-वी-4 है ना तो इस टोटल कॉंबिनेशन से मतलब इस पूरे कॉंबिनेशन से जो आई-पी अड्रेस बनते है ना व पिर इस कमी को कैसे दूर किया जाए तो इन लोगों ने क्या किया इन लोगों ने आई-पी अड्रेस को अलग अलग टाइपस में डिवाइड कर ठीक है अब यहां पर जैसे देखो एक है दो टाइप यहां पर और आगए ठीक है तबलीक और प्राइवेट के बाद एक है स् चैंज नहीं हो ठीक है तो यहां पर स्टैक आई-पी अड्रेस एंड डाइनमिक आइप इड्रेस यह दोनों हमारे आई-पी अड्रेस को फूलफिल करने में हेल्प कर रहे थे कैसे कर रहे थे तो सबसे पहले हम देखते हैं इनका यूज कहा हो तो जो स्टैक आई-पी अड को अब बढ़ आ मर्जी चाहते है तो viruses करते हो वह सर्वर से आप जो गुगल का बहुत जाते हूं भी सर्वर आपने सुना होगा तो possono यही तो वहां पर हम वैबसाइट के पास हमजाते हैं वैबसाइट हमारे पास सिंपल सा कुछिशन है मेरा वहां पर वेबसाइट के पास हम जाते हैं या वेबसाइट हमारे पास तो जाहिर सी बात है हम वेबसाइट के पास ठीक है अच्छा बात बताओ एक्जांपल के ले लो गूगल का आज आई-पी अड्रेस यह लेकिन कल किसी भी रीजन से यह चेंज हो गया तो आपको प्रॉब्लम होगी और कैसा हो जब डेली बेसिस पर चेंज हो तो कैसा होगा आप इस आई-पी अड्रेस तक अच्छे से पहुंच ही नहीं पाओ गया फिर आप गूगल को एक्सेस ही नहीं कर पाओ इस जंजट से बचने के लिए लोगों को होता है तो यह होता है बड़ी-बड़ी वेबसाइट में जैसे फेस्बूक इंस्टाग्राम एंड जितनी वी वेबसाइट है आपके इंटरनेट पे सब चोटी से बड़ी सबके पास फिक्स अब्रेस होती है तो इसका यूस समझ में आगया होगा आपको अब दूसरा है ड सब्सक्राइब लेकिन कुछ समय बाद या फिर कुछ महीनों बाद आपके फोन के इंटरनेट रिचार्ज खतम हो जाएगा नेट पैक खतम हो जाएगा तो आपका फोन बीना नेट कपड़ा रहेगा तो क्या आपके फोन में IP एड्रेस रखने का कोई सेंस बनता है नहीं ब खराप हो गया है जिनके फोन में रिचार्ज खतम हो गया किसी भी रीजन से उस फोन में इंटरनेट की जुरत नहीं है तो वहां से IP एड्रेस हटा दिया जाए जैसे यह फोन है एक आपके अडरेस यह वाला मिला हुआ लेकिन बाद में क्या हुआ यह इस फोन का सिस्टम को अलॉट कर देते हैं ठीक है और जब यह रिचार्ट डाल लेगा तो इसको डिफरेंट आई-प एड्रेस दे देंगे ठीक है तो ऐसे वर्क होता है तो इससे हुआ क्या तो सबको आई-पी की जो कमी हो रही थी वह थोड़ी सी रिजॉल्व हो गई है ना एंड ज हो घरिस है तो श्कूल में जो अडरेस अबका स्कूल का समझ lla ngay no-no-a-nolar नैंड आपके घर का अड्रेस है जॉन नहीं टीक मेरा हुआ है अगर आपके स्कूल का रयस डेली हो जाए पी जो जाए आपको पता पढ़एगा开 Hem तो मेरे स्कूल का एड्रेस जोन सी है जोन भी नहीं पता पड़ेगा आप बहुत मुश्किल से वहां तक पहुंच ओगए ठीक है तो यह दिक्कते सामना करना पड़ेगा आप स्कूल पहुंच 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 नहीं पाओगे जंजट आएगी आपको परिशान हो जाओग क्या नहीं कि क्यूंकि आपका घर कहीं भी रहे लेकिन आपको आपके स्कूल के पता है न तो आप यहीं है कॉझ्ण होने से आपको कोई फरक नहीं पर अगर हम लोग गुगल के सर्वर को एक्सेस करते हैं और किसी भी आई-पी एड्रेस एक्सेस करें तो हम को कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन गुगल का आई-पी एड्रेस चेंज हो गया तो हम उसका तक नहीं पहुंच पाएंगा तो आप सभी को आई-पी एड्रेस का यह concept समझ में आया होगा आई-पी उसको हम तो हमगे एपने डॉड़र में और तो हम आचुके हैं व्राओजर ने कौण झांटते तो हम चलेंगे अपने ब्रॉजर मतलब आप गूगल अपने खोल लो तो मैं स्विच करता हो ब्रॉजर तो हम आचुके हैं ब्रॉजर में तो आप लोगों को सभी को अपने फोन में ये करके देखना है प्रैक्टिकल सबसे पहले क्या करना है आप सभी को ब्राउजर में आके लिखना है what's my ipv4 what's my ipv4 यहाँ पे spelling correct लिख लेना नहीं लिखो गे तो भी google suggest कर देता है तो what's my ipv4 पे जाना है एंड यहाँ पे कोई भी लिंक पे क्लिक कर देना है फस्ट पे जाओगे ज्यादा चला है यहाँ पे देखो ipv4 दिखा रहा है ipv4 यह आपको note करके रख लेना है ठीक है उसके बाद क्या करना है आपको आपके अगर आप से कनेक्ट हो जाना है फिर इस website में आके यह लिखना है what's my ipv4 उसके बाद यह ip address note करना है आपको आपके फोन को flight mode में डालने के बाद वापस से same website पे आना है and check करना है तो जैसे आप check करोगे तो आपको यहाँ पे यह ip address आपका change मिलेगा क्यों क्योंकि यह dynamic ip address है तो यह सभी को अपने अपने phone में करके देखा फिर से जो लोग router से connected है वो यहाँ पर perform करेंगे तुमको कोई भी change नहीं में लगा क्यों क्योंकि यह ip address router जब तक glitch बंद नहीं करो गया off नहीं करो जब तक यह change नहीं हो तो जब भी कोई हडा लाता है तो ip change हो जाते हो किसी और को दे दी जाते है तो यह सभी करके देखो आप एक बात और यह आप लोग जो website पे access कर रहे हो यह chrome पे यह जो ip address आपको सामने दिख रहा है यह है public ip address आपको कभी भी आपके system के setting में नहीं दिखेगा यह आपको देखना है तो ऐसे browser पे ही देखना प्राइवेट IP address हम देख सकते हैं हमारे term वह हमने जो देखा तो हमारा इसके अगले topic देखते हैं ip के versions को ip version 4 and ip version 6 इन दोनों में difference समझते हैं ठीक है इसको जब हम लिखते हैं जैसे इसको लिखा जाता है dotate decimal notation कहते हैं यह dot जो use कर ले है न इसको जिस type से लिखा जाता है dot को लिख के इसको लिखा जाता है dot को donate करें यहाँ पे dot लिखते हैं उसके बाद IP address लिखा जाते है 192.168.1.1 तो इसको कहते हम जो लिखा हुआ है इसको कहते हैं === इसके बाद prefix notation क्या है अब यहाँ पर ध्यांड से देखना DESक्षम आइक चिवल में हैं क्या dieta फिस नमबर लिखा हुआ है 255255255-2525 यह हमारे फिसलेंग है चाहता है कि स्टार्टिंग की जो तीन डीजिट हैं यह सिर्फ नेटवर के लिए यूज हो जैसे हमने तो देखा था ना कि यहां पर एक कंट्री होगा स्टेट होगा इस्पी सिटी होगा ठीक है तो वो तो होता ही है साथ में यह भी वो उसमें पता चलता है कि सामने के जो तीन पेर हैं यह नेटवर के लिए रखे जाता इससे नेटवर के रिप्रेजेंट होगा एंड यह लस्ट वाला जो पेयर है यह से हमारे टिवाइस यहां पर डिवाइस के लिए रखा जाता लास्ट प्यर जो 0 तो यहां पर देखो लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि चौबीस बीट यहां पर नेटवर्क के लिए रखी गई है जैसे देखो यह 8 16 and 24 एक दो तीन ठीक है तो यहां पर 24 बीट जो है वो 32 बीट में से 24 बीट जो है वो रखे गया है नेटवर्क के लिए ठीक है लास्ट वाला रखा गया है डिवाइस के लिए ठीक है छोटा सा सब्सक्राइब कोई बड़ी बात नहीं ठीक है छोटा सा एक्जामपल यह बस टार्टिंग के जो तीन पेर होते हैं यह रिजर्व रखे जाते हैं नेटवर्क के लिए इससे नेटवर्क की आडिनिटी होगी लास्ट वाले डिवाइस की लेके चलेगे मतलब टोटल 24 बीट र बंढ बंड सकते हैं हमारे आइपी वी फॉर्स वरिजन फॉर्स हमने टाइप देखा ना इपगे तो यह बर्जन है मतलब जेन्रेशन है कि कब आया फिक है यह वर्जन फॉर है फिर भर जेश सिक्स आए तो इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है वह टाइप थे जो कि range के हिसाब से थे यह version है जो कि generation के हिसाब से आए तो IPv4 आपको समझ में आया होगा अब IPv6 के बारे में समझ तो यहां पर थोड़ा से compare करते हैं देखो IPv4 जो था हमारा 32 bit का था और IPv6 हमारा 128 bit का number 128 bit का address होता है थीक है अब यहां पर देखो address format जैसे यहां पर हम इसको dot y d decibal notation कर रहे थे तो इसको हम कहते हैو hexadecimal notation मतलब यहां पर यह साइन है न इसको hexadecimal Notation केहते हैं यह जो column लगे हुए हैं सको hexadecimal notation कहते है मतलब आपसो लिखा गया है उस format को सिंपल सी चीज है इसको लिखने का तरीका है ठीग है इसके पर तरीकों को कहते हैं अब यहां पर देखो 5-25 वी दिखा रहा है लेकिन एक्टोल मेंcrire separated यहां पर दिखाया नहीं है फिर भी मैं आप वो बता दो यहां पर जो दो हर जगे एक honeymoon हर जगे एक लगा हुआ है यहां पर दो लगे हुए हैं तो यहां पर दो इसलिए लगाए गए हैं क्योंकि यह जो दो लगे हैं यह रिप्रेजेंट कर रहा है यह बता रहा है कि यहां पर 0 है मतलब 30 के पेर है तो जबी भी आपको IPv6 में ऐसे दिखे तो समझ जाना हो आप रही है जैसे मैंने कहा कि इसमें अठ्क होते हैं ऑर फेर होते हैं घखा लगा लिए यहां पर 27-20 यहां पहरे हैं यहां पहीं दिखार है ने ऑगार्य को यह दिखाने के लिए जहां पर यह जो बोनई वहाए सिस्थेए जो उनके यहां पर यहां पर लगाए लाट से बात है यहां पर प्रिफिकन समय बड़ा है तो यहां पर दृट्टिय्ट इस बढ़ा है नेटवक के लिए ज्यादा रेंज रखी जाएगी ज्यादा बीट रखे जाएगे ना तो यहाँ पे स्थार्टिंग के चार पैर यहां पे होते हैं नेटवक के लिए जैसे पहला यह एंड यी जो 0 थे तो यहां पे 64 bit रखी जाती है network के लिए यही बता रहे तो 64 bit यहां पे रखी जाती है network के लिए समझ में आया सभी को तो comment section में बता देना इसलिए कोई confusion हो तो 64 bit network के लिए बाकी बची 64 bit device के लिए हो ठीक है क्योंकि यह बहुत बड़ा number होता है और बहुत बड़ा address है 128 bit बहुत बड़ा address हो ठीक है इसलिए चार पेर network के लिए चार पेर डिवाइस के लिए तो यह जो चार पेर हो गए हमारे device के लिए जो डिवाइस को रिप्रेजेंट करें अब देखो यहां पे देखते है number of addresses कितने बनाएगा तो आप यहां पे count भी नहीं कर सकते इतने addresses बनाए जा सकते 340 trillion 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 340 trillion 340 trillion 340 trillion कह सकते हो कि आने वाले generations भी इसको use कर पाएगी और उसकी आने वाले generation के आगे वाले generation को भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगे क्योंकि यह बहुत ज्यादा formation trillion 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 आप गिन भी नहीं सकते इतने formation हो सकते हैं अब जो IPV6 है यह बनता कैसे है किन combination से बनता है तो यह बनता है देखो 0 to 9 इसमें number use किये जाते हैं and A से लेके F तक इसमें alpha weights use किये जाती है 0 से 9 तक number के combination में होगा यह जैसे 0 से 9 तक में 1 ठीक है combination से and alphabets भी mix होते हैं जैसे 10 A 10 B 10 F F तक ही हो गए ठीक है अच्छा एक question है मेरा आप सभी से कि जैसे यहां पर E है अगर मैं यहां पर Z लगा दो क्या यह IP address ही होगा हमारे इस rule के हिसाब नहीं होगा क्यों क्योंकि यह range के बाहर हो गया Z इसमें है नहीं कि A से F तक use होते है इस मेरें तो आप सभी को IPv4 & IPv6 समझ में आ गया यह हमारा upcoming address है अभी ट्रायल में है जस्ट लॉंच होगा कुछ-कुछ devices में देखने क्लिए मिल रहा है कुछ-कुछ दिनों में लॉंच हो जाए तो हम टेस्टिंग करेंगे IPv4 में ज्यादा तर और IPv6 के बारे में भी बत आना और आपको सबसे पसंद कौन सा टॉपिक आया वह होगा आगे चलके हम देखेंगे कि यह जो IP address है प्राइवेट आई-पी आड्रेस पब्लीक आई-पी आड्रेस टैटिक आपी आड्रेस डाइनमिक आई-पी आड्रेस यह सब वर कैसे कर रहे हैं कि वर्किंग कैसे और बताना कि क्या आई-पी आड्रेस से एक सिस्टम को एक्सेस किया जा सकता है अब एक्सेस का मतलब है यह मैं यहां पर यह वर्ड यूज नहीं करते हैं किया जा सकता है तो इसी का प्रैक्टिकल हम अभी लाइब करके देखें ठीक है सो फ्रेंड्स हम आचुके हैं अपने तो मैं इसको एकसेस करने की कोसिस करूँंगा अपने इस मचिन से कह यह मेरी मैं मशीन होगी यह मेरी टारगेट मशीन अब यह वर्चॉल मशीनस हैं तक कि जो मेरा बाहर वाला system मैं system उस पर कोई फरक न पड़े यहां पर मेरे से कोई कि mistake भी हो जाए को कोई सिस्टम इसमें या फिर जदा लूड आजा इन सिस्टम्स करते इन अंस परिख करते इनके लिए आपका भी करौँ का मतलब है कैसे करते हैं क्याकर सारी चीश एक्सप्लेंग करूं तो यहां पर हम स्टाइब करते हैं अपने अपने तो यह है हमारी metasploitable अब मैं कोसिस करूँगा कि इसको IP address के through access करो access करने का मतलब आप सभी समझ रहे होगे एंड इस मशीन से काली मशीन से तो सबसे पहले मैं तो बिना IP address मतलब उसकी IP address देखे बिना उस system में सबसे पहले मैं अपने system को permission दे रहा हूं तो यहां पर मैंने इसको permission देखो हर system में दो यूजर होते हैं एक administrator तो मैंने इसको administrator की permission दी है administrator account पे मैं access हुआ हूँ यानि root account में access हुआ यहां पर मैं आप command भी सिखाऊंगा हर एक चीज़ सिखाऊंगा commands कैसे run करते है everything जितनी भी command हमारी यूज में आएगी वह सारी चाहिए तो सबसे पहले मैं सामने वाली की IP system में जाए बिना देखोंगा ठीक है तो यहां पर मैं net discover के यूज करोगा यह net discover एक tool होता है जो कि अपने range में जितनी IP addresses उनको कैसे scan किया जाए यह इससे पता चलती है हम इससे scan कर सकते हैं आपने range की जितने भी IP address तो यहां पर सबसे पहले मैं एक और टर्मिनल खोल लेता है आप सभी को यह green lines पसंदारी होगी वैसे मुझे भी पसंदे बहुत तो यहां पर सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि इसको पर्मिशन दे देता हूं ताकि आगे चलके कुछ काम हो तो मैं इस पर तो यहां पर यह दो आईपी बिल्कुल भी नहीं हो सकती यह आगे चलके आप भी समझ सकते हो आप भी समझ जाओगे ठीक है क्यों यह दो आईपी नहीं अब पहली तो बिल्कुल भी नहीं है और दूसरी के बारे में मैं ज्यादा शौर नहीं और यह virtual machine है तो हो सकता इसका इस अपोटेबल राउटर आईपी हो यह जो थार्ड वाली दिख रही है मुझे लग रहा है यह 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 नहीं हो सकते क्योंकि यह default इसको access करने की को तो आईपी मैंने select कर लिए यह वाली अब क्या करूंगा यह आईपी select करने के बार मैं यहां पर उसके करता हूं एक परफॉर्म करता हूं करने के लिए एक टूल का यूज़ देते हैं जो कि भूद फेमस अप लोगों ने सुना होगा यूज़ करेंगे एक तरह से यूज़ होता है वावर्वर सीटी दिखाने के लिए कोई भी कमांड करते हैं उसको जो बीज़ेट आ बैके बहुत सारी प्रोसेश चल रहे होती वो को पता नहीं के लिए करते हैं करेंगे पोट के आ इसका मतलब है कि हम सारे एक साथ करने कितने पूर्स को लेकर आप वह नहीं होना है बिल्कुल ठीक है आप लोग अभी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको कुछ नॉलेज नहीं होगा सब बताने की जिम्मेदारी मेरी है ठीक है गाइस ठीक अब नेक्स्ट आइप डाल देता हूं मैं 192.168.66.144 एक बार सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो बिचलेगा थोड़ा सब्सक्राइब करेंगे मैं आपको स्क्रिप्ट करना भी बता हुआ हर चीज बता हुआ तो यहां पर हम इससे कुछ दिटेल्स माग लेते हैं यह हमको बताएगा कि सामने वाले सिस्टम पे कौन-कौन से सॉफ्ट्वेर रन हो रहे हैं किस पोर्ट में कौन सा सॉफ्ट्वेर चल रहा है ठीक है वह भी पता हुआ हमें क्या है सॉफ्ट्वेर क्या है सर्विसेस क्या है अब इसके बाद हम देखेंगे एक कमांड और लि जरुरी है क्यों जो और ही है जब तक हमको सामने वाले सिस्टम का इसलों कौन सा है यह पता नहीं चलेगा तो आप सिस्टम को एक्सेस नहीं कर ₹श फिक है तो मैं यहां पे और अधर प्रेस करता हूं अब मेरे है मेरे मेरी कमांड कम्प्लीट हो गई मैने नमैप लिखके सबसे पहले यह बताया कि यह टूल यूज लेना है भाइफन भी लिखके बताया कि जो भी चीज़े रन करो मुझे डिटेल्स में दिखाओ एंड बेक एंड में रनना हो इसके बाद मैंने यहां पर आई-पी अड्रेस लिख दिया टार्गेट सिस्टम का इसके बाद वरजन उसके बाद ऑप्टिंग सिस्टम वरजन कौन सा सॉफ्टर चल रहा है और उसका वरजन ठीक है उसकी सर्विस ठीक है स्कैनिंग रन कर दिया मैंने ठीक है एंड इसने स्कैन कर दिया देखो यह सारे पोर्ट से होते हैं पोर्ट के बारे में complete details दूंगा मैं आप सभी को उसक तो इसके result आने तक हमवेट करते हैं किंस तो यहां पर सारा result आ गया है हमाराव है तो अब हम देखते हैं हमको क्या क्या details मिली है तो इसको मैं थोड़ाता करने की कोशिज करता हूं और मैं करता हुंाँ तो यहां पर देखिये हैं यहां पर इसने मुझे तो यहां पर यह बता रहा है लिनक्स का बता रहा है कि यह वरजन चल रहा है इसके बीच में ठीक है हमको पता चल लिनक्स का है अब मैं देखू है कि सबसे जल्दी मैं इस पोर्ट से एक्सिस ले सकता तो मेरे एक्स्पिरियंस के हिसाब से यह वाला जो पोर्ट है यह मुझे लग रहा है कि बहुत जल्दी एक्सिस दे देगी ठीक है तो अब एक्सिस लेने के लिए हम क्या करते हैं यहां पर टूल के यूज लेते हैं जो कि है नेटकैट नेटकैट एंड उसके बाद सेम हम यूज लें यहां यहां पर मैं डालूगा 1524 हम इन सारे पॉर्ट से सिस्टम को प्रैक्टिकल में जबागे का प्रैक्टिकल करेंगे इन पॉर्ट से जितने भी पॉर्ट से सबसे जोड़ी सिस्टम को अक्सिस करकर देखेंगे ठीक है फाइवन टुफो रूट अब मैं अब आपको क्या लगता है सिस्टम मेंडे मैं क्या पोलना चाहता हूं मैंने सिस्टम कर लिए देखते हैं सबसे पहले मैं यहां पे लेस्त सामने वाले सिस्टम की कुछ दिख रही है मुझे यहां पर कुछ फाइल तो मुझे यह नहीं पता कि अपने ही सिस्टम में है अब देखो आपके सामने टुक है अब तक मैंने इस पर लॉगिन भी नहीं किया था तो अब मैं इसको लॉगन भी कर रहा हूं तो यहां पर यहां पर मैं चेक करता हूं कि किस जगे पर हूं किस डाइरेक्टरी में प्वड इसे हम किस लौकेशन में वह पता चलते तो यह बो तो मैं तो यहां पर दिखें हो देखंगे में देख सकते अब दूसरे सिस्टम में यहां पर देखता हूं थे पंद कर लिए आप यहां पर हमारा इपड़ दिखा रहा है 133 इसका इपड़ दिखा रहा है 144 अब हमने थोड़ा सा अंदाला लगा है हमने एक्सेस किया है मैं क्या करता हूं सामने वाले सिस्टम को इसको अगर रिबूट कर दू मैं से कैसा होगा तो मुझे लग जाएगा बड़ा इंपक्त होगा तो हम दिखेगा है यहां पर रिबूट करूँगा एंटर प्रेस दवा दूआ रिबूट लिखके तो देखते हैं सामने वाला सिस्टम होता है रिबूट यह नहीं तो देखो यह रिबूट होना स्टार्ट हो तो हम दूसरे जगे बैठे बैठे एक सिस्टम को एकसे कर पाए और उसको रिबूट भी कर दिया तो यह सारी चीजे आप भी कर पाऊगे आगे आने वाले जर्णी आने वाली क्लास अब आप सभी के इंस्ट्रक्शन है यह जो सारी वीडियो है यह आपके नौलेज को इनहें जो क्लासे से उसमें मैं सब बताओं क्या है कैसा है क्यूं इसको हम इसी मसीन को चूज करते हैं तो आप सभी को यह सब क्लियर होगा समझ में आ रहा होगा आपने पार्ट 3 भी कंप्लीट कर लिया है अब हम जम कर रहे हैं पार्ट 4 में सो जो पार्ट 4 है इसमें आप देखोगे कि जो एक राउटर है वो कंप्लीट ली वर कैसे करता है एंड पॉब्लीक आई-पी अड्रेस एंड प्राइवेट आई-ड्रेस यह दोनों आपस में क आपने स्टूडेन आज का हमारा यही टॉपिक है कि यह प्रॉपर वर्क कैसे हो रहा है इंटरनेट थीक है तो हम स्टार्ट करते हैं प्रोडानी आई-पी के बारे में सबीकों क्लियर होगा अब यहां पे आई-पी की वर्किंग डिगी है अब सबसे पहले हमने पढ़ internet service provider example अगर मैं लूँ जैसे जियो एयर टेल ठीक है तो सबसे पहला काम क्या होता है जब भी कोई company अपनी सीम लांज करती है ना तो एक काम सबसे पहले करती है क्या कि वो बहुत सारे IP की range ले लेती है अपने पार बहुत सारे IP का stock अपने पास रख लेती एग्जांपल के यह कौन सी रेंज होगी पब्ली के प्राइवेट तो यह है पब्ली पब्ली काई पी करें जिसने प्यास रख ली अब जब भी कोई अपने घर पे broadband बाइफाई लगाता है या फिर आप लोग सीम परचेस करते हों तो यह ISP क्या करते हैं कि इस रेंज में से एक IP address आपको अ अब आपके पास आपने router लगाया और आपके पास एक public IP address आ चुका है अब next क्या करोगे आप आप devices को connect करोगे तो यहां पे जब भी आप devices connect करोगे तो इनको कौन सा IP address मिलेगा प्राइवेट या पब्लीक तो router के पास एक ही public IP address होता है ठीक है तो आपके जी devices होगे इनके प default उसमें भी एक range होती है अपने पास ठीक है 192.168.1.1 या फिर मैं 0.1 ले लेता हूं 0.1 ठीक है तो जैसे इन्हों ने रखी थी तो router को by default company set करके बेस्ति हैं इसके पास खुद ही automatic default setting होती है इसमें पहले से कुछ IP addresses होते हैं यहां से लेके समझ लो 192.168.0.20 तक इसकी एक range है इसने range की router ने अपने पास रखा है तो यह कौण से आईप अड्रस सोंगे जो router ने अपने पास रखा हुआ है यह है private IP अड्रस घ्रस अब क्योंकि हम सारे system को फबलीक आइपी नहीं दे सकते क्योंकि यह IPocyp router के पास होता है तो router क्या करता है in private IP में से सबको देता है इसने नह intent जहाए इसा यहां पर 680.2 यहां पर दे दिया नथ जीरो ॉट्री स्को दे लिए ठीक है 0.3 में यहां पर cynती लिग देता हूं 0.4 यहां पर दे यहां पर दे दिया 0.5, यहां पर दे दिया 0.7, यहां पर दे दिया, तो सब को एक IP अड्रेस ने अलोट करें, अब यहां पर यह IP अड्रेस सारे systems को मिल चुकी है, अब एक question है, कि यहां से जैसे, अब हमने देखा था कि यह IP अड्रेस जो है, यहां से 2 से दिया है, आप एक याद रखो कि यह यह आ पी एड्रेस में कि जो फस है कि यह फस्ट रेंजर में से पहली ड्रेंज में रटीछ को देता नहीं किता इस लिए यह है कि इस IP address को इस सिस्टम से communication करने के लिए रखता है बाखी जो devices होते हैं मतलब default gateway कहते हैं इसको default gateway होता है ठीक है अब example के लिए लो कि इसको कुछ search करना है example के लिए google.com जब भी कुछ search करते हो तो एक packet generate होता है request packet हो कोई भी हो एक packet जब generate होगा यहां से generate होके जब जाएगा तो इंटरनेट पे कैसे जाएगा हमने देखा था कि यह private IP address बाहर तो जाता नहीं है इंटरनेट पे इंटरनेट पे तो बाहर जाए नहीं सकता है चोटी सी अधर का यह पूरा है वें तो यहां पर जब इस सिस्टम को Google कुछ भी सर्च करना ऊब तो यह क्या करेगा एक चैनल करेगा सर्च करेगा था पैक्टर के पाथ जाए कहां थी जी ऑफ्सक्रडाटर की से पांपbre to आब मुइंड नहीं कर सब्सक्ड़ 건데 ईक नीकर सुब्सक्राइब करेगा इसके अंदर को शॉत्ते हैं वू consistently this को स्विच कर देगा मतलब जैसे यह पेकेट यहां से जनरेट हुआ रावटर के पाथ जाएगा यह वाले प्राइवेट only आईपी पे चाहर करेगा उस पैकेट को स्विच कर देगा गए अब पॉलिक आईपी पे switch होने के बाद public IP पे switch होने के बाद अब वो packet public में आ गया तो बाहर internet पे कहीं भी जा सकता है ठीक है तो यह छोटा सा concept है इसका public IP का यहां पे जैसे मैंने कहा कि यह IP address अलॉट करता है ठीक है system system को IP address अलॉट कर रहा है सभी system को एक एक IP address इसने अलॉट कर दिया लेकिन यहां पे आई-पी address इसको दे कौन रहा है यहां पे IP address इसको दिया किसने जबहिए अपने घर पे राटर लगाते हैं तो क्या आप आप अपने हाथ से वहां पे आई-पी फिल करते हो आईपी दालते हो कि मेरी डालते हो nie अपने अपने अप देता है तो देखो आई-पी भी देने के दो तरीके है एक आउट।मेटिक है helps आउट॥ से सिस्टमप में खोल खोल कर के डालो और आटोमेटिक म kings यहां पर काम कौन करता है आईपी देने का राटर ही करता है लेकिन उसके अंदर एक सिस्टम होता है डीए सीती का फुल फॉर्म है डायनेकली ओस गूरटोकॉल इस राटर के अंदर दी जैसीप तो क्या होता है जैसे इसने सभी को यह आईपी आलोट किया तो इसके साथ एक दोस्ति इसका टैच है डी एससीप जो की आटोमेटिक सब को को आइपी अना असाइन कर देता फिक है यह सिस्टम करेगा उटमेटिक जितने भी सिस्टम कनेक्ट होते जाएंगे वो सब को आईपी असाइन करता जाएग अब सेकेंड निग की एक कुशन ये भी उड़ता है कि अगर सब को आईपे डिए yeah यह शिस्टम सरच किया कोगल काके पाता होता कि एई dres इसके पास है यह identify करता है इनको as a mac के थुरू, इनके mac address, तो mac address क्या होता है, वो समस्ते हैं, देखो, mac address कुछ ऐसे दिखता है, इसमें भी जैसे ipv6 था न, 0 से लेके 9 तक number, and a से लेके f तक alphabet use होते हैं, ठीक है, और इसमें pair कितने हैं, देखो 6 pair होते हैं, ठीक है, and यह 48 bits का हो होता है, यहाँ पर 8 bits का एक pair होता है, ठीक है, 8 x 6, 48, ठीक है, तो यहाँ पर total 48 bit का MAC address होता है, यह MAC address actual में है, क्या, यह समझाए, mac address कुछ ऐसे दिखता है, mac address क्या है, हमारे hardware के address है, हमारे system में जो भी चीजे लगी हुई है, hardware के रूप में, hardware क्या होता है, जो भी चीजे आप touch कर सकते हैं, आपका mouse, keyboard, hardware, everything, यह सारे hardware है, mouse, keyboard, motherboard, ssd, हो hardware है, software क्या है, जैसे आप अभी कोई भी platform यूजस करते हो तो यह हमारा hardware address होता है जब हम कोई भी चीज इंस्टॉल करते है अपने सिस्टम में उसका खुद का एक address होता है लेकिन कौन से जो की network में involved होते हैं जैसे Bluetooth, Wi-Fi के लिए भी hardware जो use होता है उसमें भी Mac address होता है इसको तीन पेर में इसे divide कर दिया जाता है पहला होता है जो पेर यहां पे होता है यह फिर वेंडर के लिए होता है यह सारी company की details लेके चलता है यह company कहां की है कैसी है इसका address क्या है वह यह वाले पेर में होता है कंट्री स्टेट भी होता है यहां पे सेम कंट्री होगा स्टेट होगा एंड कंपनी का नाम होगा ठीक है लास्ट वाला जो तीन डिजिट होते हैं यह होते हैं हमारे device के लिए तो यह था हमारा Mac करना भी मैं थोड़ी देर में दिखा हुआ है Mac का हम डीटेल कैसे देख सकते हैं अब यहां पर देखो राउटर में ठीक है तो यहां पर Mac की डीटेल्स देखनी होते हैं Mac के जरीए पैचानता है Mac कभी हमने देख लिए Mac क्या होता है तो Mac कौन देता है तो Mac देने के लिए यहां पर होता है एक ARP नाम का भी और एक function होता है जो की router का ही अंदर का feature होता है ARP address resolution protocol ठीक है address resolution protocol कहते हैं हम इसको ARP को सब्सक्राइब को ब्रॉड कास्ट करता है यह कि सब्सक्राइब कि यह IP किसके पास है 100 इसके बेज़ेगा जिसके पास भी वह आई-पी होगी ना जैसे आईबाइब्ट-स ओता है साथ में अपना mac address एप अपने ma सब्सक्राइब करें इस यहां पर packet भेजेगा कुछ भी search करेगा तो यह क्या करेगा राटर पहचान जाएगा कि हाँ यह वाला mac address है इसके पास CIP है इसने यह packet भेजा है तो reply भी इसी को देना है तो ऐसे होता है देखो simple सी बात है कभी आपने यह देखा है कि यह वाले system ने packet भेजा हो receive किसी और को हो गया हो नहीं होता क्यों क्योंकि प्रॉपर यहां पर सिस्टम हो जाए system होता है यह rp dhcps मिल के काम करते हैं तब जाके यहां पर काम होता है अब सब्सक्राइब को बेजेगा कि यह IP किसके पास है तो यह reply नहीं देगा यह नहीं हो गई नहीं तो reply कहां से तो यह router क्या करेगा यह नोट कर लेगा कि यहां से reply नहीं आया इस system से तो वह आपर टू ऐसे करके जाता है ठीक है तो यह अर्पी के अंदर यही मैसेज जाता है सभी सिस्टम को यह आपी के जरीए ठीक है अब यह समझ में आया आपको तो कमेंट सेक्शन में जलूर बताओ एंड अगर इस से आप पासवर्ड वर्द सहट करते हो सैटिंग करनी होती है तो अपने ब्रावजर में यह पी जब डालोगे वाली एक अपने राउटर की फरस्ट का यह एक ँराओंट की अल्लग हो सकती है तो पहले अलग hol合 कैसे होगी जात ब्राउजर में डाल लेकिन आपको अपने सिस्टम से कनेट रहना पड़ेगा इस राउटर से तभी जाके वह सेटिंग होगी अब समझ में आया यह यहाँ पर कुछ चीज़े देखते हैं यहाँ पर राउटर के पास कितनी अडिनिटीज हो गए पहला इसके पास कि पब्लिक होगा दूसरी प्राउडेट से इसके पास इसके पास कितनी अडिनिटी हो सकती है तो इसके पास inappropriate अडेश क्या होता अब लोकल होस्ट एक्ष्वल में ऐसा एड्रेस होता है जो कि system के self testing के काम आता है जब इससे internet connect नहीं होता तब वो address use होता है वो system से बाहर कहीं नहीं जाता है यह private IP address router तक तो जाता है लेकिन यह local host जो address है यह में इससे बाहर नहीं जाता लेकिन अभी समझो लोकल होस्ट जो होता है इसका वो लोकल होस्ट ही होता है डोमेन इसका लोकल होस्ट होता है लोकल होस्ट को होता है 127.0.0.1 लोकल होस्ट जो है इसका डोमेन ने अभी क्या काम आता है तो जैसे मैंने भी बताया कि सेट टेस्टिंग के काम आता है एंड कुछ ऐसे सॉफ्ट्वेयर जैसे आप लोगों नो देखा होगा कि आप सिस्टम में यूज करते हो वर्ड एक्सेल और भी सारे सॉफ फाइल मेनेजर कुछ सॉफ्ट्वेयर यूज करते हो क्या इनको इंटरनेट की जरुत होती है नहीं ह एक बात बताओ यह समझ में आया हो तो अभी नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगर यह होगा तो नहीं क्लियर होगा तो एक बार यह वीडिव फिर से देखना आप सबी सब्साचित अब जेसे मैं नया कहा कि यहाँ है यहां से जहां से हमारा नाकपुर होगा, destination होगा bud B tombain यहां से यहां तक की सफर क्या होगा, destination क्या होगा तो यहां से यहां तक की क्या होगाे वाली गार्वां सब्सक्राइब यहां से पैकेट स्वीच करेगा यहां पर इसलंग करेगा यहां पर इसको सुआई पर पुलिक आयपी पे हमाम साड़ना होता है है पूरा वह आगे देखेंगे हैं अब आज Kerry क्या करेगा इसको भेश देगा यहाँ venet तो ऐसे चलती रहती तो यहां से यहां तक जो था यह हमारा source था यह destination तो अब जब वहां से reply आएगा जब उसने search किया है तो उसका reply भी तो तो यह सबी आपको clear हो गया अब हम देखते हैं कि यहां पे हमारा नैक एड्रेस है वो कहा होता है यह local host कहा होता है वो सारे चीज़े आप सबीको यहां पे सब्सक्राइब कर लेना है थीक है cmd on करने के बाद अगर आप ip config लिखो एंटरप्रेस करोगे तो देखो यहां पे आपको सबसे पहले तो आपका ip address दिखेगा आपी एड्रेस यहां पे देख सकते हो कौन सा आपका प्राइवेट आइप एड्रेस ठीक है यहां पे अभी मेरे सिस्टम में जो जो चीजे चल रही है जिनको इंटरनेट की ज़रत नहीं है तो वह यहां पे लोकल होस्ट एड्रेस का यूज कर रहे है तो यहां से सब राउटर के पास डेटा भेज रही यह कंде इसके संथ spoiler clicking नेटवर के चल रहा है ने चल रहा है उसके काम भी आता है तो यह जो पर समझ लेना अब दूसरी चीज हम को यहां पर देखनी है कि मैं ट्रेस यह त्क मैं और है यह नहीं और् दसने नेटवर्क से connectivity रखने वाले hardware devices हैं उनके सब के mac address यहां पर देख सकते हैं आपको सबको दिख रहा होगा यह Mac यहां पर दिख रहा है सबसे पहले यह वाला कोल दिया मैंने यहां पर पेस्ट कर देता हूं मैं पेस्ट कर देता हूं अब देखो पहले वाले में देखते हैं यह नहीं लेका है तो यहां पर देखो यह रही यह रहा हमारा Mac address बता रहा है कि की जो स्टार्टिंग की डिजिट्क है जिसमें कंपणी की डीटेल स्ठीड होती नहीं लेके लेकर आया और डिवाइस की डिटेल सिसमें नहीं आती है तो डिवाइस में ही से अलास्त थी टेजिट्गम्व Посब यह इसकल देखते हैं दूसरे में क्या आया है यह अंपे इ यहां पर देखते हैं हम यहां पर देखो क्या बता रहा है complete address दे दिया इसने इंटल बता दिया एंड यह भी बता दिया range ठीक है तो हमारे पास सारा यहां पर details साथ चुपी है तो यहां पर हम देख सकते हैं अब किसी भी IP का अगर आपको details देखना है तो यहां पर आइपी की details देखने के लिए हम जाते हैं आइना.org यह जो आइना है यह सभी को IP address प्रोवाइड करती है इंटरनेशनल पूरे वर्ड में तो आप यहां पर आइपी की details जाके देख सकते हो सर्च कर सकते हैं तो अभी मैं search करके नहीं दिखा रहा हूं आप लोग यहां पर जाके check कर ले तो ऐसे नहीं कि हर एक आपको जो राटर लगा उसकी details होगी उसकी details नहीं होती है यहां पर जो famous है जैसे Google की नाम everything तो थोड़ी private details भी होती है यहां पर तो वो सारी चीज़े आप यहां पर जाके search कर सकते हैं कौन से IP address किसके नाम पर registered है everything यह सारी चीज़े बताता है ठीक है तो यहां पर आप check कर सकते हो IP address कर देख लेना तो आपको clear concept हो जाएगा so congratulations warriors आपने part 4 भी complete कर लिया है and आप पहुँच चुके हैं part 5 तक so part 5 में हम यह चीज़े देखेंगे कि actually port क्या होता है हमारे cyber security में ethical hacking में जो हम access लेते हैं वो हम port के through ही लेते है no doubt IP address का भी role होता है बट हमारे port का भी उतना ही role होता है so यहां पर हम समझेंगे ports क्या होते हैं कैसे काम करते हैं कितने type के ports होते हैं मतलब type of ports so मिलते हैं अपने slide में वहाद हम यहां पर ports के बारे में सब कुस समझने वाले तो यहां पर ports हमारे team type के होते हैं यहां पर हमारे पास port 3 type के हैं सबसे पहले है will known तुसरा है registered तीसरा है लेकिन इससे पहले कि इनके टाइब से पहले हम यह जान लें कि यह port sexual में होते क्या है तो हमने IP address देखा था IP address के बारे में हमने देखा था IP address क्या था एक system का address था जो data पहुंचाने के काम करते हैं लेकिन गाइस एक बात बताओ क्या आप लोग सी address थे अगर मैं example लो यह आपको घर है यह आपके फ्रेंड का घर है ठीक है और मैं आपके फ्रेंड के घर का एड्रेस यहां पर आपको बता दूँ जो की है 2.2.2.2 यह आपके फ्रेंड के घर का एड्रेस है एक्जामपल के लिए ठीक है यह आपके घर का एड्रेस है 1.1.1.1 एक्जामपल लिए ठीक है तो क्या आप सिर्फ लेश के ठूर सकते हो अपने घर के घर का पाओगे नहीं पहुंचपा ओविए क्यों क्यु Uni पर आपको कुछ और चीज disrupt पड़ी कि जब तक पास रास्ता नहीं होगा पुसके घर तक नहीं पहुंच पहुंअ आपको एक root की जडुरत पढ़े इस ergवे में नहीं करह沒有 root की जुरूत होती है टो आगर मैं इनको इस्टीम है तो जब temperature data packets भीजते हैं जैसे इस system को यहां तक वी one की श्युरत पड़ेगी इन रास्तों को ही हम ports कहते हैं अगर इसको इस system में packet भेजना है तो इसको एक रास्ता चूज करना होगा जैसे port number one, port number two, port number three तो इनको इन systems को आपस में communicate करने के लिए कोई भी data sharing करने के लिए यहां से यहां तक कुछ roots decide करने पड़ते हैं ठीक है उन specific roots में ही रास्तों में ही यह data भेजते हैं यह वाला system अगर यह वाले system same example लेता हूं इसका address 1.1.1.1 and इसका address 2.2.2.2 अब इस system को इस system के पास एक packet भेजना है एक message भेजना है तो क्या करेगा वह address तो उसके पास आ गया लेकिन वह एक रास्ता भी decide कर लेगा रास्ता मतलब port ठीक है कि यह जो packet है यह किस रास्ते से जाएगा क्या आप लोग बिना रास्ते के बिना route के किसी के घर पहुंच सकते हो बिलकुल भी नहीं पहुंच सकते हो यह जो port है कह सकते हो यह इनका रास्ता है ठीक है इन रास्तों से जाके तो अब एक बात बताओ क्या आपके घर से आपके फ्रेंट के घर जाने के लिए एक ही रास्ता है नहीं आपके घ एक सब्सक्राइब एक सिस्टम के पास रास्ते होते हैं 6535 यह सारे रास्ते होते चीज़ें को शेयर करने के लिए या फिर कह सकते हो वरे नेट्वर्किंग में पूरे नेट्वर्क में 655 35 रास्ते होते हैं इन डेटा को भीजने के लिए हर एक सिस्टम ठीक है आप सभी को पोड क्या होता है समझ में आजाता है सिंपल सी समरी है इसकी कि यह एक रास्ता है जिनसे ट्रेवल करता है हमारा डेटा उनहीं को हम पोड कहते हैं पोड को डेखा ना अगया ने टवर को यसको डिवाइट कर दिया था यहां पर इसको यहां पर डिवाइड किया था एंड यह इसके working के हिसाब से थी एंड इस range में काम करने के लिए यह सारी IPs थी ठीक है वैसे ही यहां पे 65535 जो ports है 65535 जो रास्ते हैं इस internet पे बात करने के लिए data share करने के लिए उनको भी divide किया गया है उनके काम के हिसाब ठीक है तो इन सभी को divide कर देगा है तो देखो 0 से लेके 1023 तक जो रास्ते हैं पोर्ट से उनको हम well known ports कहते हैं well known ports क्यूंकि इनके बारे में सभी को पता है अब example कि ले लो एक HTTP यह एक service है इसको protocol भी कहते हैं पर यह service भी है अब protocol क्या होते है मैं आगे बताता हूं यह एक service है जो की port number 80 पे चलती है STTPS यह रास्ते को यूज लोती है 443 को वैसे यहां पर बहुत सारे रास्ते हैं जिनके बारे में मुझे पता है क्यों पता है क्योंकि वह well known है वैसे ही बहुत सारे लोगों को पता है इनके बारे में कि यह specific एक ही रास्ता यूज लेते है STTP जो आप Google में जब सर्च करते होंगे तो आप आता होगा STTP सम्थिंग ऐसा कुछ आता होगा तो यह सबसे ज्यादा यूज किये जाते हैं इसके बारे में सबको पता होता है तो 0 से लेके 1024 तक यह well known होते हैं इसके बारे में बहुत सारे लोगों को अच्छे से पता है ची ठीक है या फिर फोन में ले लो आपके आपके PCS में ले लो iPhone में ले लो हुआ यह सारे जो पॉर्ट है यह हर एक डिवाइस में support होते हैं हर एक डिवाइस में चलेंगे clear है सभी को सो अगर आपको यह सब क्लियर है सो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताना ठीक है और उसके बाद है हमारे जो नेक्स्ट आता है रजिस्टर पोर्ड रजिस्टर पोर्ड क्या होते हैं जैसे हमने वेल लॉन में देखा कि यह हर एक डिवाइस में सपोर्ड है लेपटॉप म अब कभी कभी देक़ा होगा कि Android to Android ही data share होता है कभी-कभी iPhone में będzie बहुत रहेल कि Android टूपर बहुत जल्दीटा हो जाता है विंड़ूस टूडूस डेटा बहुत बहुत ब्लेटास ट्रांस वसылब हो जाता है यहनों विंडओस बहुत लिट से से डेटा ट्रांसफर हो पाता है क्यों क्योंकि इनके लिए खुद डेटा शेर करने के लिए एक कुछ पूर्ट सरख लिए गए हैं रजिस्टर पॉर्ट जो है यह specific चीजों के लिए रखे गए जैसे आइफोन टू आइफोन ही ट्रांसफर करने के लिए एंड्रोइड टू एंड्रोइड ही ट्रांसफर करने के लिए और आपने नाम पर देखा आप जबए हैं अवा रास्ते हैं और बाल ये स्वील में नीजिएर को सबस्सुट इन practical कि और जेख हो सब्सक्राइम स्क्राइब नाम पर राडैने मिघ है अब यह टोड़ा सा इंट्रस्टिंग यह कया है ये इसको डाइनफिक पोर्ड के साथ साथ हम प्राइवेट भी कहते हैं इसको क्यूंकि यह यूज होता है हमारे सिस्टम में ही ठीक है अब एक बात और सभी को मैं समझाना चाहूं देखो यह एंड यह पोर्ट विल नौन एंड रजिस्टर पोर्ट ज्यादा तर सर्वर में यूज होते हैं ठीक है यह यह ज्यादा तर सर्वर में ही यूज होते हैं कभी-कभी कोई-को होती है ठीक है उसको हम server कहते हैं यह हमारे computer से बड़ा होता है हमारे laptop system से normal system से बहुत बड़ा होता है ठीक है and storage इसकी जो capacity है वो बहुत ज्यादा होती है तो यह दो दो port है यह ज्यादा तर server में run होते हैं well known and registered एक दो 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 यह यह सकते हो और अदैट होता है ने डावरनों जिनकी रेंज है 49152 से लेके 65535 यह प्राइवेट एंड डायनेमिक भी होते हैं इनको प्राइवेट एंड डायनेमिक पोर्ट्स भी कहते हैं अब जैसे यहां से हमको एक रिक्वेस्ट भेजनी इस सर्वर पर एक्जामपल के लिए गुगल है यहां पर एक रिक्वेस्ट भेजनी आपको गैषनी दिखेगा यहां से निकलेगा 49152 इन मैं से किसी भी पोर्ट से देटा निकलेगा लेकिन वह पे जाएगा किसमें बो जाएगा 443 में ही जाएगा तो यहां पे आपको दो चीजे दिखे कि अगर आप ध्यान से देखोगे यहां पे आपको दो से तीन चीजे दिख रही होगे पहला यहां पिर देखो आपको दिख रहा है रहा है उसके बाद यहां पर पर प्राइबिट आईपी आड़रीस एक जो कि मुझे राउटर ने दिया है एंड हैंड यह मेरे हमने वहां पर देखा था कि जो लास्ट है six double five six double five था उसकी रेंज क्या थी हमारे पास four nine one five nine से लेके six double five three five इस रेंज के बीच में ही यह जो पॉर्ट है वो यूज हो रहा है ठीक है अब इससे पहले four nine one five nine से पहले भी कोई port यहां पे यूज होतों मुझे बता सकतें हों क्योंगी यहां पर यूज होती है वो यह और यूज होती है रहा है जिसको कहते हैं हमने वहां पर पढ़ा था डेस्टिनेशन इसें हये स्ट्रीनेशन है एक हर एक हमारा फोर्ण वह टेको हरे जहारा है यहां पर पिर्स to the pl स्ट्ट सब्सक्राइब यह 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 तो यह सब्सक्राइब आप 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 सभी को यह हुआ तो यहांने जहसे देखा था 49152 491 152 से लेके 65535 तक यह जो पोर्ट्स यूस होते हैं यह हमारे सिस्टम में ही यूज हो ठीक है यह हमारा सिस्टम पैकेट को भेजने में यूज लेता है जिक है क्लियर है सबी को अब इनको लेकर कुछ रूल्स है रूल्स क्या है इनके लिए जैसे अब एक पोर्ट किसी जाए ने यूज यूज ले लिया हूआ थीक है इनमें से किसी ने एक पोर्ट यूज ले लिया तो इसको दूसरा डिवाइस नहीं ले- tutti को कि दूध मतलब दूसरा से विस्ट नहीं ले सकता रिजांपल के लिए 49152 यह पर भेजन latte के लिए कह सकते है ईहां इक नहीं एक 4915T को फिर WhatsApp यूज नहीं ले सकता क्यों कि वह busy है तो at a time इन में से कोई भी एक port इन सभी में इन में से एक port जो है एक बार एक ही service यूज लेगी मतलब एक ही application यूज लेगा अब दूसरा क्या है जिस पे data जा रहा है अगर मैंने इस system से इस system में data भीजा है यहां से यहां तो सामने वाले system को online जरूरी है ठीक है उसका port open रहना जरूरी है जैसे मैंने यहां से एक dynamic port ले लिया एंड यहां से मैंने 49152 में ठीक है port बेजा इससे port बेजा मैंने 49152 से port बेजा यह मेरा source IP था यह मेरा source port था एंड जम मैंने सामने वाले system पे बेजा एक्जामपल कर लो मैंने 443 port पे बेजा तो इसका 443 port online रहना जरूरी है 443 मतलब STTPS में जब उसको एक बेजा तो port open और जरूरी है जाहिर सी बात है जब आप रास्ते पे जाओगे वह जब open होगा तब definitely यहां पर IP and ports दोनों साथ में होते हैं एक साथ में लिके जाते हैं जैसे मैं आप अपने लोकल host कर लो मैंने बताया था आप को local host क्या होता है 127.0.0.1 and port number यहां पर मैं दे दो 152916 क्या यह port सही है नहीं तो यह मैंने बस example के लिए लिया है ठीक है क्योंकि यह range की port हमारे system हमारे system यूज ही नहीं होती फिर भी मैंने example के लिया है तो ऐसे ही होता है हमारा port यह IP का combination डवल कॉलन के बाद हमेशा एक port लिखा जाते हैं ठीक है यह देखो जैसे अभी हमने देखा था cmd में हम वापस चलते हैं अपने command prompt ठीक है और मैंने यह कहना चाहता था आप इन मेंसे जो port देख रहे हैं यह कोई भी 49152 से लेके 62535 के बीच में ही है ना उससे पहले का है उससे पहले का हो जाएगा तो वो registered port हो जाएगा वो हमारे यूज में नहीं है यहां पर system और उसके बाद कोई port ही नहीं है तो 62535 तक यूज होगा 4915 ठीक है यह हमारा system यूज करता है यहां से बेजने के लिए ठीक है यह सारे ports का concept आपको सबी को clear होगा ठीक है यहां पर देख सकते हो आप लोग यह मेरा local host यह भी कि इसलिए कहते हैं कि जैसे अभी जूम ने मैंने कहा जूम ने यूज ले लिया यहां पर 49152 को क्यों बता रहा हूं मैं क्योंकि आपको इजीली समझेगा क्योंकि यह स्टार्टिंग रेंज है तो जबरूरी नहीं है कि next time इसको जूम ही यूज ले अगली बार इसको वाटसेब भी यूज ले सकता तो यह fix नहीं होता कि कि समय पे कौन लेगा जैसे यहां पर fix है कि port नंबर 80 को अगर हम वाप विडनला पोर्ट में देखे तो port नंबर 80 को AST episode I hope को ये सारव क्लियर होगा सब को वो जो हमने देखा हो सब्धी क्लियर होगे एक बहुत सारा टॉपिक यह तीनों टॉपिक क्लियर और फिर से बता दो वेल लॉन पोर्ट जो होते हैं यह सभी को पता होते हैं नों पोर्ट होते हैं एंड यह तरह के डिवाइस में काम कर सकते हैं चाहे वह एंड्रोइड हो चाहिए वह लैपटॉप हो यह डेक्स्टॉप कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज के लिए यूज किया जाते हें टार ड्र इंड्रोइड डेटार उर्टेशय नहीं होता कौन सा पोर्ट कौन सी सर्विस यह फिर कौन सा एप्लिकेशन यूज लेगा ठीक है अब हम नेक्स देखते हैं यहां पर यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे यह कुछ को यह फिखना है कि कौन सा यूज ले रहा है कि को याद कर लेना हुआ यहां बहुत अच्छा बती यहां पर टीप डेटा एंड टीप ले रहा है अब यह क्या होते हैं मैं भी समझाओंगा आगे चल ठीक है यह 22 SSH 23 टेलनेट 25 SMTP 53 DNS 69 TF ठीक है एंड पोर्ट नमबर 80 STTP जैसे हम ने देख ला था पोर्ट नमबर वन जिरो पॉप 3 ठीक है पोर्ट नमबर 123 NTP and 143 ठीक है 123 NTP ले रहा है 143 IM and 443 ले रहा है STTPs तो यह सारी चीजें आप याद कर देना यह चलके आगे काम आएगे बाकी यह and यह होते क्या है मैं यह सभी समझा दूगा तो वारियर्स वेलकम है आपका चैप्टर 6 में आपने चैप्टर 5 सब्सक्राइब कर लिया है and अब हम चैप्टर 6 में देखने वाले हैं all about protocols के बारे में कि प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं प्रोटोकॉल्स कैसे काम करते हैं वैसे प्रोटोकॉल्स जो है वो हमारे rules and regulations होते हैं जो कि हम complete details में देखने वाले हैं अपने slides में जम करते हैं अपने slides को तो प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं तो हम इसको एक छोटे से example से समझेंगे complete protocols क्या होते हैं अगर मैं कहूं कि आप लोग जो bike ride करते हो आप लोग करते हो उसको ले के कुछ rules and regulations बनाए गये तो वो rules and regulations क्या है rules and regulations यह हैं कि आपको helmet पहनना है आपको license carry करना है अगर आपके पास license नहीं है तो आपको bike ride नहीं करनी है ठीक है आपको red light पर रुकना है ठीक है वैसे ही कुछ rules जब आप car drive करते हो तो उसके लिए भी बने हैं तो आप जब रास्ते पर चलते हो तो यह सारे rules follow करते वह चलना पड़ता है आप जाओगे traffic signaler पर रुक होगे हैना helmet लगा होगे license रखोगे अपने पास आपके पास license नहीं होगा तो आप bike drive नहीं करोगे तो यह rules बनाए गये हैं आपके safety को ध्यान रखते होगे ठीक है अब इसको अगर मैं protocol से relate करना चाहूं तो ऐसे ही कुछ rules बनाए गये हैं हमारे data को safety देने के लिए यह rules बना जा रहे हैं यह जो प्रोटोकॉल्स हैं यह हमारे data को safety देने के लिए बनाए गये हैं ठीक है तो जो प्रोटोकॉल्स हैं यह set of rules and regulations हैं जिससे data securely अपने destination तक पहुंच सके जहां जहां तुसको जाना है वहां पर easily पहुंच सके तो इसी को हम कहते हैं प्रोटोकॉल क्लियर है एक बार again मैं repeat कर देता हूँ प्रोटोकॉल्स जो है यह कुछ set of rules and regulations होते हैं ठीक है networking में अब हमारे networking में सिर्फ दो ही type के प्रोटोकॉल्स हैं ठीक है पहला है TCP और दूसरा है UDP TCP का full form है transmission control protocol ठीक है है transmission control protocol ठीक है and UDP का full form है user datagram protocol ठीक है guys अगर आपको spelling समझ में नहीं आ रही है तो आप इसको google भी कर सकते हो it's so easy ठीक है तो TCP है transmission control protocol and UDP है user datagram protocol ठीक है अब हम one by one समझेंगे TCP क्या होता है कैसे काम करता है UDP के बारे में ठीक है so let's start करते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे TCP के बारे में TCP कैसे काम करता है तो TCP जब भी काम करता है तो यह three-way hand check follow करता है three-way hand check क्या होता है इससे पहले हम इसके कुछ flags जान लेते हैं अब flags क्या होते हैं and flag क्या है अब आप लोगों ने train के बारे में सुना है तो train के आगे अगर रब red flag लगाते हैं तो उसका मतलब क्या है train को stop होना है अगर green flag लगाते हैं तो क्या होता है वहाँ पे उसको चलना होता है start करना होता है train को चल देना होता है वैसे ही यहाँ पे TCP के कुछ flags है अब यह flags क्या कहना चाहते हैं वहाँ पे start and stop ही था यहाँ पे देखो total six flags है TCP के total six flags है यह अलग-अलग indication देते हैं अलग-अलग चीजों के लिए indicate करते हैं सारी flags train में सिप red and green थे जो की start and stop के लिए थे एक था yellow समझे लो अगर yellow भी होता तो yellow का मतलब था कि साउधानी से चलना है देख के चलना है अगर मैं फर्स फ्लैग लूँ यू आर जी जिसको कहते हैं urgent flag अब urgent flag का क्या खाना अगर मैं कहूं कि जल्दी से मुझे पानी दो बहुत जोर से प्यास लगी है तो आप क्या करोगे मुझे पानी दोगे जल्दी से क्योंकि मैंने वहाँ पे एक जल्दी सब्द का यूज ले लिया है ठीक है जल्दी अब मैंने जल्दी सब्द का यूज लिया मतलब यह मेरा फ्लैग था urgent क्योंकि मुझे urgent चाहिए तो urgent flag किस काम आता है किसी चीज को urgently कराने के लिए कोई भी डेटा जब बहुत urgently भेजना होता है तो TCP उसके साथ urgent flag लगा देता है झिससे डेटा बहुत पास ट्रांसफर होता है ठीक है उसके बाद होता है aja is here in qui है जिसका FN फिनिश है वी यूर्जी फ्लैग का फुलफॉर्म की इसका फिनिश फ्लैग क्या होता है अब जैसे यहां पर दो data transfer हो रहे हैं अब इधर वाले sender ने इधर receiver को मतलब ये दो system है इसको A पकड़ लो इसको B पकड़ लो जो system A है वो system B को data भेज रहा है कोई file share कर रहा है अब जब इसके तरफ से सारी file 100% इसके पास पहुँच गई तो क्या करेगा ये connection तोड़ देगा ठीक है लेकिन connection तोड़ने के लिए ये fin flag का use करता है जैसे ही सारा data transfer हो गया इसको पता चलाए कि सारा data transfer हो चुका है तो TCP क्या करेगा वहाँ पर finish flag का use करेगा finish flag भेज देगा सामने वाले system पर या फिर बने होए connection अब यहां पर RST RST flag का full form है reset ठीक है अगर reset flag का मैं example लूँ ये किस काम आता है तो जैसे अगर आपने देखा होगा कि कई बार आप online देखते हो कोई भी चीज़ सर्च करते हो आप error आ जाता है याना error जब आता है तो क्या होता है वहां पर आप वहां पर reload करते हो website को है ना reload करते हो अच्छा और easy example लूँ तो आपके system में कोई भी हडल आता है तो आपका करता हो system को reset करते हो तो उससे ज्यादा तर 99.9% तक problem solve हो जाती है वैसे ही reset flag जब भी system में या फिर network पे कोई error आये कोई hurdle आये तो यहां पर reset flag को use होता है reset flag क्या करता है system को जो network बना हुआ है system को reset नहीं करेगा जो network बना हुआ हो network को reset कर देगा सारी configuration reset कर देगा जिससे वापस से हो जाएगा connection जिससे भी जो भी error थी वह resolve हो जाएगी तो TCP reset flag connection को reset करने के लिए use करता है उसके बाद है हमारा फूर्थ फ्लैग फुश फ्लैग फुश फ्लैग क्या है तो जैसे कोई data जा रहा है कि यहां पर कोई भी data जा रहा है तो उस एक परसेंट को जबर जस्ति बुलाना पड़ेगा क्योंकि हो सकते हैं वहां पर कुछ network इसी हो हो सकता है जो sender था वो थोड़ा ज्यादा दूर चला गया औरेंज से तो जो बच्चे हुआ data था उसको speedly भेजने के लिए जल्दी से भेजने के लिए मतलब यहां पर मंगाने के लिए जो अटका हुआ data है बीच में उसको मंगाने के लिए यहां पर पुश फ्लैग का इसका फुल फॉर्म है अगर आपको मुझे बताना हो मैं आपसे कोई question पूछ हूँ कि हाउ और यू तो आप मुझे क्या करोगे बूलोगे इसका मतलब आप मुझे बता रहे हो कि मैं अच्छा हूं ठीक है सबसे अच्छा इसका एक्जामपल लूँ मैं अगर आप सभी से आप लोग सभी लोग वाट्सेप यूज करते हैं वाट्सेप में आप लोगे टिक्स देखी होगी एक टिक चली गई तो मतलब डेटा सामने वाले पास पहुंच गई तो सामने वाला ऑनलाइन है बड़ उसने डेटा को देखा नहीं आपके मैसेज को देखा नहीं अगर वहाँ पर एक सारी चली गई वह ब्लू हो गई तो आप लोग समझ जाते हो कि सामने वाले डेटा देख लिए तो यह क्या हो रहा है यह आपको आपको पता चल रहा है तो हो एकनोलाजमेंट है कि सामने वाला आपको बताता है कि हां मुझे चीजे रिसीव हो चुकी है अगर मैं आपको यहां से एक पैकेट बेज वहाँ आपको यह डेटा आप तक पहुँच गया तो आप क्या गरोगे मुझे बताओगे कि हां पहुं अगर बीच में टक गया तो क्या करो कि बोलोगे नहीं पहुचा तो मतलब आप मुझे अक्नोरजमेंट दे रहे हो बता रहे हो कि आपका डेटा पहुचा या नहीं पहुचा उसके बाद है सिंक्रोनाइज फ्लैग तो इतने फ्लैग जितने हमने देखा है ना टोटल पांश लेकिन आक्छेम में जब भी कोई बिकने क्शन बनता एना टीसी पी बनाता था सबसे पहले यही है क्योंकि देखो अगर आप किसी से टाइम पूचने जा ओँ कि कैसके पूछने जा तो आप किसी क्षें जब सुझेगत का सब्सक्राइब करते कि मैं नहीं मेरा पास तक को है तो यहां पर आप पहले बार जब हैंडशेक किया कैंडशेक मतलब इसे बाथ चीत किया रही थी तो वहां पे चांसे थे आपको टाइम बता देता लेकिन दूसरी टाइम आप ने किया वह नहीं लेकिन दूसरी टाइम आपने यहां पर उससे बीना उससे चाल पूछे उससे टाइम पूछा तो वहां पर नहीं बताता कुछ चंसे जो बता देता पर नहीं बताता जाता है वैसे सिंग फ्लैग क्या करता है सिंग यहां पर सब्से पहले सिस्टम के पास हेंड चेतली करता गूथ हीं यहां पर समझने के बाद समझने कब का झसम कृता है तो यहां पर युझा दो system example देगे यह दो system है एक यह एक client है यह एक server है यह फिर यह नाम जे समदो यह बाब है यह लॉसी से ठीक है अब यहां पर सबसे पहले इस system को इस system से connection बनाना है तो सबसे पहले यह sing flag बेजेगा मतलब उसको हाल चाल पूचेगा उससे हाथ मिलाएगा ठीक है अब जब सामने वाले system को इस system से connection बनाना होगा तो वो भी साथ में sing flag बेजेगा नहीं तो वो acknowledgement flag बेजके system यहां पर network खतम कर देगा network यहां पर close कर देगा ठीक है तो यहां पर sing flag बेजेने का मतलब यह है कि मुझे आपसे बात करना है मैं आपसे connection बनाना चाहता हूँ यहां पर लिखा भी है I would like to talk with you on port number 23 are you open? पतले भी यहां पर पूछ रहा है कि मुझे आपसे port number 23 पर बात करनी है क्या आपका port open है तो यहां पर अगर इसको बात करना है तो यहां पर sing flag बेज़ेगी ठीक है? अगर बात नहीं करना है तो यहां पर सिप AC के flag बेज़ देगी अब AC के flag क्यों? AC के flag इसलिए बेज़ेगी क्योंकि वो बताना चाहती है कि जो आपने sing flag बेजा है हाथ मिलाने के request बेजी है वो मुझे यहां पर मिल चुकी ठीक है? तो वो reply देती है AC के flag में बताती है कि मुझे मिल चुकी ठीक है? अगर उसको connection बनना होता है तो AC के flag के साथ sing flag भी डाल देती है sing का मतलब है synchronized flag AC का मतलब है acknowledgement flag ठीक है? अब जब यहां पर इसने connection बनाने के request डाल देती है मतलब इसने sing flag attach किया है acknowledgement के साथ मतलब इसको connection बनाना है तो इसने का ओके वो I am open on port number 23 अब इसने यहां पर वापस reply दिया acknowledgement का किस चीज का acknowledgement का कि मुझे आप की connection बनाने की जो request है वो मिल चुकी है जब इसने acknowledgement के साथ एक sing flag बेजा तो इसको पता चल गया कि हाँ यह connection बनाना चाहती है तो यह इसने इसका reply दिया है कि हाँ मुझे आपके connection बनाने की जो request है वो मुल चुकी है तो यहाँ पर connection स्टैबलीश हो जाएगा इन दोनों के बेच में ठीक है तो ऐसे three-way handshake करते हैं ठीक है तीन-way handshake करके यहाँ पर connection स्टैबलीश होता है किस से? TCP से transmission control protocols तो यह पहला था हमारा जो protocol ठीक है फर्स protocol ठीक है अब यहाँ पर connection बन तो गया इन लोग ठीक है handshake करके यहाँ पर connection बन गया लेकिन जब इसको बंद करना हो इस connection को खतम करना हो तोड़ना हो तब क्या करेंगे? तो यहाँ पर connection तोड़ने के लिए जैसे मैंने कहा था जब भी कोई file sharing हो गए तो यहाँ पर connection तोड़ने के लिए fin flag का use होता है जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं अब इसको जो भेजना था समझे लोग फाइल भेज नहीं थी तो यहाँ पर इसके पास पहुंच चुकी है तो यहाँ पर bob ने कहा कि i am done with the data transfer मतलब मेरे तरफ से जो data था वो transfer हो चुका है तो इसने transfer जैसे हो गया fin flag भेज दिया finish flag भेज ठीक है अब यहाँ पर logis ने क्या किया इस दूसरे जो user था उसने क्या किया यहाँ पर उसने acknowledgement भेज दिया क्यों उसने बोला जब इसने जब इसने fin flag भेज यहाँ पर तो इस चीज को बताने के लिए के हां मुझे आपका fin flag मतलब connection termination की request मिल चुकी है यहाँ पर receive your termination request तो इसने क्या किया यहाँ पर जैसे termination request मिली तो इसने पहले यहाँ पर चेक किया कि मेरे पास पूरा data आया नहीं आया ठीक है पहले acknowledgement दे दिया कि हां मुझे termination की request मिल चुकी है तो इसके बाद उसने चेक किया कि data proper आया नहीं आया उसके बाद उसने भी यहां से fin flag का use मतलब fin flag यहां पर send कर दिया ठीक है fin flag भेज के इसने बता जिया कि ठीक data अब मैं मैं भी मेरे पास data आ चुका है ठीक है अब मैं इस connection को terminate करना चाहती है इसने लिखा I have received data sent the sent ठीक है यहां पर इसने भी fin flag भेज दिया आप यहां पर बॉब ने का acknowledgement भेज दिया यह बताने के लिए कि हां मुझे connection termination की request मिल चुकी है ठीक है यहां पर connection terminate हो जाए ठीक है तो यहां पर फिन फ्लैक का यूज हो रहा है अब यहां पर फ्लैक दिखाऊ एक और चीज़ दिखाऊ आपको ccq की मतलब है sequence ठीक है कि sequence में data ठीक है जैसे मैं यहां पर तीन यहां पर तीन फोटो भेज रहा हो किसी ठीक है तो पहले मैंने एक यह वाली बेजी पर दूसरे में यह बेजी तीसरे में यह वाली ठीक है अब कुछ नेटवर्क इश्य के बज़े से पहले यह वाली फोटो चली गई दूसरी वाली रुप गई तीसरी चली गई तो यहां पर यूजर जो है तो टूसरे पता चल जाए आप लोगार में देखा होगा यह और फ़ोटो चली करने होगल तो यहां सब्सक्राइब करें करियों के दूसरी को सब्सक्राइब क Selena कई 3-way handshake कैसे होता है यह समझ में आ गया हो ठीक है अब हम बढ़ते हैं अपने next topic पर तो हमने देख लिए TCP कैसे work करता है तो TCP work करता है 3-way handshake करके इधर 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 तीन बार handshake जाएगा ठीक है पहले sing flag जाएगा प्रेसिंग प्लस AC के आएगा फिर एक बार AC के आएगा फिर इनका connection बन जाए ठीक है अब UDP जो हमारा दूसरा protocol है वो क्या करता है वो यह कुछ follow नहीं करता ठीक है ना तो 3-way handshake करता ना कोई कुछ follow करता है यहां पर जैसे वहां सामने से request आई यहां स्टार करते हैं ठीक है एक बार request करने के वाद रिस्पांस स्टार्ट होते है बाहर रिक्वेस्ट करेंगे बाद में response response देता जुक्ता है ठीक है यूडिपी तोड़ा लो होता है लेकिन ज्यादा ज्यादा रिलाइबल है ज्यादा रिलाइबल है क्योंकि प्रॉपरली चेक करता है कि सामने वाला सिस्टम और नहीं आएगा जब सामने से नहीं आएगा तो इसको पता पड़ जाएगा बचाहर तो सामने वाला सिस्टम ऑन लाइन नहीं है तो यह आगे की प्रोसेस्स नहीं करेगा कैंसल कर देगा लेकिन यह क्या करता है एक बार सामने से रिक्वेस्ट आए तो रिस्पॉण्स बेता रहता है मतलब हर बार वहां रिपलाइ देता रहता है धिक्राइब जिससे क्या होता है यहां पर थोड़े फैकेट्स ड्रॉप होते हैं जो डेटा जाता है वहां पर पैकेट्स ड्रॉप ज़्यादा देखने के मिलता है यह बात भी सही है कि टीचिपी थोड़ा फास्ट है ठीक है ên n으로 यूज लिया जाता है लेकिन जहां पर कनेक्षंग al 파स्ट कराया जाता है बोलिकी करना हो तो वहां पर new up का यूज दिया जाता है टीशी नेटवर्किंग में दो ही नेट ड्रॉटकॉल है है दो ही टाइप के रहो से पहला है टीसीपी जो कि थ्रीवें हैं चे प्रॉपर कम्मुनिकेशन करता है ठीक है और दूसरा है यूडीपी जो पिसी सिर्फ रिक्वेस्ट है रिस्पॉंस पर भर करता है ठीक है अगर मैं आपको यहां पर कुछ दिखाना चाहूं तो यह हमारे हमने पिछले वीडियो में देखा था यह पोर्ट के बारे में इनके क्या सर्विसेश चलती है उनके बारे में अब देखो यह जो सर्विसेश हैं सबसे ज्यादा किसको यूज ले रहे हैं आयंची टीसी उडी-पी दीपी बहुत कम यूज लिया जा रहा है енद्लकि यह बहुत है यह बले प्रेकि अजेकर है यह बहुत और यह जोले यह बहुत ही इसलिये इस ले इसको बहुत कम पर द picky को भी यूज लेता है और अब टिए इस दरल एकिन निव्य कि पी UP को भी यूज ठीक है एक सिंगल यही मिला मुझे जो की यूज ले दा यूटीपी को ठीक है तो यह है हमारा प्रॉपर कम्मिनिकेशन कैसे होते हैं है वारियर्स कॉंग्रेचुलेशन्स चेप्टर 6 कंप्लीट करने के लिए अब आ चुके हैं चेप्टर 7 में तो चेप्टर 7 में क्या देखने वाले हैं तो जैसे कि हमने चेप्टर 6 में देखा था कि प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं तो प्रोटोकॉल हमने देखा था दो तरीके के हैं TCP और UDP इन दनों में से जादा यूज कौन सा हो रहा था तो definitely TCP यूज हो रहा है and वहाँ पर हमने देखा था TCP के कुछ flags के वारे में भी आज हम यहाँ पे वो flags कैसे काम करते हैं वो live practical करके देखने वाद है यानि कि TCP कैसे काम करता है वो live practical हम इस चैप्टर में देखने वाद है so मिलते हैं हम computer screen पे so in flags को देखने के लिए आपको एक tool की जरुरत पड़ेगी वो tool का नाम है wireshark उससे पहले आपको ये wireshark windows में install कर सकते हैं अगर आपके पास kali है तो definitely kali में pre-installed मिलता है और अगर आपने kali install नहीं कर रखा है तो आने वाली videos में मैं kali का installation process भी बताऊँगा कैसे आप easily kali को अपने system में install कर सकते हैं ठीक है so guys let's start तो सबसे पहले आपने kali पे आजाएंगे जो कि मैं already अपने kali पे हूँ kali machine पे and kali machine पे जैसे ही आप side पे देखोगे यहाँ पे लोगो बना हुआ kali का and इस पे click करोगे तो यहाँ पे इसका menu आ जाएगा menu में आते ही हमारे tool को हम search करेंगे जिसका नाम है wireshark wireshark पे click करना है wireshark पे click करके यहाँ पे इसको open कर लेंगे तो open करने के बाद यह interface कुछ ऐसे दिखेगा इसका अब interface जब ऐसे दिखेगा तो यहाँ पे आपको कुछ network पूछ रहा है कि किस network का आपको यहाँ पे monitoring करनी है अब wireshark actual में है क्या यह tool काम क्या करता है तो guys इसका बहुत बड़ा topic है और यह काम क्या करता है यह भी बहुत बड़ा खुद में topic है सिदा सा समझो आप simple सी summary है इसकी यहाँ पे हमको click कर देना है तो मैं यहाँ पे अपने network को check करूँगा कि मैं किस network के हूँ actual में मेरे network का interface क्या है तो मैं यहाँ पे if config लिखूँगा if config लिख के enterprise करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ETS 0 दिखा रहा है यह मेरे network का interface है यह चीज़े आने वाले sessions में बताऊंगा लेकिन जो हमारा man focus है वो हम उस पे ज़्यादा focus करते हैं तो ETS 0 पे double click करोगे तो कुछ ऐसा panel open हो जाएगा अब यहाँ पे अभी यह blank है लेकिन देखो जैसे ही मैं wire shark open करूँगा तो यहाँ पे बहुत सारे request and response आने लगेंगे यह आने लगे अब यहाँ पे दो दो open हो गए बैकेंड में बहुत सारे request and response आने लगेंगे तो क्योंकि यह browser है browser भी एक तरह का network establish करता है connection बनाता है तो जाहिल सी बात है कि यहाँ पे कुछ न कुछ details आएगी तो यहाँ पे जब browser connect हुआ अपने network से connect होते ही अपने कुछ server से connect किया होगा उसने तो सारी details यहाँ पे आ रही है अब ध्यान देना यहाँ पर यह आप लोगों के यहाँ पर एक यहाँ पी नाम दिख रहा होगा यह हमने पढ़ा था जब हम router कैसे वर करता है वह वाले वीडियो में हमने देखा था यहाँ पर live देख लो यारपी क्या पूछता है कैसे वर्क करता है तहां पर देखो यारपी ने किसी को रिक्वेस्ट भेजी है यह पूछने के लिए कि 133 जो आई-पी है वो किसके पास है यह राउटर की बता रहा है यह यह राउटर की लिए है क्योंकि यह विम्वेर की आई-पी है वर्चुल राउटर सपोर्ट की आई-पी तो जब हम इंस्टॉलेशन करेंगे विम्वेर में तब मैं आप सभी को समझा दों ठीक है यहां पर देखो है यह पूछ रहा है किसके पास है यह रपी अब इसको रिपलाइब ही जाएगा तो यहां पर सबसे पहले हैं जो मैंने कहाता सबसे पहले हैंडशेक करने के लिए सबसे पहले हैंडशेक करने के लिए सिंग अच्छे से अब यहां पर देखो यह थोड़ा सा यहां पर समझते हैं यहां पे टाइम दिखा रहा है किसको कितने तेर में पहुंचा है यहां पर सोर्स and इस्टिनेशन बता रहा है कि सोर्स आपी किया है है डिस्टिनेशन आपी गया है कहां से गया है इसकी तो अगर यहां पर पहले सोर्स दिखा रहा है तो कि हमारी आइपी है अभी मुझे कैसे पता है हमारी आइपी है तो ग्न चेक करते वक्त नेटवर इंटरफेस चेक करते वक्त मैंने देखा था आइएफ कॉन्फिक यहां पर देखो डबल शिक्स फण थी थी यह आई पी दिख रही होगे आप सब्सक्राइब तो यहां पर देखो डबल ट्री वन सिक्सिक्स लास्ट पेर में देखो यह हमारे सिस्टम की आई पी है यानि सोर्स एंड यह राउटर की आई पी है डॉट टू ठीक है क्योंकि व्यम्वेर की है इसलिए आप डॉट टू आ रहा है डॉट वन नहीं आ रहा है आपने नहींको नहीं पता यहां से यहां तक गया हैं फिर सामने से अगए को सामने आया, सामने महीं सामने इसे ब्लस एस जी यहां आया कैक अब यहां पर देखो सब्सक्राइब है तो यह समझ में यहां ज़ल्स के इनको इनकों कनीक्शन बाण ना था तो यह दोolach अब यहां पर देखो तो फिर से कुछ AC के ठीक है ठीक है तो यह बहुत सारे कनेक्शन से यहां पर स्टैबलीश हुए तो यह और रेड़ी हमने जब ब्रावजर खोला तो यह स्टैबलीश हुआ था ठीक है तो अब हमको करना क्या है लाइप प्रैक्टिकल करके देखना है कि सिंग फ्लैग कैसे है एआ है किर तो यहां पे मैं अपना ब्रावजर ओपन कर लेता हूं यहां पर हम यहां पर अपड़न honeymoon लैजा हूं हुआओ यहां पर पैकेट जाना स्टार्ट हो गए है औरेडी से सर्च में कुछ यह कनेक्शन स्टैब्लिस हुआ है बता रहा है सब मैं आप गूगल लिकूंगा यहां पर मैंने ब्लू मारकर रखा है तो देखते हैं अगर वो रहा तो हम देख पाएंगे नहीं तो थोड़ा उपर नीचे हो सक है मैं आपको समझा दों तो देखो यहां से पैकेट ऊपर चला गया है अब मैं धूड़ता हूँ जो मैंने वहां पर ब्लू मारक कर रखा था इसको कि आइधिंग वह बहुत यह रहा है कि यह ब्लू मारक मैंने कर रखा था पजाल पर फॉलो किया हैंड शेक का पर प्रोसीजर फोलो करने के यहां पे सबसे पहले क्या गया उपर में जो प्रॉसीजर फोलो ही वह इंक्रिप्शन सारी की एक्सेंज उइक हुई की हैं मैं आगे चलकर बताओं आप लोग यह सारी प्रमिधर फोलो होने बाद के बाद डेको सबसे पहले हमारे सिस्ट्म से गया सिंहां चीह सीख धार स्थ प्रोसीजर हो ऐ कि रोने के बाद यहां पर देको के सीख अब यहां पे सामने वाले से देखो सामने वाले सिस्टम से सामने वाले आयपी से सिंग प्लस एसी के फ्लेग प्र हमारे सिस्टम ने फ्लेग बेज़ा धेंड कणिक्षन स्टैब्ली स्टेबलिश होगा है टिक है कितना फुरे Sum Grabs स्टार्टीं में अब कुछ और देखते हैं निचे बches यहां पे इनका प्रॉपर प्रोसीजर फॉलोवा यहां पे देखो यार्पी फिरसे रिक्वेस्ट पैक्ट आया है थोड़ी देर में हर जग आता रहता है तिक मैं आप लोगो कुछ और फ्लैड दिखा नहीं है यहां पे तो हम अभी बहुत देर से वहा सबस्कने के रिकष्ट आई है तो यहाँ पर देख को सिने कऊ सब्सक्राइdraft करने के रिकष्ट सबस्क्र निकर्जाए। प्वूए रिक्षा है तो यहाँ पर एक और प्लक दिखाता वन..? जो की है रिस टी है। ब क्या इ inten 잘 और 25 ही देखने के लिए मिलता है बट मैं ट्राइ कर रहा हूं आप लोगों को दीख जाए तो यह है देखो आरेस्टी रिसेट फ्लैग एक्च्वल में यह किसमें यूज हो रहा है देखो कोई सिस्टम की हडल आई होगी कोई सिस्टम में कनेक्शन इशू होगा तो यहां पर आरे फ्लैक भी देख लिए तो यहां पर आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिला होगा वाकयो कि यहां पर वाaisन और नहीं और सब्सक्राइब में अब्यक्ष नहीं करता हो यहां पर भलएक का ना थी कॉसिध करता हूं ठीक है मैं यहां पर connection तोड़ता हूं अभी यहां पर देखो ARP की request response जा ही रहे हैं यह response जा रहा है request आ रहे है यहां पर मैं यहां पर Google बंद करता हूं यहां पर unreachable connection आया यहां पर फिन फ्लैग गया ठीक है डारेक यह ने ब्रावजर बंद कर दिया तो और रीचिवल कनेक्शन बता दिया तो ब्रावजर बंद हो गया इसलिए यहां पर फिन फ्लैग आया नहीं एक बार फिर से करके देख लेते हैं तो यहां पर देखो पहले connection का reset कर लिया उसने क असके बार बाकिकी प्रोसे यहां पर स्टाइट हो गयी अब यहां पर देखो यहां पर भी आरस्टी फ्लैग यूस हुआ है तो यह कुछ common फ्लैकैं जो कि जर्डारली यूज उते हैं अब मैं यहां पर कॉलता हूं यहां पर लिगता हूं google दूगर डॉल कॉपव सब्सक् आप देखो यहां पर फिन एसी के कुछ कनेक्शन हम भी आया है यहां पर देखो कनेक्शन तोड़ता हूं यहां पर कुछ गये हैं यहां पर फिन फ्लैग आजाना चाहिए था बोड़ा सब्सक्राइब करते हैं कि पेक्टिव एसी के बंद हो रहा है वह ठीक है यहां पर नहीं भेजा है तो गाइस यहां पर फिनिश फ्लैग नहीं दिख रहा है हो सकता है capturing ना हो यह बट यहां पर जैसे हम connection disable करते हैं connection बंद करते हैं तो देखो ऐसे finish flag आते हैं जैसे आप लोगों ने अभी उपर देखा यह fin push ack अब यह fin push ack एक साथ क्यों तो देखो यहां पर fin ack एक साथ पहले fin ack जाएगा फिर fin ack fin push ack क्यों गया पी एस फ्लैक क्यों यूज हुआ यहां पर यूज हुआ है तो जैसे ही यहां पर fin flag गया ठीक है समझ में आ गया इसको की connection तोड़ना है ठीक है बट बीच में कुछ data रहना जाए इसलिए यहां पर पुश फ्लैक का भी यूज हुआ है एंड उसके बाद एसी के फ्लैक जो कि एक लाजमेंट देगा तो ऐसे जब connection तूपता है ना तो ऐसे flags आते हैं देखते हैं नीचे कुछ fin flags अभी आये हैं नहीं तो यहां पर मैं browser close करके देखू तो देखो अच्छा भी आया देखो यहां पर देखो किसी दूसरे IP से ऐसे fin flag आया क्योंकि सारे connection बंद हो रहे तो फ्लैक एसी के फ्लैक एक साथ है ठीक है बहुत सारे यहां पर हम देखेंगे सर्विसेस के बारे में अब सर्विसेस प्रोटोकॉल यह क्या है इन में कन्फ्यूज नहीं होना है प्रोटोकॉल जो तो हमारा जैसे कि हमने देखा था वहां पर सेट आफ रूल था मतलब कुछ रूलस और रेगुलेशन्स थे जो की कैसे नेट्वरकिंग जाएगी मतलब आपको जो पैकेट है वो कैसे नेट्वरकिंग में फ्लो होगा उसके लिए सेट आफ रूलस है मतलब उसके लिए कुछ रूलस और रेगुलेशन्स है लेकिन जो सर्विसेस हैं यह वो चीज़े प्रोवाइड करते हो तो डाउनलोड करना प्लोड करना यह भी एक तरकी की सर्विस हो गए तो वैसे ही बहुत सारे सर्विसेस होती है अगर रियल लाइफ एक्जामपल को देखा जाए तो बहुत सारे रेस्टरेंट्स होते हैं जो कि आपको सर्विस प्रोवाइड करते हैं किस चीज़ की खाने की आप लोग पैसे देते हैं वो आपको service देते हैं वैसे ही बहुत सारी hotel rooms की ले लो वहाँ पर आपको services provide करते हैं ठीक है तो वैसे ही कुछ services है हमारे networking में ठीक है तो ये इनके अलग-अलग काम होते हैं अगर मैं example लो स्टीटीपी हाइपर टेंस ट्रंसर प्रटोकॉल तो ये क्या करता है ये आपको जो डाटा है वो website के तुरू ले के जाता है मतलब website के URL से ले के जाता है सर्वर तक तो स्टीटीपी का काम है मतलब ये उसकी service है ठीक है सो और भी चीजे हम देखते हैं अपने slide पे इन services के बारे वे ठीक है सो मिलते हैं slide आज हम देखने वाले हैं कि हमारे cyber security field में कितनी services होती है and actually services है and any services को use करके हम system को access करें कि ये services होती करा है सबसे पहले मैं अगर यहाँ पे example दो services कर तो आप लोग message use करते हो messaging के लिए बहुत सारे software use करते हो message के लिए software use करते हो जैसे WhatsApp के बाद messenger हो गया जो कि facebook का है उसके बाद आता है आपका simple message है तो ये क्या है सारे यह आप यूज कर रहे है WhatsApp message and messenger ये सारी चीजह जो है ये हमारे software है यहां पर दो टर्म्स आ गए यह जो मैसेज है यह हमारा सर्विस है यहां पर सर्विस यह है तो हमारे साइबर सेक्यूर्टी फिल्ड में यह फिर कहलो नेटवर्किंग में ऐसी बहुत सारी सर्विसे होती है जिनका अलग-अलग काम होता है जैसे मैसेज सर्विस के काम होता है मैसेज सेंड करना रेसीव करना वैसे ही यहां पर अलग-अलग सर्विसेज हैं तो हम देखते हैं यहां पर कौन-कौन सी सर्विस हैं यहां पर यह हमारे कुछ common सर्विसेज तो यहां पर हम वही सर्विसेज देखने वाले हैं जो कि हमारे important जो कि हमको system को access करने में health करें कुछ ऐसी services भी होती है जो कि run तो हो रही होती है बट उसको use करके कोई मतलब नहीं हो उसके through access लेके कोई मतलब नहीं है example के लिए अगर मैं कहूं यहाँ पर एक service है जैसे कि यह sttp sttp का क्या काम होता है sttps यह दोनों क्या काम करती है तो जो sttp है and sttps है यह दोनों हमारे web browser में काम होती है web में जब भी हम कोई चीजे जैसे website वे आपको search करते हो तो वहाँ पर sttp and sttps के through ही request जाती है तो यहाँ पर यह क्या करती है सिफ रिक्वेस्ट ले जाने का काम करती है और वहाँ से response लाने का काम है तो इससे किसी भी system का access लिया जा सकता है क्या नहीं हम यहाँ से सिफ data देख सकते है उसका क्या data उसने search ही है और क्या reply आया तो इसससे system को access करके कोई मतलब नहीं हो तो यह हमारी कुछ common services है और मैं यहाँ पर आप लोगों कुछ और services दिखाऊंगो जो आगे है तो यहाँ से पहले इतना समझते हम port number 20 and 21 and also 69 यह use करती है FTP FTP क्या है? FTP का full form होता है file transfer protocol जितनी भी चीज़ें आप file share करते हो download करते हो यहाँ पर यह सारे port use होते है file transfer करने के लिए download करने के तो जैसे port number 20 हो गया यह एक receive करने के काम आएगा 21 send करने के काम आएगा तो यह सारी services इनके अलग-अलग काम से जाने जाए तो I hope आपको FTP समझ में आ गया होगा file transfer protocol तो जैसे मैंने का था message काम था messaging की service provide करने वैसे ही FTP का काम है file को transfer करना file transfer करना and receive करना FTP की service है अब आप इसमें कोई भी software use ले सकते हो example के लिए आप WhatsApp के थूरू file भेज रहे हो data भेज रहे हो तो वहाँ पे भी FTP use होता है file send करना receive करना है यह चोटा सा example तो हाँ पे FTP की service use हो रही हो software जो use हो रहा है WhatsApp इसके बाद port number 22 and 23 22 जो है इसमें रन हो रही है SSH, SSH क्या है secure cell तो यह दोनों services use होती है remote access जो भी आप internet पे अपना computer remote access करते हो वो इन दोनों services के through ही हो पाता है अब यहाँ पे remote access आपने सुना होगा remote desktop के बारे remote desktop जो आपका computer access कर पाता है कहीं से भी बैठे बैठे तो वो इन दोनों services के वज़े से ही हो पाता है remote desktop जो है यह एक software है and service के कुछ का use लेता होगा या तो SSH या टेलनेट बट इन दोनों में एक difference है जो SSH है यह जाधा secure है ट्लनेट है यह जाधा secure नहीं है and यह command line access देता है जाधा तर ट्लनेट तो SSH जाधा secure है remote access के लिए तो यह दोनों services जो है यह remote access के लिए यूज होती है clear तो यहाँ पी यह दो चीज़े हो गई I hope आपको यह दोनों चीजे समझ में आ गई होगी LNET and SS अब यहाँ पर दो चीजे देखो mail के लिए use हो रही है तो यहाँ पर एक SMTP Simple Mail Transfer Protocol इसका full form है Simple Mail Transfer Protocol जो की mail transfer करने के call काम करता है and receive करने का भी काम करता है वैसे ही जो port number 110 है इसमें POP3 रन हो रहा है POP3 भी mail transfer के लिए receiving के लिए काम करता है लेकिन यह ज़्यादा secure हो POP3 इसका एक वरज़न है POP वो ज़्यादा secure नहीं है तो अभी हम लोग जो service use करने है mail के लिए वो हम करते है SMTP जो POP3 है यह I think 100 पहले use होता था आप मुझे बहुत कम देखने के लिए मिलता है जैसे SMTP हम use लेते है जैसे हमारा Gmail है Gmail से हम अगर mail भेज रहे हैं तो वहाँ पे SMTP use होगा बट POP3 क्या काम करता है POP3 हमारे mails को जो हम mail receive करेंगे उसको हमारे local storage पे save कराने का काम करें local storage SMTP से जब हम save करते हैं तो वह already जो software है जैसे Google का software यूज करते हैं Gmail तो उसके server पे store करा देता है SMTP POP3 हमारे local hard disk में save करा देता है तो ये दोनों mail services का ही काम करती है mail की services देती है POP3 का port number जो है 110 port number भी हमने पढ़ाता क्या होता है port and port number 25 पर run होता है SMTP I hope आप सभी को clear होगा FTP का port number 20 है and 21 भी है FTP data 21 and SSH का जो port number 22 telnet का 23 ये port number जो common port है ये सारे याद रखना जरूरी है अब उसके बाद यहाँ पे आता है ये दो mail हो गए हमारे उसके बाद हमारे DNS domain name system क्या होता है मुझे एक वेबसाइट कोई भी example.com एक वेबसाइट है जब मैं इसको सर्च करूँगा मुझे वो वेबसाइट अपने PC से एक्सेस करना है ये वाली वेबसाइट क्या जैसे मैं सर्च करूँगा क्या इसका एड्रेस मेरे पास होगा पब्लिक एड्रेस मेरे पास होगा जो भी इसका आईपी एड्रेस है इस वेबसाइट का क्या वो आईपी एड्रेस मेरे पास होगा नहीं होगा तो एक्चुल में वर कैसे होगा ये मेरा राउटर है मेरा PC से कनेक्टेड है तो जो मैं पैकेट जन्रेट करेंगा यहां से request promise मेरा入्रेस का राउटर के पास इसका इड्रेस है पब्लिक एड्रेस आइपी एडृस इसका है नहीं है तो यहां पर क्या होगा यहां पर इसका एड्रेस का काम कौन करेगा डिएेनम डोमेन नेम सिस्टम इसका full farm होता है domain name system इसका भी server होता है हमने पढ़ा था DNS के बारे में जिसमें इसको address book of internet भी कहा जाता है जिसमें दुनिया की जितनी website है सबका IP address and domain name लिखा हुआ है तो यहाँ पे जैसे मैं system पे search करूँगा मतलब system से packet मैं यहाँ पे search करूँगा मेरे router के पास जाएगा and router क्या करेगा पहले उसको DNS पे भेज़ देगा domain name system domain name system पे जब यह जाएगा तो domain name पे check करेगा example.com website की IP address क्या है उसके बाद वो यहाँ पर जाएगा जब IP address उसको पता चल जाएगा properly working यह होती है ठीक है पहले router के पास जाएगा DNS का काम यह होता है कि वो IP को पता करें DNS servers यह होते है और यह हर system में होता है जब आप configuration setting में जाओगे या फिर अपने IP की setting में जाओगे तो वहाँ पर लिखा होता है preferred DNS something वहाँ पर DNS की IP by default हर system में होती है 8.8.8.8. something होती है तो DNS के काम समझ में आगया जब आप scanning करों अब next है हमारा sttp sttp and sttps sttp का जो port number है वो 80 है and sttps का port number है 443 sttp का full form है hyper tax transfer protocol and sttps का है hyper tax transfer protocol and सामने जो s लगा है उसका मतलब है SSL secure socket layer secure socket layer यह इसका full form है SSL का सामने जो s लगा हुआ है बस उसका बाकी का sttp का full form है hyper tax transfer protocol यह दोनों जो services है यह website में request भेजने and response लेने के काम में sttp and sttps clear है तो website पर जब भी आपको search करते हो सामने लिखा होता है sttp something तो यह website में कुछ भी request करने and response आने का काम लेने का काम है यह i hope sttp and sttps clear होगा अभी यह services यह जो है यह use हो रही है यह services अपना-पना काम कर रही है कोई remote ले रहा है कोई email accept कर रहा है कोई DNS है जो IP to domain, domain to IP translate कर रहा है इनके जागे software इनको use लेकि कोई भी software बनाया जास यह तो cable services अब software भी देखेंगे आगे कैसे कैसे हैं क्या क्या वर्क हो रहे हैं तो software and services में confused नहीं हो तो इतनी थी हमारी important और भी देखते हैं क्या क्या है हमारा next जो service है वो है NTP NTP का full firm होता है Network Time Protocol Network Time Protocol का क्या होता है यह हमारे machine पर जो time synchronize होता है वो time synchronize मतलब कौन सा time कब क्या बज़ रहा है कितने बज़े है वो time का जो management है वो NTP करता है जो कि port number 123 पर रन हो रहा है next है हमारा IMAP IMAP जो है कि port number 143 पर रन हो रहा है इसका full form होता है Internet Message Access Protocol अब हमारे system पर बहुत सारे messages होते है बहुत सारे emails होते है तो email के लिए हमने देखा SMTP and POP3 रन हो रहा है email receive and send करने के बट कैसा हो अगर हमको हमारा mail हमको remotely access करना हो कहीं से भी जैसे मैं दूसरे device पर login करूँ तो मैं अपना mail access कर पाऊ तो वो काम इसका होती है हम जैसे local machine पर access करते हैं email वैसे ही हम remotely कहीं भी access कर सकते हैं जैसे मेरे पास एक device है इसमें मेरी man email ID login है मैं चाहता हूँ मैं कहीं बाहर हूँ पर मेरा man device है मैं भूल गया हूँ अगर हम अपना इस mail को access करना चाहता हूँ दूसरे PC पर तो उसको मुझे remotely access करना पर इसमें हमारी help करेगा email internet messenger access protocol message access protocol जो कि port number 143 पर run हो तो आपको यह सारे port number याद कर लेने हैं अब हम देखते हैं कुछ और protocols जो कि हमारे आगे चलके exploitation में या फिर system access में खाम आएगा यहां पर मैं इस word का use नहीं कर सकता यूट्यूब पर guidelines के बज़े से मैं यह word का use कर रहा हूँ इसके जगे आप लोगों को इतना समझना पड़े नेक्स चलते हैं हम यहां पर हमारी कुछ और services है जो कि actual में जब हम scanning करते हैं सामने वाले system पर तब हमको कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाती है कुछ ऐसी service हम को देखने के लिए मिल इनके बारे में देखते हैं क्या कह रही है यहां पर देखो FTP, SSH, Telnet हमने देख लिया Fire Transfer Protocol, SSH देख लिया Secure, Telnet, SMTP, Simple Metra यह देखो, यह DNS है, Domain के जगे पर आया हुआ है जिसका Port No. 53 है, DNS का भी Port No. 53 ही है STTP, RPC Bind, यहां पर यह नया है अब RPC Bind क्या होता है, इसके बारे में से सबसे पहले मैं RPC समझते है RPC जो की Port No. 111-111 पर रन हो रहा है So, जो RPC का Full Form होता है, वो है Remote Caesar Call Remote Procedure Call, यह Full Form होता है RPC का अब यह क्या है RPC? यह High Level Communication Protocol है यह High Level Communication करने में help करता है जिससे हम High Quality Communication कर पाते हैं जिससे हमको Communication में कोई Issue नहीं हो And RPC Bind क्या है, तो RPC Bind एक Server है RPC एक Service है, और RPC Bind एक Server है अब जैसे मुझे कोई भी एक चीज एकसेस करना है जैसे मेरा एक System है यहाँ इस System मेरा एक Program पड़ा हुआ है अब मुझे दूसरे System से इस System के इस Program को Call करना है तो इस Program को Call करने में यह मेरी help करेगा यह High Level Protocol है And Bind जो है Server है क्या होगा यहाँ पर अगर मुझे यहाँ पर इसका इस सामने वाले System का मुझे एड्रेस नहीं पता है सबसे पहले रिक्वेस जाएगी इसके Server के पास RPC Bind मुझे बताएगा कि मेरे Network पे कौन-कौन से System Available है यह Server मुझे बताएगा RPC Bind RPC Bind का जो Server है या फिर RPC Bind खुद में ही एक Server यह मुझे बताएगा कि यहाँ पर कौन-कौन Network Available है कौन-कौन से Network Available है जिनको मैं Access कर सकता हम यहाँ पर मुझे Option देगा Then मैं Select करूँगा कि यह वाले IP Address को मुझे Select करना है तो RPC के Through उसके Server का Use लेके RPC Bind के हम इस Program को Call कर सकते हैं तो Basically कहा जाए कि कोई हमारे System का या फिर किसी और के System का ऐसा Program जो कि कहीं और दूसरे System में रखा हुआ है हमको उसको Call करना है उसको Run करना है तो यह RPC हमारी Help करेगा इसको Run करने तो आगे जब हम System Access करना सीखेंगे तो हम समझ जाएंगे इससे Actual में हो क्या रहा है यह थोड़ा सा Confusion होगा भी आप सभी इसके बाद है NetBIOS NetBIOS क्या होता है NetBIOS में इसकी Service से जादा तर जानते है NetBIOS को Samba तो यह Port No.2 पे Run हो रहा है 139 and 445 and एक Port और आता है 137 तो कहा जाती है तीन Port पे Run हो सकता है 139, 445 and 137 यहां पे यह 3 Port पर अभी Run हो रहा है तो यह Samba काम क्या होता है Samba काम होता है कि Network पे जो Printer and File Sharing करते हैं Network Printer Sharing Printer देखा होगा आप लोग Printer पे Online आप लोग प्रिंट कर पाते हो Online यह से बैटे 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 वाइरलेसली या फिर Wiredly Printer Share करते हो और फाइल भी शेयर कर पाते हो मतलब एक प्रिंटर से जब प्रिंट निकालोगे तब जाके वह प्रिंट निकलेगी जो जिसकी प्रिंट निकालनी है कमें प्रिंट निकालव भी इकच प्रिंट चाहरे जाके कि प्रिंट निकालव not सामबा जो है file शेयरिंग of printer शेयरिंग के काम में आता है या फिर यह services provided करता है वो printer sharing and file sharing next हमारा protocol है login login क्या है यह जो मैं skip कर रहा हूँ यह अपने काम में नहीं आएंगे इनका कोई common port नहीं है और इनको access करके हमको कोई मतलब भी नहीं हो तो जो common common आने वाले हैं मैं वही पड़ा बता रहा हूँ आप लोगो को ताकि यह help करें आपके knowledge को increase करने में नेक्स्ट है हमारा login login क्या करता है यह किसी भी host को login करने में help करता है यहां किसी भी host को login करने में example कर लें यहां पर 3-4 यूजर से अब इन सब को identify कैसे करना कौन से user का data क्या है और इनको login कैसे करने देना है तो यह login करने में help करती है तो login की service प्रवाइड करती है यूजर को login करने के लिए या फिर कह सकते हो कि other users को login करने का service प्रवाइड करती है यहां पर इतनी चीज़ आमने देख लिया अब नेक्स्ट है मारा bind जो मैं skip कर रहा है उसके skip करना नेक्स्ट है मारा bind shell bind shell क्या है 1524 पर रन हो रहा है यह share कर देता है इस पोर्ट नंबर पर यह जो machine है जिसमें मैंने scanning किया इसका नाम metasploitable है इसका पुरा shell terminal जो है वो रन हो रहा है तर्मिनल मतलब जहां पर हम command run करते है वो ऐसे black ही होता है आगे चलके मैं दिखाऊंगा वैसे black होता है पुरा इस अभी इसमें दिख रहा है आपको इमेज में वो रहा है वो रहा है 1524 जिसका नाम है वाइंड शेरिंग इसके बाद आता है यहां पर नेटवक फाइल शेरि हमारे एक नेटवर्क पर एक्जामपल के ले लो अभी मैं एक चोटा सा एक्जामपल लेता हो यहां पर जैसे समझ लो मेरा एक मेरा office इस office में करीबन 100 यूजर है अब इन सब यूजर को 100 यूजर को मुझे एक फाइल शेर करनी है जो की 100 GB की है 100 GB की फाइल है और मुझे हर यूजर को देनी है हर एक स्टाफ को देनी है यह 100 GB की फाइल यहां पर अगर मैं 100 लोगों को दूँगा 100 GB तो यह यहां पर बहुत ज्यादा स्टोरेज पेस करेगा बहुत ज्यादा स्टोरेज देना पड़ेगा वह जो 100 लोग लेंगे उनके पीसिस के अलग-अलग 100 GB जाता एक उसमें इस फाइल को रख दिया जाया एंड इस फाइल जो स्टोरेजड डिवाइज है इसको पूरे लोगन नेट वरक पे एकसेस दे दिया जाए तो इससे क्या होगा इससे हर तो यहां पर हमारी help करेगी NFS network file sharing जिसको कहते हैं तो यहां पर जब हम forensic पढ़ेंगे वहां पर आता है NFS, AFS यह बहुत सारे चीज़े हैं तो वहां पर बता हुआ बट अभी के लिए यहां पर छोटा सा example यह NFS जो है वो दूसरे system को file sharing करने में help करता है या फिर अपने local network पर एक device के थूरू multiple devices पर file sharing करने में help तो NFS का full form है network file sharing जो की रन हो रहा है 2049 port number अब हमने यहां पर FTP देखा है fire transfer protocol and STP भी देखिए तो टोटल मिला कि अपना यही हैं इतने ही services हैं बाकी services आगे practice करते करते बताऊंगो मैं आपको ताकि वहां पर आप लोगों का और अच्छे से clear हो जाए जब हम practice करेंगे इन services के तुरू system को access करके देखेंगे तब हमको और अच्छे से पताच पल पाएगा यहां पर actual में इन services का क्या हो रहा है यह services क्या काम करेंगे तो warriors अब आज जुगे हैं आप chapter 9 पर chapter 9 में है हमारा OSI model OSI model क्या है यह तो complete video में आप देखोगे ही लेकिन OSI model पढ़ना कितना जरूरी है यह मैं आपको बता देता हूँ OSI model अगर आपने clear कर लिया तो आप कितने भी level की exam crack कर सकते हैं चाहे वो OSCP हो या फिर कितने भी level की वो exam हो आप crack कर सकते हो OSI model के उपर complete दो books रखी गई है दो books लिखी गई है इनके उपर लेकिन यहां पर हम उतना ही discuss करेंगे जितना कि हमारे ethical hacking है important है तो मिलते हैं हम slide में आज कर जो हमारा topic होने वाला है वो है OSI model को पर OSI model के होता है तो यहां पर हमारे कुछ questions raised है OSI model actual में होता क्या है why we study the OSI model हम OSI model क्यों पढ़ते हैं and इनका काम क्या है OSI model को तो हमारे 3 questions है तो इन questions से पहले हम यह देख लेते हैं कि actual में OSI model जो है वो दिखता कैसा है so यहां पर हमारा OSI model कुछ ऐसे दिखता है OSI model में total 7 layer होती है जिनका अपना अपना खुद का कुछ काम है इनका काम क्या है वो हम आगे चलके देखने वाले है OSI model में total 7 layer होती है जिसको down to up read किया जाता है अब इसको down to up कब read किया जाएगा up to up and up to down कब read किया जाएगा वो भी हम देखने वाले हैं definitely तो यहां पर total 7 layer है जिसको मैं अभी down to up read कर रहा हूँ जिसमें से पहले layer है physical layer इसके बाद है data link layer इसके बाद है network layer and then transport layer and session layer presentation layer and application layer तो यहां पर total 7 layer है जिनका खुद का अपना अपना कुछ ना कुछ काम है कुछ ना कुछ इनका use है ठीक है so next slide पर चलते हैं so यहां पर हमारे वही questions के answer है जिसमें की पहले question के answer है कि OSI model क्या होता है OSI model का जो full form है वो है open system interconnection model जा रहा है यह अपने full form से यह कहना चा रहा है कि इस world में जितने भी computers हैं जो आपस में बात चीत करते हैं communication करते हैं वो कैसे कर रहे हैं यह एक दूसरे से चीजें share कैसे कर पा रहे हैं हम किसी को high message type करते हैं तो वो उनके तक पहुँच कैसे रहा है जबकि हमारे जो computers हैं वो तो binary में बात करते हैं हम लोग उस message को exact वैसे कैसे पहुचा पा रहे हैं अपने ही language तो यही काम है किसका OSI model का तो यह जो communication हो पा रहा है वो OSI model के वज़े से हो पा रहा है next है हमारे question का answer कि हम OSI model को क्यों study करते हैं क्या need हैं को इसको study करने की तो यहां पर इसका बहुत ही अच्छा सा definition दिया हुआ है we study the OSI model to understand and standardize the communication process in computer network तो वही जैसे मैंने पहले बताया कि यह अपस में computer बात कैसे कर रहे हैं example कि ले लो मैं किजी को एक PDF बेशता हूं तो exact PDF वो कैसे पहुँच जाती है यह कहां बीच में कुछ दिक्कत क्यों नहीं होती उसमें कोई गड़बड क्यों नहीं होती तो यह सारा process हो कैसे रहा है इसी process को समझनी के लिए कि हम OSI model को understand करते हैं समझते हैं पढ़ते हैं read करते हैं study करते हैं उसके बारे में ठीक है तो चलते हैं यहां पर किसी को भी message भेजेगा तो यहां पर इसको up to down read किया जाएगा जिसे पहले application layer को read किया जाएगा तो यहां पर पहला data जो है application layer से start होगा अब किसी को message भेजना है तो सबसे पहले application layer पर data आएगा यहां पर packet packet generate होगे और यहां पर select होगा कि message सबसे पहले किस service के तुरू जाएगा किस protocol को use करके जाएगा जिसे HTTP, FTP, SSH, DNS इन मेंसे किस को use करके data जाएगा अब यहाँ पर अगर आपको website access करना है तो data सबसे पहले जाएगा HTTP से चीक है या फिर अगर आपको website का address नहीं पता website का address पता करना है तो वो जो है वो जाएगा DNS पे टीक है DNS का use करेगा DNS का IP पे जाएगा टीक है तो यहाँ पर select होता है कि actual में हमारा data कहाँ पे जाएगा टीक है FTP, FTP का जो काम है वो आप सभी को पता है file transfer का है FTP का का काम यह भी है कि file download करना, receive करना तो definitely यह सारे काम भी application layer पे होते है file को download करना send करना वो भी application layer पे होता है इतना ही नहीं इसमें mail transfer, mail receiving जैसे SMTP हो गया POP हो गया, POP3 यह सारे protocols है वो भी application layer पे ही start होते है ठीक है तो यह है application layer का काम सो हमारा next layer है यहाँ पे presentation layer presentation layer में क्या होगा presentation layer को translation layer के नाम से भी जाना जाता है अब यहाँ पे होता क्या है man come यहाँ पे encryption, description, data को compress करना जैसे कोई भी data भेजना है कहीं पे भी तो उसको जाहिर सी बात है binary में convert करके भेजा जाएगा ठीक है तो यहाँ पे data को पहले translation किया जाता है उसके बाद यह binary में convert होता है ठीक है direct data कभी भी binary में convert नहीं होता तो यहाँ पे data को पहले translation किया जाएगा presentation layer को translation layer से भी जाना जाता है ठीक है इसका नाम translation layer भी कहते है ठीक है क्योंकि यहीं पे आके data translate होता है Ski क्या है American Standard Code for Information Interchange तो यह होता है Ski अब यह form क्या होती है तो इसको Numbers में Convert किया जाता है मतलब जैसे अगर मैं कोई नाम लिखो यहां पर जैसे मैं यहां पर एक नाम लिखता हूं जिसको अगर मुझे Change करना है तो यहां पर इसको Alphabets में Change किया जाएगा जैसे E को 67 कर देंगे जैसे Ski में A को करें तो इसको 65 कर देंगे तो Ski के कुछ Codes होते हैं जो कि इनको Numbers में Translate किया जाता है जो भी Later लिखा जाएगा उसको सबसे पहले Numbers में Translate किया जाएगा Then वो आगे जाके Binary में Convert होगा तो यह है हमारे Ski तो जो भी हम लिखते हैं उसको पहले Numbers में Convert करते हैं इसी को Translation कहते हैं अब जो Ski है यह सिर्फ और सिर्फ English के Translation के लिए यूज होता है बाकि जो English से अलग है Chinese हो गया Italian हो गया अलग-अलग languages है हमारे अलग-अलग word में तो उनके लिए Ski नहीं यूज होता है उनके लिए अलग जैसे Unicode, UTF, ISO ठीक है ऐसे कुछ हमारे Standardize कह सकते हो Translation के लिए बनाए गये हैं तो इन Standards में इनको Translate किया जाता है ठीक है तो यहां पे Presentation Layer का काम समझ में आया होगा अब यहां पे Compression, Decrepression, Encryption, Decryption वह भी होता है Presentation Layer पे ही जैसे आप लोगों ने अधार का Download किया होगा तो वहां पे आप लोगों पासवर्ड डालना पड़ता है आपका Date of Birth जो भी पासवर्ड होता है Presentation Layer ही उसको Secure कर रहा है ठीक है और Data को Encrypt करना जैसे आपने STTP देखा है STTP जो है वह ज्यादा Secure नहीं होता ठीक है इसलिए यहां पे STTP S को लाया गया STTP के आगे S को लगा दिया गया इस S का मतलब क्या है SSL Secure Socket Layer Secure Socket Layer के बज़े से जो हमारा Data है वो Encrypt होके जाता है क्योंकि Encryption करना Presentation Layer का काम है इसलिए STTP S यहां पे Application Layer पे दिया नहीं तो SSL जो है वो Secure Socket Layer हमारे Data को Encrypt करके बैस्ती है Encrypt करना Decrypt करना भी Presentation Layer का ही काम है Clear है अब यहां पे Presentation Layer की यह भी जिम्मेदारी बनती है कि जो भी Data जैसे हमने बेजा है जैसे Image बेजा है तो Image Format में ही पहुंचे सामने ठीक है तो वो काम भी Presentation Layer का है तो इतने सारे काम होते हैं Presentation Layer का उसके बाद आती है हमारी Next Layer ठीक है Next Layer है हमारी Station Layer Shation Layer का क्या काम है यहां तो Shation Layer हमारा यहां पे सबसे पहले यहां पे लिखा हुआ है Sync and Send to Port अब देखो Shation Layer का में काम होता है Shation बनाना ठीक है जैसे इसके नाम से समझ में आ रहा है तो Shation बनाना क्या होता है आप लोगों ने देखा होगा TCP 3-way Handshake करता है लेकिन 3-way Handshake करने के बाद जो Connection Stablish हो जाता है उसी को हम कहते है Shation एक Shation बन गया ठीक है तो यह Proper Shabans जो Shation बना है यह Proper तरीके से अच्छे से बना रहे Stable रहे इसमें कोई दिक्कत ना है वो काम भी Shation Layer का होता है यह जो Shation बना है यह Proper तरीके से Reliable रहे ठीक है वो काम कौन करेगा Shation Layer ठीक है तो वो Shation Layer को बना के रखेगा उसके बाद यहां पे इसका काम होता है Data को Synchronize करना Data को Synchronize करना मतलब हर एक Update Server को देते रहना Synchronization होता है अब जैसे Synchronization का सबसे अच्छा एक्जामपल देखें तो सभी ने Google Drive यूज किया होगा Google Drive में क्या होता है कि आप यहां पे कोई भी data upload करो तो जाके कहीं से भी access कर सकते हो ना दूसरे computer में कहीं भी login करोगे तो वो data आप वहीं से access कर सकते हो आपके यहां पे data synchronize हो ना इस computer से synchronize हो कहां पे server पे Google के तब जाके आप वहां से access कर पा रहे हो तो यह काम किसका था यह काम था हमारे session layer का तो session layer यहां पे आपका synchronize का ही काम करता है synchronization कर अच्छा example लें तो bank application सभी ने login किया होगा तो वहां पे आप लोगों ने देखा होगा जब तक आप click करते रहते हो तब तक वो logout नहीं होता bank application लेकिन आप 5-2 minute के लिए उसको click करना बंद कर दो तो वहां पे वो खुद को off कर देता है आपको logout कर देगा वहां से तो उसको पता कैसे चल रहा है कि यूजर यहां पे अच्छे से ध्यान नहीं दे रहा है फिर application खोल के नहीं बैठा है क्यों क्लिक नहीं कर रहे हो वहां पे data synchronize मतलब जो server के पास message जा रहा है synchronization के तरीके से वह नहीं जा रहा है जब आप वहां पे click करते हो तो server को पता चल रहा है कि यूजर क्लिक कर रहा है तो आप वहां पे login हो तो जो clicks है वह आपका data है जो synchronize होके जा रहा है server पे तो यह काम था session layer का और का काम होते है हमारे session layer के session layer authentication authorization भी check करता है example के लिए आपको कहीं पे verify करना है कि यह जो user हूँ यह मैं हूँ खुद को बताना है कि यह मेरी पहचान है तो क्या करोगे आप वहां पे authorization and यहां पे authorization भी check करता है तो यह काम था हमारे session layer का I hope आपको यह 3 layer समझ में आये होगे तो चलते हैं अपने next layer के तरफ तो यहां पे हम अपने transport layer पे आते हैं यहां पे हमको service पता चली कि service से जाएगा कहां पे application layer पे यहां पे हमको पता चला कि जो हमारा data है वो कि service से जाएगा presentation में हमको पता चला कि हमारा data है वो सारा encrypt करके जाएगा सारा compress होगा आना translation होगा session layer में synchronization, session proper manage होगा, session layer में जो भी हमारे headers हैं वो add कर दिये गए session layer के जैसे data synchronize करने के step by step हर चीज पता कर चलती रहे हमको सारा update होता रहे data वहाँ पर server पर authentication, authorization session layer देख रहा है इसके बाद है हमारा transport layer transport layer पर क्या हो रहा है ट्रांस्पोर्ट लेयर पर यह डिसाइड होता है कि जो हमारे मैन प्रोटोकॉल है TCP and UDP यह डेटा किस के थुरू जाएगा TCP के थुरू या UDP के थुरू एक्सांपल के लिए अगर अप्लिकेशन लेयर में आपको जो प्रोटोकॉल है वो STTP select होता है तो यहाँ पर वो जाएगा TCP से बट अगर आपका DNA select होता है तो वो जाएगा UDP से तो यह कौन decide करता है यह transport layer decide करता है तो transport layer का काम तो यहाँ पर है TCP से data जाएगा UDP से TCP यहाँ पर थोड़ा slow होता है क्योंकि यहाँ पर 3-way handshake होता है UDP fast होता है तो जहाँ पर भी TCP का use होना चाहिए वहाँ पर TCP जाएगा जहाँ पर UDP होना चाहिए वहाँ पर UDP select होगा तो transport layer यहाँ पर इतने काम करता है इसके साथ साथ transport layer जो IP address assign होता है यहाँ पर जो IP address assign होगे हमारे system का वो भी यहां पे transport layer करता है IP addresses and ports यह हमारा transport layer करता है transport का मतलब यह है डेटा को ट्रांसपोर्ट करना ठीक है तो ट्रांसपोर्ट करने के मतलब यहां से data भेजने की जितने भी जरूरी चीदे होगी जैसे जैसे हमारा port हो गया रास्ता and address जैसे IP address तो वो ट्रांसपोर्ट layer यहां पे assign करता है यह address होगा हमारा and यह port होगा so यहां पे port and IP address service के according हमारा transport layer हमको assign कर देता है अब STTP अगर select हुआ तो हमारा 80 assign कर देगा हमको port number and जो हमारा address होगा वो हमारा खुद का होगा and port हमको कौन से assign होगे अगर मैं source port की बात करूँ हमको port कौन से assign होगे हमको यहां से send करने के लिए तो हमको dynamic port हमेशा यहां से assign होते है ठीक है और क्या काम होते है हमारे transport layer के transport layer यहां पे आपका error control भी करता है connection control भी करता है error control कैसे तो जितने भी errors आते हैं वो कम से कम आए वो transport layer control करता है ठीक है और यहां पे error control में सबसे अच्छा use लेता है वो checksum value का checksum क्या होता है तो जो checksum होता है वो एक तरह से कह सकते हो hash value होती है जैसे मैंने यहां पे पैकेट बनाया मैंने एक पैकेट यहां पे जनरेट किया यह पैकेट मुझे आगे भेजना है तो मैं चाहता हूँ बीच में कोई भी इस पैकेट को छेड़ चाड़ न करे इस पैकेट में तो मैं क्या करूँगा इस पैकेट का checksum value निकाल दोगा यानि कि hash value 123 something ऐसी एक hash value निकाल दोगा जिससे यह hash value जो है यह इसकी identity बन जाएगी हमारे identity जैसे अधारकाड होती है वैसी checksum value जो है hash value जो है इस पैकेट का जो है वो identity बन जाएगी ठीक है तो अब जब यह data packet server पे जाएगा तो server फिर से इसकी hash value निकालेगा ठीक है यहाँ पे अगर वापस से 1,2,3 आया हो तो समझ लेगा यहाँ पे कि जो hash value है correct है अगर 1,2,3 नहीं आया तो यहाँ पे कुछ changes है तो वहाँ पे bad request का जो है error दे देगा वो आपने जो access किया है जो request packet मुझे मिला है वो सही नहीं है तो यहाँ पे आपको error आ जाएगा ठीक है तो बीच में data में छेड़ चाड़ ना हो वो भी काम यहाँ पे हमारा transport layer करता है यह पता करना कि data में छेड़ चाड़ हुआ है या नहीं हुआ है यह सारी चीजें जो है वो transport layer करता है ठीक है तो वो हमको कभी भी इस form में receive नहीं होता जिस form में हम read करते हैं एक्जाम्पल के लिए English में यह कभी भी receive नहीं होता जैसे हम लोग English में read करते हैं वो receive नहीं होता वो हमको receive किसमें होता है binary में 0101 ठीक है 0101 में हमको वो receive होता है data and 0101 में receive होता है तो हमारा जो system है वो उसको translate करता है ठीक है लेकिन यह जो packets है समझ लो 1 GB अगर receive हुआ तो हमारा system उसको 1 GB कभी भी translate नहीं करता एक साथ यह step by step करता है मतलब पहला packet उसके पास जाएगा 512 bytes का ठीक है 512 bytes का जाएगा हमारी buffer memory होती हमारे system में पहले उसमें जाके वो process होगा उसके बाद वो translate होगा ठीक है original form में आएगा ठीक है तो यहां पे कभी भी यह data नहीं आएगा ठीक है तो यह जो step by step किसके बाद कौन सा packet आएगा ट्रांसलेट होने के लिए यह भी क्वान यहां पे ट्रांस्पोर्ट लेयर जो है वो यहां पे handle करता है पता चला एक सथ 5 शे आगे translate होने के लिए तो यहां पे data corrupt हो जाएगा प्रॉपर तरीके से जो है translate नहीं होगा पाहेगा तो डेटा करब्ष जब होता है वह इस ही के विज़े से होता है तो इसको जो ट्रांसपोर्ट लेयर है वह handle करता है तो जो buffer overflow control है वो भी हमारा ट्रांस्पोर्ट लेयर देखता है इसके बाद चलते हैं अपने next layer पर जो की है network layer अब network layer का क्या काम है देखते हैं network layer के यहाँ पर man काम है source and destination decide करना कि source क्या होगा destination क्या होगा example के ले लो अगर मैं यहाँ पर मेरा एक system है ठीक है यह मेरा system है एंड इसका IP address है 1.1.1 example के ले रहा हूँ ऐसे यह होता नहीं है ठीक है destination है मेरा Google का server मैं उसका IP address 8.8.8.8.8 ले लेता है example के लिए ठीक है अब यहाँ पर यह network layer है वो decide करेगा हमारे packet में कि हमारा source IP कौन सा होगा तो यहाँ पर source IP में हमारा 1.1.1. आ जाएगा destination IP में 8.8.8. आ जाएगा Google का IP address ठीक है अब यहाँ पर पोर्ट की बारी आएगा तो पोर्ट जो है हमारे जब source से decide होगा तो हमने देखा तो पोर्ट वेल लॉन dynamic register port तो जो भी dynamic port होते हैं वो dynamic port में से कोई भी port यहाँ पर हमको assign हो जाएगा किसमे source में जब भी हमारे system से कोई भी packet जाता है तो वहाँ पर dynamic port हमको मिलता है ठीक है अब जब बारी आएगे हमारी destination की तो यहाँ पर service जो भी हम choose करेंगे उसके according हमको यहाँ पर destination का port assign हो जाएगा example के लिए लो अगर मैंने STTP यहाँ पर choose किया यहाँ पर मुझे 80 जो है port number assign हो जाएगा as a destination packet तो अपने packet में destination port 80 रख दूँगा ठीक है तो यहाँ पर network layer का काम इतना है source and destination decision decide करना ठीक है इसके बाद जो हमारा काम है network layer का वह होता है best route decide करना best route decide करना मतलब यहाँ पर अगर मेरे packet PC से निकल रहा है मेरा packet तो जाहिर सी बात ही हमारे router के पास जाएगा सबसे पहले इसके बाद जाएगा ISP के router पर से होते हुए जाएगा अगर आपका पैकेट जो है global level पर है मतलब जो सर्वर ग्लोबल लेवल पर है तो global ISP पर जाएगा ISP के बाद यहां फिट जाएगा सुध़र अब इसरे सारे राएस्ते होने ने के बाद इन मेंसे सबसे स्थे शौर्टेस रास्ता कहुं एक ईसमें से सबसे स्पीड किस में हैë चर्णिया किस स्थे पर आएगी पैकेट ने यहां परिशानी ना हो इसलिए सबसे shortest एंड जिसमें ज्यादा स्पीड हो ऐसा route decide करेगा कौन हमारा network layer ठीक है तो यह काम होता है हमारे network layer का हमारा best route and speed अच्छी आने चाहिए and transmission में कोई भी दिक्कत ना हो वो देखना होता है network layer ठीक है के बाद एक और प्रोटोकॉल स्टार्ट होते हैं इनका कभी भी port number नहीं होता जैसे अगर आपने IP का सुना होगा internet protocol कभी इसका port number सुना है आप लोगोंने नहीं सुना होगा क्यों क्योंकि इसका port number होता ही नहीं इसका होता है protocol number ICMP का कभी भी port number नहीं होता ICMP का जैसे protocol number है एक IP का protocol number क्या होता है यह मुझे comment section में बताना तो यहाँ पे network layer से जितने भी protocol start होते हैं वो उनका कभी भी port number नहीं होता है इनका होता है protocol number port number हमेशा application layer से जो start हो रहे हैं उनका होता है application, presentation इनमें भी कुछ होते हैं उनका भी होता है port number ठीक है session layer में TCP and UDP होता है तो TCP में जो port होते हैं total TCP में जितने port होते हैं वो 65535 होते हैं ठीक है and UDP का भी जो port UDP में जितने भी port होते हैं वो भी 65535 होते हैं definitely ठीक है तो TCP में भी 65535 port है and UDP में भी 65535 port है लेकिन क्या आप आपने कभी TCP का port number देखा है कि TCP का port number क्या है यो तो TCP के अंदर है 62535 port UDP के अंदर है 62535 लेकिन आपने कभी TCP का port number नहीं देखा हुआ क्योंकि इनका protocol number होता है तो आप लोग search करना कि TCP and UDP का protocol number क्या है और मुझे comment section में बताना तो यह सारी information थी हमारी network layer की so I hope आप सभी को network layer समझ में आया होगा network layer का क्या काम है चलते हैं हमारे next layer पर so यहाँ पर हमारी next layer है data link layer data link layer का काम होता है क्या काम होता है यहाँ पर क्या बोल रहा है frames अब यहाँ पर देखो कुछ इसने खुछ से भी protocol बना रखा है frames, ethernet, switch, bridge यह सारी चीज़े यहाँ पर जितने भी आपके cables होते है ethernet के थूँ data translate होता है switches, bridges यह सारे जो चीज़े हैं वो आती है data link layer पर and main चीज़ यहाँ पर frames वो data उपर से जब आयेगा हर चीज़ करते हुए ठीक है यहाँ पर प्रोटोकॉल चूज़ करते हुए compression करते हुए ठीक है station बनाके synchronize का सारा tag लेके transport में TCP होके थूँ होगा, UDP के थूँ होगा यह पता करके route decide करने के बाद उस data को frame में FPS में आपने सुना होगा FPS frame per second उसमें उसको divide किया जाता है ठीक है वो data link layer करता है ठीक है data को FPS में convert करना data link layer का काम होता है data link layer data को frame में convert करने के बाद यहाँ पर हमको mac address जो assign होता है mac address जो assign होता है packet को वो भी data link layer देता है data link layer में mac address सभी को assign होगा अब कभी भी mac address के बिना data transmit नहीं होता तो आने वाले sessions में बताऊंगा आप लोगों कि mac address कहां से कैसे assign है किस किस के assign होते हैं जैसे यहाँ पर हमारा PC है जब यहाँ से हमारे router पर data जाएगा जो तो यहाँ पर सोर्स में जो होगा हमारे PC का mac address हो गा इंडेस्टिनेशन में राउटर का होगा इसके बाद जब ISP के इसमें जाएगा तो सोर्स में इसका router का होगा इंडेस्टिनेशन में ISP का MAC address होगा घिक है तो यहां पर Apostle step-by-step ऐसे mac address असाइन होते जाते हैं तो Mac Address Assign कौन करता है यह Data Link Layer Assign करता है के बाद जो काम होता है Data Link Layer का वो होता है Error Control करना है Data Link Layer भी Error Control करता है Transport Layer जो Error Control कर रहा था वो एक ही Point पे करता है लेकिन जो Data Link Layer करता है वो Hope to Hope करता है मतलब हमारे PC and Router के बीच में करेगा उसके बाद Router हमारे Router and ISP के Router के बीच में करेगा and then Router and Server के बीच में करेगा तो यह Hope to Hope यहाँ पे Error Control करता है ऐसे ही Hope to Hope Session Manage करता है and वैसे Hope to Hope Access Manage करेगा तो Data Link Layer यहाँ पे सारी चीज़े Hope to Hope करता है जैसे यह लोग एक Session Manage कर रहा था एक Error Control कर रहा था यह सारे जो थे यह एक Point पे ही कर रहे थे बाद Data Link Hope to Hope करेगा मतलब Point to Point यह काम थे हमारे Data Link Layer की Mac Address Assign करना Mac Address को हम Physical Addressing भी कहते हैं क्योंकि वो Physical Address होता है हमारे Systems का तो Physical Addressing करना Mac Address देना Hope to Hope Error Control करना Flow Control करना And Session Manage करना यह सारी चीज़े होती है Data Link Layer की Data Link Layer Full Data एक बार सारा रीट करता है कहीं उसमें कोई Error भीतर नहीं हो तो पूरा Data का Error Check करना भी Data Link Layer का काम है पूरा जितने भी Packets हैं उनका Full Data Scanning करना Data Link Layer का काम होता है चलते हैं अपने Next Layer पे I Hope आप सभी को Data Link Layer समझ में आ जाओगा तो यहां पे हमारा Packet आते आते Last में आ जाता है Physical Layer पे अब Physical Layer पे क्या होता है तो यह हमारी Last Layer है Physical Layer जब हम Data Send करते हैं तब चीज़े का Sender के तरब से Physical Layer हमारे यहां पे पता करता है कि Transmission Mode क्या होगा जिसे आप Copper Wire से कर रहे हो तो Copper Wire किससे काम करती है Electromagnetic Wave से अगर आप Optic Fire लगा रखा है आपने तो वो Light के थूरू Data Transfer करता है अगर आपने Wifi लगा रखा है तो वो Magnetic Waves के थूरू Data Transfer करता है तो यहां पे Transmission Media क्या होगा Wireless होगा, Light होगा या एक Magnetic Wave होगा तो यह सारी चीजे जो है वो Physical Layer Decide करता है तो आगे Transmit करने के लिए Wireless Network है क्या है Everything यहां पे नीचे दे भी रखा होगा Wireless, Hub, Cyber, Optics तो Data किस वे से Transfer होगा आगे वो सारी चीजे डिसाइड करता है कौन Physical Layer, Manage भी Physical Layer ही करता है यहां पे एक चीज और यह पता करता है कि Bit Rate Control करना Bit Rate Control करना मतलब कि जो भी Data आ रहा है जो Download करते हो आप लो वहां पे जो भी Data Example की ले लो Bit Rate Control का मतलब Simple सा है कि जब भी आप Data Download करते हो आपको आपको परसेंटेज दिखाता है 65% हो गया 90% हो गया तो यह कौन कैसे पता चल रहा है आपको तो वहां पे Byte to Byte Bit to Bit Data Transfer होता रहता है और यहां पी यह आपको Physical Layer ही बताता है तो Bit Rate को यही कंट्रोल करते रहता है and bits को Synchronize भी यही करता है कि दोनों तरफ updated Synchronize करना मतलब जैसे आप यहां पे 65% Download कर रहे हो ठीक है लेकिन जो Send कर रहा है उसके तरफ से कितने % Transfer होई तो दोनों तरफ accurate होगा अगर आपके पास 65% Receive हुआ है तो इधर भी 65% Send होगा तो जो Synchronization हो रहा है यहां पे data Synchronize हो रहा है दोनों तरफ सेम हुआ है तो यह भी physical layer ही करता है तो यह था हमारा data step by step कैसे transfer हो रहा है तो जब भी हम data send करते हैं sender के तरफ से तो जो OSI model है वो up to down read होता है उपर से नीचे के तरफ पहले packet बनेगा प्रोटोकॉल यहां पे decide होगा फिर encryption होगा step by step सारे layers के काम होते रहेंगे यहां पे application layer सबसे पहले packet बनाएगा protocol decide करेगा वो नीचे आके securities लगेंगे encryption लगेगा decryption जो भी होता है वो लगेगा encryption लगेगा उसके बाद यहां पे security लगाने के बाद transaction layer पे जाएगा उसमें headers लगेंगे session layer के ताकि session properly manage रह पाए data synchronize हो पाए इसलिए यहां पे headers लगाए जाएगे data synchronization के उसके बाद आएगा transport layer पे यहां पे इनको IP addresses मिलेगा port number मिलेगा जो की हमारा होगा PC का ठीक है और उसके बाद यहां पे decide होगा की data किस protocol से जाएगा TCP से जाएगा UDP पे जाएगा उसके बाद network layer पे आ जाएगा जहां पे हमको source and destination पता चलेगा source क्या है source and destination पता करने के बाद network layer हमको best रास्ता बताएगा कौन सा route अच्छा है जिससे जहाना अच्छी speed मिल सके इसके बाद network layer network layer के बाद आता है हमारा data link layer data link layer पे यहां पे frames पे सारा data मतलब यहां पे सारा data frames में convert हो जाएगा and यहां पे point to point हर एक चीज check it की जाएगी last में आ जाता है physical layer पर यहां पे decide होगा कि जो data है वो किस वे से जाएगा light के तुरू wireless या फिर copper wire के तुरू electromagnetic waves के तुरू यह था हमारा sender के तरब से so I hope आप सभी को समझ में आया होगा कि data कैसे transfer हो रहा है sender के तरब से क्यों हम OSI model को up to down read कर रहे है अब चलते हैं अपने next slide पर next slide पर क्या है देखते हैं तो यहां पर है receiver के तरब से कैसा data पहुंचेगा जब वहां से किसी sender ने data send किया receiver के पास कैसे पहुंचेगा वह पता चलेगा हमको receiver वाले पुप्ट पर पर पीपीटी पर तो इस slide में देखते हैं कैसे देखो वहां से data आया तो यहां पर receiver के तरब से bottom to ups आएगा bottom से आपके तरब जो है data यहां पर receive होगा जैसे पहले data आएगा physical layer पर किसके तुरू आया वह पता चलेगा wireless wire everything इसके बाद यहां पर आएगा डेटर लिंक लेयर पर ठीक है जो फ्रेम्स थी उसको डी फ्रेम करेगा डेटर लिंक लेयर और भी चेक करेगा साथ ही साथ इसके बाद यहां पर नेटवर्क लेयर ठीक है यहां पर आईपी चेक करेगा कि जो आईपी आई है सही जगे पर आई है या नहीं आई है जो route है वही सही आया या नहीं आया ठीक है and data link layer also यह check करेगा कि जो mac address है वो genuine आया या नहीं आया है उसके बाद transport layer पर आएगा तो यहाँ पर पता जिस भी protocol पर आया है उस protocol पर receive करेगा वो TCP पर आया है TCP पर receive करेगा UDP पर UDP ठीक है and also IP address चेक करेगा जो हमको वहाँ पर assign होगा and यहाँ पर उसके बाद आगया session layer पर session layer पर आने के बाद चेक करेगा सारा data proper है या नहीं है जो synchronization connection है वो stable रहा बीच में कुछ दिक्कत तो नहीं हुई तो वहाँ पर वो सारे चीजे पता चलेग इसमें session layer पर नेक्स आ जाता है presentation layer तो यहाँ पर इंक्रिप्शन लगी थी वो decrypt हो जाएगी ठीक है जो भी encryption था compression था translation था वापस जैसे का वैसा कर दिया जाएगा ठीक है जितने भी passwords लगे होंगे वह password डालोगे यहीं से remove कर दिया जाएगा जैसे अधार का password डालते हो जब PDF डाउनलोड करते हो वैसे ही यहां से भी अगर डालोगे तो remove हो जाएगा तो presentation वापस उसको original form में लेके आएगा इसके बाद application layer पर आएगा तो यहाँ पर आपको finally data receive हो जाएगा ठीक है तो data receive होने के बाद आप क्या करोगे उसको अपने application layer पर जो platform से आपके उसको देख पाओगे proper ठीक है तो यह था proper कैसे data receive होगा receiver के तरफ से ठीक है तो आपको OSI model समझ में आया होगा क्या वर्क है इसका कैसे काम करता है अभी जो वीडियो है यह सिप OSI model के लिए है Hey Warriors congratulations आपने पूरे के पूरे 9 chapters complete कर लिए हैं अब हम आते हैं अपने last chapter जो की है TCP IP versus OSI model So Warriors इस chapter में हम देखने वाले हैं कि जो TCP IP model है and OSI model है इन दोनों में difference क्या है इन दोनों को क्यों अलग रखा गया जब OSI model में सारा काम हो रहा था तो हम TCP IP model में क्यों पढ़ रहे हैं So यह सारी information आपको वीडियो के अंदर ही मिलेगी तो मिलते हैं हम वीडियो में तो यहां पर हम देखने वाले हैं आज का जो हमारा topic है OSI model versus TCP IP model तो OSI model के बारे में तो हमने बहुत अच्छे से deeply जान लिया कि OSI model क्या होता है वैसे ही आज हम जानेंगे TCP IP model के बारे में ठीक है तो यहां पर देखो OSI model के बारे में कुछ लिखा हुआ है अब यहां पर यह बोल रहा है कि जो OSI model है वो भी networking function के लिए ही काम होता है जो networking काम करता है वही काम करता है यह भी लेकिन जो OSI model है वे पूरा का पूरा theoretical model है जिसे आप लोग स्कूल पे दो चीजे करते होंगे स्कूल या कॉलेजिस में एक theory book पढ़ते हो और practical perform करते हो लेकिन जब theory देखते हो ना theory आपको इसलिए बताई जाती है कि step by step action में process क्या हो रहा है step by step आपका process क्या है वहां पर ठीक है कौन सी चीज परफॉर्म होगी कब communication बनेगा कब जाके request packet generate होगा कब जाके connection establish होगा कब जाके encryption होगा वह सारी चीजे आपको theoretical ली समझाई गई है OSI model में ठीक है तो OSI model में total 7 layer थी जो कि यह बताने की कोशिज करनी थी कि हर एक layer का क्या होगा ठीक है तो यह पूरा का पूरा theoretical model है अब TCP IP model लिखे होगा है the TCP IP model is a more practical four layer conceptual framework that is widely used for the implementation of internet तो यहां पर जो TCP IP model यह पूरा practical model है actual में अभी जो implement किया जाता है हमारे cybersecurity में वो TCP IP model ही यहां पर OSI model यूज नहीं होता TCP IP model ही यूज होता है TCP IP model में हमारे total 4 layers होती है 4 layer भी होती है और 5 layer भी होती है यहां पर TCP IP 4 layer and 5 layer models है ठीक है तो हम देखते हैं यहां पर इन layers में होता क्या-क्या है तो देखो आगे चलते हैं तो यहां पर सबसे पहले देखो OSI model में कौन-कौन सी layer थी है ना and TCP IP model में कौन-कौन सी layer है चार layer वाले में देखते हैं सबसे पहले तो OSI model में देखो application, presentation, station, transport and network and data link and उसके बाद physical layer यहां पर total 7 layer ऐसी थी OSI model की लेकिन TCP IP model में क्या है TCP IP model में यहां पर 4 layers होती हैं जिसमें से यह 4 layer देखो सबसे पहली layer जो है application उसके बाद transport उसके बाद internet layer and उसके बाद network interface network interface को as a data link या physical layer दोनों में से combine कर सकते हो अब कैसे तो यहां पर देखो जो application layer है application जो TCP IP model की है उसमें application, presentation and station layer यह तीनों एक साथ combine किये गया है तो यहां पर जो application, presentation and station layer है यह तीनों एक साथ जा रहे है कि इसमें application layer पर मतलब इन तीनों का काम अकेले application layer समझा रहा है या फिर perform कर रहा है एक साथ तीनों layer का काम ठीक है कौन application layer TCP IP model का ठीक है वैसे ही यहां पर देखो जो हमारे transport layer है उसको exactly वैसा ही रखा गया है जैसे कि वो होना चाहिए जैसे कि वो हमारे OSI model में है वैसे ही यहां पर network layer को internet layer कह दिया गया है लेकिन इसको आप internet layer कह सकते हो network layer को कोई issue नहीं है उसके बाद आप यहां पर देख पा रहे होंगे data link layer and physical layer को एक ही combine layer में कर दिया गया है जो की data link layer and physical layer का एक साथ काम कौन देखेगा network interface layer तो यहां पर यह तीनों जो layer है जो हमारे OSI model की यह अकेले कौन दे रहा है देख रहा है application layer ठीक है अब यहां पर session layer तक तो application देख रहा है transport layer exact वैसे ही रखा गया है and network layer को internet layer यहां पर रख दिया गया है दोनों same ही है कोई different नहीं है उसमें कोई difference नहीं ठीक है data link layer physical layer यहां पर network interface layer में अकेले जाके वहां पर हो गया मतलब इन दोनों layer का काम यह network interface handle करेगा ठीक है तो यह है हमारे TCP IP का four layer model ठीक है अब application layer का यहां पर क्या काम होगा तो यह तीनों जो काम कर रहे थे जो हमने OSI model पर देखा था तो यह वीडियो देखने से पहले आपको OSI model देखना जरूरी है तो उसको जरूर से जाके देख लेना ठीक है तो यहां पर देखो इन तीनों का काम एक सा application manager फिए application layer ही करेगा ठीक है ठीक है ट्रांस्पॉर्ट लेयर करेगा तीक है इंड छो बाकी सारे चीचेकी का से टचेक खी जो ट्रांस्पॉर्ट करेगा यह दोनों फिजिकल लेयर का काम आपको पता है हो वहाँ पर यह decide करता है कि data किस medium से जाएगा, wireless जाएगा wired जाएगा, light के through जाएगा यह भी मैंने OSI model में explain किया था ठीक है, तो यह हो गई सारी layers का काम तो data link layer and physical layer इन दोनों का काम कौन देखेगा network layer तो यहाँ पर data link layer का काम यह होता है कि step by step सारी चीज़े check करेगा अच्छे से explain किया गया तो उसको जाके check out कर लेना ठीक है, अब चलते हैं हम अपने next layer के तरब, जो की 5 layer भी है उसको भी देखते हैं, एक बार compare करके तो यहाँ पर देखो, यह OSI model का सारा layer है, ठीक है, एंड उसके बाद यहाँ पर TCP IP layer, सारे layer है, अब देखो, यहाँ पर exact वही काम है, यहाँ पर भी same है अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर तीनों काम या केले सब आल रहा है यह layer, वैसे ही exact यह भी वही है, ठीक है अब यहाँ पर transport layer तीनों में same है, ठीक है तीनों में transport layer exact है, network layer, internet layer लेकिन यहां पर सबसे बड़ा चेंज क्या हुआ है यहां पर यह दोनों इसलिए उन्होंने इन तोनों लेर्स को अलग कर दिया यानि अपडेटेड मॉडल है कौन सा यह फॉर लेर मोडल यह ओएसाय मोडल यह अमारा थहरी होता है यह दोनों प्रैक्टिकल इंप्लिमेंट होते हैं मतलब रियल लाइफ में ही काम कर रहे होते हैं हमारे इंटरनेट सब्सक्राइब करते हैं अब चलते हैं अब चलते हैं सारे कॉंसेप समझने के तरफ एक्ष्वल में नेट्वकिंग काम कैसे कर रही है नेट्वकिंग काम कैसे करते है वो तो आपने देख रहा हुआ लेकिन इस एक्जांपल से आपका जो कॉंसेप्ट है इतना क्लियर होने वाला है आपको कभी भूलने वाला नहीं है कि यह नेट्वकिंग एंटीसी प्याइप मोडल काम कैसे करता है ठीक है तो यहां पर अब यहां पर देखो अगर मुझे मेरे PC से यह मेरा PC है मुझे इस PC से अगर मुझे कोई भी website से करना है ठीक है तो website इसकरने के सबसे पहले क्या होगा एक वेश्यांपल करने करने के यह लिए एक website पैकेट बेजेगा अपने PC के अंदर ही सर्च करेगा आपने सुना हो लोकल होस्ट 127.0.1 है न मैंने बताया था इसकी भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा और OSI model की लिंक भी में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा चेक कर लेना तो 127.0.0.1 आपने देखा था यह हमारा लोकल होस्ट होता है ठीक है तो PC जो है रिक्वेस्ट जो हम जनरेट करता है उसके पहले यह चेक करता है अपने अंदर मतलब कोई भी चीज जो हम रिक्वेस्ट करते है न तो PC पहले अपने अंदर चेक करता है अपने लोकल होस्ट पे चेक करता है कि वो उसके पास पड़ी हुई है या नहीं पड़ी हुई है अगर वो उसके पास नहीं होती तो भेज देता है राउटर के पांग ठीक है अब राउटर चेक करेगा कि वो चीज जो है वो उसके पास पड़ी हुई है या नहीं पड़ी हुई है अब राउटर भी टो के नहीं को आगे और क्या होता है आगे ISp का router होता है ठीक है आई स्पी के router मतलब pak सबक्राइब में आप मैंने बताया था जब बताया तो आपको आए सपी के वारे में मैंने समझाया था ठीक है तो वह विडियो जाके check out कर देना तो यहां पे ISP के बारे में जब हम समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा और पिछले वीडियो से ही समझ में आएगा ISP क्या है तो जब ISP के राउटर पे वो पैकेट गया तो ISP के राउटर ने देखा क्या यह मेरे पास है यह website है देखेगा नहीं है तो कहां कहां फारवर्ड होगा कैसे कैसे होगा वो सारी चीजे हम अभी देखते हैं आएपकेट आने के बाद जो पैकेट जाएगा आगे कहां जाएगा वो अभी हम देख रहे हैं ठीक है तो यहां पर देखो सबसे पहले जब मेरे PC ने यहां पर रिक्वेस्ट जनरेट किया ठीक है तो रिक्वेस्ट जनरेट करके उसके पास यह मैसेज लिखाएगा मैसेज क्या रहेगा कि IP address for new version hacker अब एक बात बताओ जब भी जैसे मुझे इसको new version hacker access करना है इस PC को या फिर मुझे तो यह क्या करेगा डोमेन लिखेगा कि मुझे new version hacker जो है वो मुझे access करना है new version hacker dot com एक website है जो मुझे access करना है ठीक है तो यह क्या करेगा new version hacker dot com का domain लिख देगा request packet में ठीक है तो यह एसा एक message generate होगा कि मुझे new version hacker dot com access करना है ठीक है उसके बाद जब यह आगे जाएगा ठीक है यानि कि यह हमारे application layer पे जाएगा यह हमारे application layer है DNS STTP ठीक है यहाँ पर application layer पे इसमें IP है ही नहीं तो क्या होगा यहाँ पे अब यहाँ पे जो लडाई चलेगी जो और चलेगा वो चलेगा IP के लिए ठीक है यानि step by step IP कैसे ली जाती है कैसे आती है domain की वो पता चलेगा है तो यहाँ पे जब packet generate करके application layer पे आया या फिर application layer नहीं जब packet generate किया आगे भेज तो सबसे पहले किसके पास भेजेगा वो सबसे पहले भेजता है sttp के पास ठीक है sttp कब काम करता है and sttp कहां काम करता है sttp काम करता है website ठीक है and कब काम करेगा जब उसके पास website की IP address हो ठीक है तो यहाँ पे जब application layer ने sttp के पास भेजा वो packet तो sttp layer ने क्या किया चेक किया, उसमें IP address है या नहीं, ठीक है, तो IP address देखा, उसके पास नहीं था, तो उसने क्या किया, DNS के पास forward कर दिया, DNS के पास जब उसने forward किया, तो DNS ने क्या किया, जा इसी बात है, DNS किसलिए use होता है, DNS यहाँ पे translation of domain to IP कहते हैं, इसको IP to domain कहते हैं, ठीक है, DNS इसलिए use हो सारी IP है, सारी domains की, ठीक है, मतलब सारे website की इसको IP address पता होते हैं, सारे record यहीं पे होते हैं, DNS के पास, ठीक है, तो यहाँ पे, जब इसके पास यह packet भेजेगा, ठीक है, जब STTP ने DNS के पास packet भेजा, तब क्या हुआ, देखो, सुगाईस, यहाँ पर, जब यह packet generate करेगा, हमा यहाँ सी बात है, application layer ही packet generate करेगा, तो application layer जब packet generate करेगा, तो सबसे पहले, वो भेजेगा, STTP के पास, लेकिन, STTP काम कप करता है, जब उसके पास, IP address हो, ठीक है, STTP use होता है, कहाँ, website में, ठीक है, hypertext transfer protocol, और, जब उसके पास domain का IP address हो, तब जाके वो आपे काम करता है, तब ज domain लिखा हुआ था, जो कि था new version hacker.com लिखा हुआ था, तो इसने क्या किया, वो packet भेज दिया, DNS के पास, ठीक है, तो यहाँ पर, जब हमारे PC ने request packet generate किया, तो क्या हुआ, तो यहाँ पर PC ने request packet generate करके, पहले STTP के पास बेजा, STTP क्या होता, hypertext transfer protocol, जो की website में data ले जाना और ल जब generate हुआ, उसको उसने देखा, कि उसके अंदर कोई IP address है, मतलब जो domain है, उसका कोई IP address है, STTP कब काम करता है, जब उसके पास IP address हो, ठीक है, जब data के पास address होगा, जारी से बाते तभी forward होगा, तभी आगे बढ़ेगा, कोई भी parcel में, जब वहाँ पे address लिखा होगा, तभ तो STTP जो है, समझ लो, पारसल लेके जाता है आपका है, तो यहाँ पर IP address, जो request packet generate होई थी, वहाँ पे IP address नहीं था, ठीक है, तो STTP ने क्या किया, उसको आगे DNS के पास भेज़िया, क्यों, क्योंकि domain का IP address लाना DNS का काम था, DNS का काम क्या होता है, इसको कहते हैं, इसको कहते है इसका काम होता है, domains को IP में convert करना, इसको domain की IP provide करना, ठीक है, यह हमारे DNS का काम होता है, तो यह packet DNS के पास इसने भेज़ दिया, ठीक है, अब जब packet DNS के पास पहुंच चुका है, तो DNS क्या करेगा, उसमें अपने header side करेगा, and उसको भेज़ देगा next layer पे, जो कि है transport layer, ठीक है, अब transport layer क्या करेगा, transport layer यहां पे port number add करेगा, ठीक है, port number कैसे, source and destination दोनों port add करेगा, कौन कौन से, तो source में सबसे पहले देखो, 54847, यह port add करेगा, and destination में, port number 53, यह add करेगा, source and destination क्या होता है, वो भी मैंने बताया था, समझाया था आप सभी को, ठीक है, फिर भी मैं बता दे हूँ, जहां से packet जा रहा है, example के ले लो, यह मेरा PC है, यहां से packet जा रहा है, server पर, ठीक है, तो यहां से packet जा रहा है, तो यह हुआ source, जहां पर जा रहा है, वो है तो यहां पर कौन-कौन से port add किये है, port को ध्यान से देखो, तो यहां पर देखो, source port किस क्या add हुआ है, source port में कौन से port है, तो हमने ports के बारे में पढ़ा था, याद होगा सबी को, well known ports, registered ports, dynamic ports, तो यह उसमें से किस range के port है, तो यह port जहां तक कि आपको दिख रहा है, यह dynamic ports है, यह dynamic ports हैं, लेकिन जो DNS का port number add हुआ है, जो destination का port number add हुआ है, वो है will known port, will known port, ठीक है, अब यहां पर range आपने देखी थी, क्या होती है, dynamic port की, तो 49152 से लेके, 49152 से लेके, 65535 तक होती है, ठीक है, राइटिंग समझ में ना आ रही हो, फिर भी मैं बोल के बता रहा हूँ, 4915 से लेके 6535 तक हमारे dynamic ports होते हैं, वैसे well known ports होते हैं, ठीक है, well known port 0 से लेके 1023 तक होते हैं, 1024 से लेके 151 तक हमारे registered port होते हैं, यह ports की अच्छी सी details मैंने दिया, इसमें भी details वीडियो बनाया है, जाके एक बार check out कर लेना, link में description में उसका भी डाल दोगा, ठीक है, आपको search करने की जोरत नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर जब इसने port add कर दिया, कौन से layer ने, transport layer ने, transport application से होके, वो transport layer पर आया, application layer पर request package generate हुआ, कहाँ पर कैसे package जाएगा, वो पता चला, ठीक है, या फिर वो decide हुआ, उसके बाद decide हुआ कि DNS पर package जाएगा, तो DNS ने यहाँ पर transport layer पर भेज दिया, transport layer ने वहाँ पर port add किया, source and destination port, and still message अभी वही generate हो रहा होगा, कि यह message किसलिए generate हो रहा है, यह packet किसलिए generate किया जा रहा है, newversion hacker.com मतलब इस website के IP address के लिए, ठीक है, अब यहाँ पर जब ports add हो चुके हैं, हमारे packet मे, source and destination port add हो चुके है, मतलब रास्ता decide हो गया है path decide हो गया है कि कहां पे जाएंगे यह packet है, यह किस direction में जाएंगे, वो direction decide हो गई, अब बारी आती है next layer पे, तो जैसे ही यह port decide कर लेगा, port decide हो जाएगा यहाँ पे, तो यह packet को भेज देगा कहां, अब next layer पे, जो कि है network layer, या फिर internet layer, ठीक है, तो जब network layer पे packet आएगा, तो network layer क्या करेगा, तो network layer सबसे पहले यहाँ पे, अब IP address, assign करेगा सबको, तो IP address किसकी कि assign करेगा, तो source IP किसकी होगी, जाहिर सी बात है, packet हमारे पास से जा रहा है, तो यहाँ पर source IP हमारी होगी, and destination क्या होगा, तो destination वो होगा, जहाँ पी इसको packet को जाना है, कहाँ पे जाना है, DNS के server पे, किसलिए जाना है, तो हमारे IP address पता करना, इस domain का, new version hacka.com के domain का, IP address पता करने जाना है, ठीक है, अब domain को लेके, आप लोग confused मत हो जाना, क्योंकि domain के बारे में भी मैंने explain किया है, domain क्या होता है, ठीक है, simple सा domain, एक website का नाम होता है, ठीक है, तो इसमें confused नहीं होना ह अब लोग, अब यहां पर देखो, source and destination, port के बाद, यहां पर decide होगा, IP address, source IP address and destination IP address, तो यहां पर source में IP address किसका होगा, डायर चीवात है, हमारा है, जो कि मैं एक बार बता चुका हूँ, and destination में है, server का, किसके server का, DNS server का, तो यहां पर जाएगा DNS server का IP address, कहां पर destination IP address में, क्यों क्योंकि हमको इस website का IP address चाहिए, जो की DNS server के पास ही है, ठीक है, तो यहां पर destination में DNS server का, जो IP address था, वो mention हो गया, अब DNS server का IP address कहां से आया, and यह जो port assign किये गए है, यह कहां से आया, ठीक है, यह question mark नहीं आया, आपके दिमाग में, कि यह जो port है, जो source port, चलो source port तो हमारा, ज देता है, लेकिन destination port जब इनको assign हुए, वो कहां से आया, तो यह जो DNS server की सारे details होती है, वो already field होती है, हमारे PCs में, इसको पोन provide करता है, DNS की सारे details कोन provide करता है, तो यह provide करता है, हमारा router, ठीक है, यह हमारा router, DNS की सारे details देता है, क्योंकि हमारे DNS से बहुत सारे काम होते है, ठी ठीक है, अब यहां पर देखो, source port assign हो गया, जो की, एक तो हमारे PC ने दिया, एक DNS का हमारे already field था, उसके बाद, यहां पर source IP, source IP क्या है, जो हमारी होगी, यह देखो, यहां पर नीचे देखो, आप mention है, यह source हमारी IP address है, हमारे system की, तो यह जो सारा है, यह हमारे PC का system है, हमा रहा है, ठीक है, तो यह हमारा IP address है, जो की private IP address है, private IP address के बारे में, आप सभी ही ने सुना होगा, and public IP address के बारे में, पड़ा होगा, इसके बारे में, मैंने details video बनाई है, इसका link भी मैं डाल दूँँगा, description में, उसको भी check कर देना, ठीक है, अगर आपने नहीं देखा है, त अब यहां पर हमारा IP address हो गया, ठीक है, private IP address, source में, and destination में, server का IP address हो गया, जो की already हमारे PC के पास था, अब यहां पर source port, जो already assign है, ठीक है, अब यहां पर वही message है, कि यह जो package generate किया जा रहा है, मतलब जो request package generate किया जा रहा है, वो new version hacker.com के IP address को पाने के लिए किया जा रहा है, उसको assign करने के लिए किया जा रहा है, assign नहीं, उसको, उसका IP address पता करने के लिए किया जा रहा है, ऐसा बोल सकते हैं, आप हमारे packet में, यह सारे details fulfill हो गई है, मतलब port assign हो गया, रासता assign हो गया, address assign हो गया, IP address assign हो गया, ठीक है, अब यह सारी चीज़े add होने के बाद, network layer क्या क ठीक है तो link layer पर जाएगा अब यहाँ पर port and IP address assign होने के बाद packet जब data link layer के पास जाएगा तो यहाँ पर data link layer क्या करेगा तो data link layer का क्या का काम होता है mac address assign करना तो यहाँ पर source में किसका mac address आएगा जाहर सी बात है हमारे system से जा रहा है तो हमारा ही mac address assign होगा यहाँ पर देखो यह जो मेरे PC का या फिर इस PC का जो system का mac address है वो assign हो चुका है ओल्रीड है ना source में तो source में यह mac address assign होगा अब destination का destination में किसका mac address assign होगा क्या destination में DNS का mac address assign होगा नहीं क्योंकि DNS का mac address तो हमारे पास होता ही नहीं है वो हमारे range के बाहर का network है, DNS जो है हमारे range में ही नहीं, हमारे पास MAC address किसका होता है, जो हमारी range में हो, ठीक है जो system हमारी range में होते हैं उनका ही MAC address होता है हमारे पास, ठीक है, तो यहाँ पर किसका MAC address assign होगा, जब यहां पर हमारे system का mac address assign हो गया source में लेकिन destination का assign ही नहीं हुआ तो जब इसने source का यहां पर mac address assign किया तो इसने frame generate करने की कोसिस की लेकिन उसने check किya कि destination का mac address ही नहीं तो यहां पर जब source में mac address assign हो गया तो इसने क्या किया फ्रेम में कनवर्ट करने की कोशिस की FPS में यानि FPS पे ही डेटा ट्रांसफर होता है आगे ठीक है किसी भी मीडियम के तुरू हो लेकिन डेटा जो है FPS में आगे फारवर्ड होता है ठीक है तो यहां पर जब Mac address इसको assign हो गया source वाला ठीक है तो इसने फ्रेम में कनवर्ट करने की कोशिस की लेकिन वो packet कनवर्ट हुआ ही नहीं क्यों क्यों क्योंकि destination का Mac address तो था ही नहीं तो destination के Mac address की बिना data Mac address जाएका हमारे router का, router का Mac address कहां से होता है कहां पर होता है it is IRP के थूपंद पता किया जाता है या फिर ARP table में mention होती है, ARP table के बारे में आपने सुना होगा मैंने पढ़ाया भी है router कैसे काम करता है उसके बारे मैं तो IRP का मतलब होता है address resolution protocol है न अब address resolution protocol क्या करता है कि सारे जितने भी system आपसे में range में connected है हमारे उन पे broadcast बेज के उनका IP address and mac address ज्यादा से ज्यादा mac address पता करना ही काम है इसका किसका erp का तो जो ip address है जैसे 1.1. किसका ip address है यह हमारे router का ip address ठीक है यह मैंने बताया था and यह mac address यह router से लिया गया है मतलब erp के request बेच के router का भी mac address लिख दिया जाता है हलाकि router के लिए erp जोड़त नहीं होती ठीक है and उसके बाद यह देखके हमारे pc के ip address 101 ठीक है 101 का mac address यहाँ पे लिखा होगा ठीक है तो यहाँ पे 102 का लिखा होगा 101 का तो अल्रेड़ी यहाँ यहाँ पे आई थिंग उन्हें हटा दिया है 101 समझ लो यहाँ पे तो 101 का यहाँ पे लिखा रहेगा ठीक है तो यहाँ पे ऐसे सारे systems का mac address and ip address उसके आमने सामने लिखे होते हैं ठीक है तो जब भी mac address के नीड होती है तो यहां से packets उठा लेते हैं या फिर यहां से router उठा लेता है ठीक है हमारे system को बताने के लिए या फिर हमारे system communication करने के लिए mac address का use ले लेते हैं इन mac addresses का ठीक है सिर्फ IP address and port से ही हमारे packets आगे नहीं भेजे जाते यहाँ पर हमको MAC address की भी जरुरत पड़ती है जो कि बहुत अच्छा role play करता है ठीक है अब जब यहाँ पे दोनों को source and destination MAC address असाइन हो गए source में हमारे PC का MAC address and destination में हमारे router का MAC address असाइन हो गए अब packet ready है frame में convert होने के लिए and आगे जाने के लिए तो यहाँ पर data link layer ने क्या किया data link layer ने यहाँ पर इस packet को भेज दिया physical layer के पास ठीक है physical layer क्या करेगा physical layer यहाँ पर decide करेगा कि जो packet है वो किस medium से आगे जाएगा मतलब कौन सा medium है जो यहाँ पर packet transfer किया जाएगा जैसे wireless जाएगा wired जाएगा या फिर light के तुरू जाएगा optical fiber से जाएगा तो physical layer यहाँ पर decide करेगा जो भी आपके router है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो wireless technology है तो यहाँ पर wireless packet को forward कर दिया जाएगा ठीक है अब packet चला जाएगा किस के पास router के पास ठीक है अब यहाँ पर जब packet हमारे router के पास पहुंचेगा तो router क्या करेगा तो router यहाँ पर सबसे पहले जो source and destination है वो कुछ चीज़े change करेगा क्या क्या change करेगा यहाँ पर सबसे पहले source mac address चेंज करेगा तो router के पास दो मैक एड्रेस होते हैं मैक एड्रेस कौन-कौन से दो है एक है local router मतलब local router का जो अंदर यूज होता है local network पे वो मतलब private area network के लिए तो अभी तक जो हमारे अंदर communication हो रहा था जैसे कि हमारे PC के पास तो वहां पर यूज हो रहा था इसका private तो ISP के पास भी दो मैक एड्रेस है ठीक है तो यहां पर हैश वन मतलब एक receive करने के लिए एक आगे forward करने के लिए दो मैक एड्रेस है ठीक है तो यहां पर जिससे जैसे यहां पर हैश वन है तो यहां पर मैक एड्रेस फर्स्ट यूज हुआ है ठीक है है फर्स्ट मैक एड्र हुआ है अभी IP address कोई सा चेंज हुआ है यह IP address चेंज हुआ है हमारा public IP address ठीक है and port कोई सा चेंज हुआ है यहाँ पे port चेंज हुआ है यहाँ पे हैश 1 मतलब 1 port number 1 हैश नहीं लगाया उस पर ठीक है तो यहाँ पर देखो अब समझ लो एक example लो या फिर एक बात समझो कि packet का reply आया ठीक है हमारे router के पास आ गया तो यह router पहचानेगा कैसे यह packet उसी PC ने दिया है उस PC ने भेजा है 101 से ही यह reply आया है कैसे भेजेगा या फिर जो reply आया है वह 101 PC पे ही भेज़ना है या फिर किस PC पे भेजना है इसको कैसे पता चलेगा इसी के लिए यहाँ पर यह यूज लेता है net table का, तो net table क्या होता है network address translation ठीक है, तो यह इसी table का use लेता है, ठीक है अभी यहाँ पर क्या करेगा यह, यहाँ पर एक table बनाया जाता है, जिसमें की यह, जिस packet से आया है ठीक है, मतलब local network से, जिस packet से जिस address से यह packet आया है, जिस IP address से आया है, इस port से आया है, ठीक है उसको यहाँ पर note कर लेता है and public address यहाँ पर लिख दिया जाता है and कौन सा port यूज कर रहा है वो public में भेजने के लिए यहाँ पर एड कर दिया जाता है, ठीक है तो यहाँ पर क्या करता है यह local area network के सारी details local area से जिस details के साथ packet आया है वो and wide area में जिस details से details को add करके वो packet भेज रहा है, वो details यहाँ पर add कर देता है, तो इससे क्या होता है, यहाँ पर देखो equals to का भी sign लगा हुआ है तो इससे क्या होता है, यह easily पहचान पाता है कि जैसे यह port इसने इसके लिए one assign किया है, ठीक है तो यहाँ पर यह IP address तो change नहीं होता पबलीक वाला, वो तो वही रहेगा हमें सा हर एक PC के लिए एक ही जाने वाला है, तो यहाँ पर क्या करता है, यह port assign कर देता है जैसे यहाँ पर one, ठीक है तो इस packet के लिए port one assign कर दिया उसने, दूसरा PC आएगा उसके लिए port 2, तीसरा port 3 एक साथ जा रहे हैं, तो 6-6-7-7 port तक use हो जाएंगे, तो 25-25 port तक use हो जाएंगे तो port के थूँ यह पहचान पाएगा, जैसे reply आएगा, वो क्या करेगा यहाँ पर check करेगा, कि यह जो port number 1 है, वो मैंने किस IP address के लिए use किया था तो हाँ पर देखेगा, 101 के लिए 54847 के लिए use किया था इसे को use करके, वो forward कर देगा, ठीक है, तो यह net translation का काम होता है साथ ही साथ, Mac address का भी use लेता है, मतलब यहाँ पर इस IP address के साथ कौन सा Mac address है, यानि कि आपने ARP table देखा होगा, ARP table का भी use लेता है वो, ठीक है तो दोनों को mix करके यह पहचान जाता है कि यह वाले system ने मुझे reply लेने के लिए भेजा था, या फिर packet इस PC से आया था, ठीक है इन दोनों को use करके यह पता कर लेता है, ठीक है जो details आई थी, वहाँ पर source की वो change कर देगा, अब यहाँ पर ध्यान दो एक बार change होगी हमारी क्या, यह, source IP address उसके बाद कहीं भी change नहीं होगी, ठीक है तो यहाँ पर router क्या करेगा, source IP address change कर देगा, मतलब अभी तक जो हमारी IP user हो रही थी, PC से लेके router तक, वो कौन सी router IP थी वो IP थी हमारी private IP address, ठीक है, अब यहाँ से जब packet जाएगा ठीक है, तहाँ पर router से, तो वहाँ पर, अब router ने यहाँ पर कौन सा IP address स्वीच कर लिया है यहाँ पर router ने स्वीच किया है, public IP address तो अब जब router से बाहर कोई भी packet जाएगा वो क्या होगा, वो होगा हमारा public IP address, ठीक है तो यहाँ पर router क्या करेगा public IP address डालेगा ठीक है, एंड उसके बाद port भी change कर देगा, ठीक है अब यहाँ पर एक ही बार मतलब अभी तक हम private में काम कर रहे थे, मतलब local area network पे काम कर रहे थे, अब जब wide area network पे packet जाएगा तो जाहिर सी बात है, IP चेंज होगी private IP तो यूज नहीं हो सकती तो यहाँ पर router क्या करेगा सारी चीज़े public ली डालेगा, ठीक है तो यहाँ पर देखो क्या क्या चेंज हो गया, हमारा source IP चेंज हो गया, ठीक है destination कभी भी चेंज नहीं होगा, last तक चेंज नहीं होता, एंड source port चेंज हो गया, and destination port and destination IP जैसी की वैसी रहेगी last तक, अब यहाँ से, जब हमारी public IP एक बार चेंज हो चुकी है, इसके आगे कभी चेंज नहीं होगी, हमारी public IP एड्रेस, ठीक है public IP यहाँ पर एक ही बार चेंज होती है अब उसके बाद देखो यहाँ पर destination mac address and source mac address mac address हर जगे चेंज होगे ठीक है, यहाँ पर हर जगे पर जो चेंज होता है, वो सी mac address ही होता है, तो देखो source में, अभी तक source में क्या था हमारे PC का था, mac address है तब यहाँ पर source में क्या हो जाएगा local router van mac address, यानि router के पास भी दो mac address होते हैं, एक van में यूज करने के लिए, एक local area network पर यूज करने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर local router का जो van में mac जाता है, वो use होगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो router है, वो अपना van वाला mac स्विच कर लेगा, ठीक है, and destination में क्या आएगा अभी भी हमारे पार DNS का mac address नहीं है, तो यहाँ पर destination में ISP का, यानि हमारे service provider का, internet service provider के router का, हाँ, उसके पास भी router होता है वो भी router से packet receive करता है हमारा ISP, तो यहाँ पर ISP की जो mac address है, वो डाल दिया जाएगा ठीक है, ISP का mac address यहाँ पर डाल दिया जाएगा, जिसके थूरू packet यहाँ पर transfer होगा ठीक है, तो हमारे router से, अब सारी चीजे change करने के बाद, यह packet चला जाएगा किसके पास, ISP के router के पास, ठीक है, अब जब packet ISP के router के पास पहुत चुका है, तो ISP का packet क्या करेगा, अब देखो, जो router है यह भी वैसे ही काम करते हैं जैसे हमारे system, इन में भी TCP IP model होगा, इन में भी 3-4 layer होगी चार या पास layer होती है हमारे ITCP IP model में, तो यह भी वैसे ही काम करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले packet जाएगा यहाँ पे, physical layer पे, physical layer से किस पे जाएगा data link layer पे, data link layer से जाएगा किसमे, हमारे network layer पे, तो network layer पे जैसे ही IP address आड़ करता है, तो वह वहाँ पे IP address वही चेक कर सकता है, तो वहाँ पे जो चीज आड़ करता है, या फिर जो layer जो चीज आड़ करती है, वही वहाँ पे वो चेक कर सकती है, network layer IP आड़ करता है, तो सिर्फ वही IP address चेक कर सकता है, यहाँ पे तो यहां पर network layer के पास गया ठीक है उसने चेक किया कि destination क्या है तो destination में जो लिखा हुआ था DNS server था ठीक है DNS server तो यह क्या करेगा यहां पर वापस data link layer के पास वह packet बेज़ देगा data link layer पास जब वह packet बेज़ेगा तो data link layer क्या करेगा वहां पे एक नया frame generate करेगा नया package generate करेगा क्यूं क्यूं कि यहां पर भी तो डीटेल्स चेंज करनी पड़ेगी न तो Mac यहां पर चेंज होगा सिर्फ Mac ही चेंज होगा जैसे कि मैंने बताया हर जगे पर Mac ही चेंज होगा एक बार हम public network पे आ गए तो हमारा कुछ भी चेंज नहीं होता सिर्फ Mac ही चेंज होता है हर बार हर पार packet में ठीक है अब यहां पर देखो कि source में Mac address किससे आ जाएगा तो source में जैसे हमारे router के पास दो Mac address थे एक प्राइवेट के लिए एक और पैबलिक के लिए वैसे यह ISP के router के पास भी दो Mac address होते हैं ठीक ह देखो यहां पर Mac 1 ISP Mac 1 लिखा होगा है ठीक है अब यहां पर जो ISP का Mac address add होगा वह हैस्टू होगा क्योंकि आगे भीजना है DNS के पास ठीक है तो यहां पर destination Mac address क्या हो जाएगा DNS server क्योंकि ISP के पास DNS server की details होती है इसलिए DNS server का Mac address होता है इसलिए यह एड कर सकता है पर हमारे ठीक है अब यहां पर दो चीजे चेंज हो गई सोर्स जो यहां पर Mac address है डेस्टीनेशन जो Mac address हो तो यहां पर यह दोनों चेंज होने के बाद अब packet कहां जाएगा DNS server के पास ठीक है जब packet DNS server के पास पहुँच जाएगा तब देखो क्या होता है अब देखो packet पहुच चुका पहुच जाएगा उसके उपर जाएगा Mac address यहां पर Mac address के पास आएगा मतलब data link layer जहां पर Mac लिखा हुआ है वो हमारा data link layer है ठीक है तो यहां पर देखो physical layer में रिसीव हुआ उसने convert किया उसको Mac address पर रिसीव होगा यानि कि data link layer पर रिसीव होगा तो data link layer क्या करेगा यहां प उसको अपने पास note करके रख लेगा ठीक है अब next layer पे जब जाएगा किसमें हमारे network layer पे network layer भी check करेगा and वहाँ जिस IP से वो packet आया हुआ है यहाँ पे किस IP से आया है देखो source IP यह है 6569 ठीक है हमारी public IP address ठीक है तो source mac जहाँ से आया है and source IP IP address यह दोनों यहाँ पे लिख के रख लेगा also जब packet उपर जाएगा transport layer पे तो वो क्या port number भी देख लेगा किस port से आया हुआ है मतलब किस port पे message आया हुआ है अब यहाँ पर यह सारी चीजे note क्यों कर रहा है तो note इसलिए कर रहा है जब यह reply देगा तो हमारे destination में जब destination में packet में destination में sign किया जाएगा तो destination में यही IP and MAC वो add कर देगा जिससे packet आया है तो इसलिए यहाँ पे यह add कर रहा है ठीक है अब जब network layer से उपर गया transport layer पे transport layer पे देखा जो packet आया है वो port number 53 पे आया है ठीक है यहाँ पे DNS listening करता है तो यहाँ पे port number दिखेगा 53 में port number 53 में message आया है तो वो समझ जाएगा कि port number 53 में आया है मतलब वो domain के IP address के लिए आया है ठीक है क्योंकि जो DNS server है वो port number 53 पे ही listening करता है ठीक है अब यहाँ पे जब इसको port number पता चल गया अब उपर गया यह ठीक है application layer पे तो उसने इस message को पढ़ा होगा ठीक है एंड उसने देखा होगा कि यहाँ पे जो मांगा जा रहा है मतलब जो चीज मांगी जा रही है वो address for new version dot com के लिए मांगी जा रही है मतलब इस domain के लिए IP address मांगी जा रही है ठीक है तो अब क्या करेगा यह उस IP address को देखेगा उसके पास है या नहीं फाहर सी बात है DNS है यह website registered है तो उसके पास IP address होगा तो IP address packet में add करेगा अब देखते हैं इसके आगे का लिखेगा देखो अब यहां पर बहुत सारे changes होगे source में DNS का Mac address आ जाएगा यानि Mac में source Mac address में DNS का Mac address आ जाएगा destination Mac address में क्या आएगा जिस Mac address से जो वो note कर रहा था जैसे कि मैंने कहा यहां पर यह note कर रहा था कि Mac किस से reply आया है यहांनि message किस से reply की बात छोड़ दो यहां पर message किस से आया है किस Mac address से जो packet है request packet आया है वो देखेगा जिसने यहां पर note कर रखा था तो वही वापस add कर देगा यहां पर destination में ठीक है अब source में IP add करेगा यह है अब source में यह खुद की IP address कर देगा ठीक है लेकिन Mac किस का होगा router का होगा ठीक है एंड source में port कौन सा होगा 53 ठीक है जिससे DNS reply देता है ठीक है and destination port वही होगा जिससे आया था जिससे वो packet आया था वो चेंज नहीं होगा यहां पर ठीक है है कि हर जगे पर सी में चेंज होते है यहां पर आप तक पर देख सकते हो इसने कुछ इससा packet अब देखो यहां पर कुछ मिस्टेक है यहाँ पर यहां पर आपि आडिरेस भी मैंशन है जो कि मैं आगे वाले slide में दिखाने वाला हूँ तो यहाँ पर इस packet में complete एक IP address डाल देगा जैसे कि यहाँ पर देखो यहाँ पर ऐसे ठीक है एक complete packet ऐसे generate हुआ था ठीक है यहाँ पर IP address है ठीक है इस packet में यहाँ पर IP address आ गया था 13027.45.69 तो यहाँ पर इस IP address को यहाँ पर डाल लेना तुम लोग ठीक है तो यहाँ पर misprinting हो गई है तो यहाँ पर इस IP address को add कर देना ठीक है तो यहाँ पर IP address भी उसने mention कर दिया है अब यह packet complete generate हो चुका है generate हो गया है तो अब इस packet को send किया जाएगा कहाँ इसको send किया जाएगा ISP के router पे तो अब देखो यहाँ पर सारी चीज़े हो गई अब ISP के router पे जब उसने send कर दिया किसने DNS के server ने तो ISP का router क्या करेगा वापस मैक चेंज करेगा क्योंकि यहाँ पर सिब तो मैक ही change हो रही है बाकी कोई चीज़ नहीं हो रही तो यहाँ पर ISP का router मैक चेंज किया मतलब अपना पहले दो था यहाँ पर जो DNS server की तरफ जा रहा था बट यहाँ पर जो मैक अड्रेस होगा अब वो ISP का फर्स्ट वाला मैक अड्रेस होगा तो यहाँ पर आपने देखा होगा दो मैक अड्रेस है ISP के हैश 1 और हैश 2 तो यहाँ पर हैश 1 वाला मैक अड्रेस असाइन हो जाएगा एंड डेस्टिनेशन में हमारे लोकल राउटर का जो वाला मैक अड्रेस है जो वाइड एरिया में लोकल राउटर का जो की वैन वाला है ठीक है बाकी सारी चीज़े एक्जैक जैसे की डेने सरवर ने डाली थी और साथ में यहाँ पर आईपी एड्रेस भी भेज दिया उसने newversionhacker.com के लिए ठीक है अब आगे जब हमारे राउटर के पास यह packet पहुँच गया यह packet जब हमारे लोकल राउटर के पास पहुँचा जो हमारा राउटर है उसके पास पहुँचा तो यहाँ पर राउटर क्या करता है अब जब ISP के राउटर में हमारे लोकल राउटर में यह packet भेज दिया है तो क्या होगा तो यहां पर packet receive होगा सबसे पहले public IP में यह आएगा सबसे पहले अब public IP में आने के बाद यह क्या करेगा जिसे कि हमने देखा था net table का वापस से use करेगा net translation का network address translation यहां पर इसका use करेगा and पता करेगा कि port number 1 मैंने किसके लिए use किया तो इसको पता चल जाएगा 101 के लिए add किया था ठीक है तो अब यह फिर से packet यहां पर change करेगा packet change करेगा तो यहां पर source IP किसके डालेगा उस router की आएगी मतलब DNS की आएगी DNS की router की जो वहां से add करके भेजा गया था DNS के पास भी router होता है तो यह DNS की router की आएगी ठीक है यहां से packet आया है destination में 101 add कर देगा यह जो हमारे local network की IP है ठीक है यहां पर source port में y53 and destination port में वापस वही port add कर देगा जिससे यह reply आया था यानि कि हमारा dynamic port ठीक है यहां पर इस packet में add कर देगा and साथ ही साथ यह वाला message जो इसके साथ receive हुआ था कि जिस चीज के लिए हमने इसको access किया था या फिर जिस चीज के लिए packet हमने भेजा था आगे वो packet यह रहा ठीक है वो चीज यह रही क्या है यह newversion hacker.com का IP address ठीक है तो वो भी यहां पर इड करके हमारे PC में आगे forward किया जाएगा लेकिन उससे पहले यहां पर Mac address भी पता किया जाएगा क्योंकि सिर्फ हमारे IP address से यहां पर चीजें आगे forward ने होती यहां पर Mac address भी लगता है तो देखो यहां पर Mac address जब यहां पर assign होगा मतलबॉड माट्यट्रह की बारी आएगी सब्सक्राइब तो कया होगा based यूजग लिया जाएगा अभे अब तर पुल के सारी डिटेली sûr में सब कून सा मांक मेंheimer's यहां पर यहां पर देखो ये MAC address जो है इस IP इना ये MAC address हमारे 101 का Вас है । MAC address है यह रहा ठीक है तो अब ये MAC address भी अब add कर देगा ठीक है MAC address add करने के बाद ये packet ready है इसके पास हमारे PC के पास आने के लिए अब जब packet यहाँ पर ready हो गया है हमारे PC पे आने के लिए जैसे कि देखो अभी तक क्या हुआ यह पैकेट जो है इंटरनेट से रिसीव हुआ ठीक है हमारे राउटर ने रिसीव किया इसमें अपने पब्लिक आइपी पे पब्लिक आइपी से पहले पता किया उसने net table का यूज़ करके कि यह जो पॉर्ट मैंने यूज़ किया था वह किस के लिए उस किया था अब यहां पर सारी चीज़े translate करेगा net table का use करके सारी चीज़े add करेगा प्रानी जो जिस से उस packet को receive हुआ था मतलब वो packet जिस चीज़ से receive हुआ था वो वो सारी चीज़े यहां पर आपस से पहले जैसे करेगा ठीक है जब mac address assign किया जाएगा तो mac address assign करने के लिए यहां पर arp table का use लिया गया ठीक है arp table use केसे लिया गया तो यहां पर लिखा गया था यह ip address है and यह इसका mac address है इन दोनों को यहां पर add कर दिया गया यानि source में किसका add कर देगा source में router का add होगा ठीक है and destination में किसका mac address assign होगा destination में use होगा किसका हमारा PC का ठीक है तो यहाँ पे हमारा mac address assign होगा ठीक है तो इतना सब करने के बाद यहाँ पे सारी चीजें add on हो चुकी ठीक है अब यह packet ready है हमारे PC के पास जाने के लिए ठीक है अब जब packet हमारे PC को receive हो गया है तो यहाँ पर क्या होगा तो यहाँ पर सबसे पहले packet कहां receive होगा हमारे physical layer पे physical layer पे ठीक है physical layer उससो convert करेगा फिर वो भेज़ देगा data link layer पे data link layer क्या करेगा वहाँ पे mac address check करेगा जो चीजे आई है वो सही है नहीं फिर आई पी आई पी मतलब कि हमारे network layer पे यहाँ पे आई पी चेक करेगा वो जिस destination से आया है अब यहाँ पी चेक करेगा कि जो reply आया है वो आया है इस आई पी से जो की है dns की and port 53 जो की dns का ही है तो reply कि इसके पास जाएगा यह reply जाहिर इसी बात है जाएगा dns के पास अब dns के पास जब reply जाएगा dns उसको खोलेगा open करेगा तो वहाँ पे चेक करेगा कि जो ip address है वो उसको मिल चुका है ठीक है ip address हम मिलने के बाद dns क्या करेगा dns ip address मिलने के बाद वापस से वो sttp के पास यह packet भेज़ देगा sttp क्या अपने नया packet generate करेगा stml request generate करेगा website पर जो भी request जाती है उसको हम stml request कहते है and stml response भी कहते है ठीक है जो reply आता है उसको response कहते है तो यहाँ पर जब sttp के पास ip address आ गया है newversion hacker.com का तो वहाँ पर क्या करेगा वो एक नई request generate करेगा यह request generate करके वह आपस से वही चीज़े perform यानि नीचे जाएगा यहाँ पर IP address assign होगा ठीक है यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या होगा वापस से वही चीज़े होगी तो जब इसने यह सारी चीज़े कर ली यहाँ पर सारी चीज़े add-on हो गई तो एक नया packet generator वह कैसे हुआ पहले source mac address assign होगा यहाँ पर जब new packet assign होगा destination mac address assign होगा कौन सा router का and source IP assign होगी कौन सी हमारी खुद की and destination IP में यह जो IP हमको यहाँ पर मिली है new version hacker की वह receive होगी मतलब वह यहाँ पर add-on हो जाएगी ठीक है इस packet में ठीक है तो destination में कौन सी IP assign होगी है हमारी new version hacker.com ठीक है source port कोई भी हो जाएगा dynamic जो भी यहाँ से जाता है जब router के पास जाता है तो कोई भी port assign हो जाता है यहाँ पर वहाँ से router decide कर लेता है कि कौन से port पर बेज़ा है अब destination port कौन से रहेगा port number 80 क्यू की packet जा रहा है कहां पर STTP पर या फिर STTP के through जा रहा है ठीक है port number 80 जो है वो किसका है वो है हमारे STTP का ठीक है इतना तो याद कैसे generate हो रहा है send me the STML file at new version hacker मतलब new version hacker की जो STML file है मतलब जो उस website को access करने के लिए जो जो files चाहिए वो उसके server पर जाओ and लेके आना है ठीक है अब यह packet generate होके ऐसे जाएगा अब packet generate होके जाएगा server के पास इसके अब जाएगा new version hacker के server के पास ठीक है अब वहां से फिर यह reply add down होके वापस आएगा किसके पास हमारे पास ठीक है अब जब new version hacker का server हमको reply देगा STML request की ठीक है STML request के जब वह response देगा उस response में ऐसी बहुत सारी चीज़े होगी जिसको हम website access कर सकते हैं जिसके थो ठीक है उसमें पुरे website code होता है जिसको हम access करते हैं ठीक है तो पुरा packet ऐसे perform होती है हमारे TCP IP model का जो पुरा एक step by step चीज़े होती है ऐसे perform होती है हर एक step में यह सारी चीज़े होती है एक एक चीज़े perform हो रही होती है ठीक है तो एक बार हम last overview देख लेते हैं कि यह सारी चीज़े कैसे perform हुई उससे थोड़ा सा और clear हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर चलते हैं वापस से अपने वही first slide पे तो यहाँ पर हम आच चुके हैं वापस से वही first slide पे तो यहाँ पर इस slide में हमको समझाया जाएगा या फिर हम समझ जाएंगे कि कैसे यह हुआ short में पूर है न तो यह देखो यह PC है जिसने यहाँ पे packet generate किया सबसे पहले application layer पे application layer पे packet generate करने के बाद वह गया http को करता है जब उसके पास IP address हो इसका domain का खिक है अब http के पास IP address नहीं तो IP address कौन ला सकता था हमारा DNS तो DNS ने क्या किया STTP ने वो packet DNS के पास बेज दिया DNS ने क्या किया नीचे transport layer के पास वो packet बेज दिया transport layer ने क्या किया उसमे port number add किया source port and destination port यानि खुद का port DNS का port and जहां से वो packet जा रहा है source में आएगा हमारा port and destination पे आएगा किसका port DNS server का तो यहां पर transport layer से जब packet जा रहा है network layer पे network layer क्या करेगा वहाँ पे IP address source IP address and destination IP address उसके बाद जाएगा packet data link layer के पास data link layer क्या करेगा यहाँ पे mac address assign करेगा source mac address and destination mac address starting में source mac address हमारा होगा and destination mac address होगा router का DNS का mac address हमारे पास starting में होता नहीं है के बाद physical layer पर जाएगा, physical layer उसको send कर देगा, ठीक है, अब जब packet यहाँ पर गया router के पास send हो गया, तो router ने उस packet को receive किया, ठीक है, अब यहाँ पर वो सारी चीज़े change करेगा, source खुद कड़ारेगा, source IP में वो जो public IP address होता है, वो डाल देगा, and source MAC address में अपना WAN का MAC address डाल द ठीक है, अब जब यहाँ से packet, router के, हमारे router से काम खतम हो गया, वो ISP का पास गया packet, ISP के packet ने उसमें अपनी details हैड की, and यहाँ पर आगे forward कर दिया DNS packet के पास, ठीक है, यह फिर DNS server के पास, DNS server के पास जैसे packet आया, DNS server में सारी चीज़े चेक की, port कहां से आया, मतलब इस port में आय इस packet में, new version hacker.com का IP address, वो IP address चेक किया, and वापस इस सारा packet बनाया, source, destination, and वो IP address आड़ करके, जो हमने मांगा था, वो IP address, सारी चीज़े आड़ करके, वापस से packet वो भेज़ेगा, ISP के router के पास, ISP के router से जाएगा, हमारे router पे, ठीक है, हमारे router से जाएगा, हमारे PC में, ठीक PC एक नया request generate करेगा, जो की होगी HTML request, अब ये HTML request वापस से, वही सारी चीज़े perform करेगी, पहले वो जाएगी router के पास, router से ISP के पास, अब यहाँ पे ये packet DNS के पास नहीं जाएगा, यहाँ से ये मूड जाएगा, वेबसाइड के router के पास, वेबसाइड के सर्वर के पास, क्य से सर्वर, new version, heka.com के सर्वर के पास, अब सर्वर reply देगा, फिर यहाँ पे हमारे पास वो packet पहुंचेगा, जो response packet होता है, उसमे सारी चीज़े होगी, website कैसे access करना है, वो सारी coding होगी, then उसके बाद हम, वो website access कर पाएंगे, तो ऐसे perform होती हैं सारी चीज़े, so I hope guys, आप सभ लोगों का यह concern होता है, कि हम networking क्यों पट रहे हैं, देखो, जब आपका networking का concept clear होगा, तो आप कितनी भी level की certification है, या फिर कितनी भी level का exam हा, वो आप crack कर सकते हो, बहुत easily, चाहे वो ethical EH का हो, ठीक है, EC council का, या फिर OSCP हो, या फिर कोई भी higher exam हो, जब तक आपका network का concept, या फि exam क्रैक नहीं कर सकते हैं, या फिर आप कोई भी चीज परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, तो basically, आपका networking का concept है, वो clear होना बहुत ज़ूरी है, ठीक है, अब, यहाँ पर आप सभी से, last में एक request है, कि, देखो, हमारे country में, आपके आसपास बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, जो क कि ethical hacking या फिर बहुत बड़ी institutes की जो fees है, वो afford नहीं कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ी महंगी महंगी होते हैं, certifications, जो कि वो लोग afford नहीं कर सकते हैं, तो मेरा ये channel open करने का यही concern है, कि हर वो बंदा, हर वो बच्चा, जो पढ़ना चाता है, cyber security, ethical hacking, वो पढ़ सके, ठीक है, तो हमारा channel अभी इतना famous नहीं है, किसलिए, ये हमारी videos हर जगे पे नहीं पहुच पा रही है, तो ये video हर जगे पे पहुचाना, आप लोग जो देख रहे हो, वो आपके आज पास कोई भी ऐसा बच्चा हो, जो सीखना चाता है, उसके पास share कर देना, इससे क्या होगा, हमा एक चीज़ समझ में आने लगेगी, तो cybercrime rate automatic कम हो जाएगा, क्योंकि देखो, आपको पतर नहीं है, कि कैसे कैसे crimes हो रहे हैं, link बेज दो, तो वो crime कैसे हो जाता है, link बेजने से पैसे कैसे कट रहे हैं, ठीक है, OTP देने से पैसे कैसे कट रहे हैं, ये concept अगर उन्हों सब क clear हो जाएगा, तो crime rate automatic कम हो जाएगा, आप लोग automatic aware होगे, कि cyber security कैसे है, and ethical lacking कैसे काम करती है, जो link generate करते हैं, सारी चीज़े कैसे होती, तो basically देखा जाए, तो हम लोग एक अपने country को ही secure कर रहे हैं, अपने देश को ही secure कर रहे हैं, ठीक है, तो मेरा concern यही है, कि हमारा cybercrime rate क कम हो, है न, and हर एक बच्चा सीख सके, the last request है, आप सभी से इतना कर दे, so congratulations cyber warriors, आप सभी ने complete networking सीख ली है, जिती की आपको जरूरी थी, इथिका lacking सीखने के लिए, so आप इनकी practice करते रहेगा, and notes जरूर बना लेना इन सभी के, जो की आपको आगे help करेंगे, और आपके इस चैनल पर, so thanks for watching this video, see you in next video, तब तक के लिए, good bye.